Hello my dear students, I am Sukhdev Chaudhary, team CLC Sikar. बच्चों आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं दंगल फाइव अपॉन फिफ्टीन। तो पंद्रह में से पांचवा दंगल आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके अंदर कुल मिलाकर के फिफ्टी क्वेश्चन है। फिजिक्स का पोर्शन मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो कुल मिलाकर के फिफ्टी क्वेश्चन हैं, जिनमें से थर्टी फाइव सेक्शन ए में और फिफ्टीन क्वेश्चन है वो सेक्शन बी में। जैसा कि आपको पता है कि स्टार्टिंग के जो थर्टी फाइव क्वेश्चन हैं सेक्शन ए के वो कंपलसरी है, और सेक्शन बी के जो फिफ्टीन क्वेश्चन है उनमें से टेन क्वेश्चन आपको करने हैं। कोई भी फाइव क्वेश्चन है उनको आपको वो आप, उनको आप स्किप कर सकते हैं, उनको आपको अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो Full Syllabus का ये पेपर है। NEET के वेटेज के अकॉर्डिंग हर चैप्टर से यहाँ से मैंने क्वेश्चन है वो पिक किए हैं। तो चलिए देखते हैं बारी बारी क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन अपन देखते हैं, ध्यान से देखना। देखो ये कह रहा है कि five equal forces of ten newton each are applied at one point and all are lying in one plane. If the angles between them are equal the resultant force will be. तो ध्यान से देखना, देखो सुनो भाई, देखो इस प्रकार से पांच फोर्स है। एक तो आपके पास में फोर्स ये हो गया, फिर उसके बाद एक फोर्स ये हो गया, इस प्रकार से एक फोर्स ये हो गया, एक फोर्स ये हो गया और एक फोर्स ये हो गया। सारे के सारे फोर्सेज है, उनके बीच का एंगल अगर सेम है तो इस स्थिति में इन सब का जो वेक्टर सम है वो क्या हो जाएगा अभी जीरो हो जाएगा। ठीक है ना, तो सिमेट्री से रिजल्टेंट कितना देगा आपके पास में, जीरो आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। इसके बाद में देखो ध्यान से अगला क्वेश्चन, ए वेक्टर तो ये दे रखा आपको और बी वेक्टर आपको ये दे रखा है। तो value of T at which they are orthogonal to each other, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है भाई। ठीक है ना, तो परपेंडिकुलर तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट आपको जीरो करना है अभी। तो अपन बोल सकते हैं कि A vector is perpendicular to B vector, तो अपन कर देंगे कि A vector dot B vector equal to zero आ जाएगा अभी। तो चलो डॉट करते हैं। सबसे पहले आई के एफ का, आई के एफ के साथ में, तो ये क्या बन जाएगा बताओ, कॉस ओमेगा टी, इसके बाद में cos omega T by two, इसके बाद में plus sine omega T sine omega T by two equals to क्या हो जाएगा भाई, जीरो देगा। इसके बाद इसको अपन क्या बोल सकते हैं भाई, ये देगा आपके पास है कॉस ए, ये देगा कॉस बी प्लस क्या देगा आपके पास है साइन ए, इसको अपन बोल देंगे साइन साइन बी बोल देंगे। तो cos A cos B plus sine A sine B, इसको अपन बोल सकते हैं कॉस ए माइनस बी। तो इसको अपन लिख देंगे कॉस ए माइनस बी यानी ओमेगा टी माइनस क्या देगा आपके पास ओमेगा टी बाई टू, ठीक है, और इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं cos omega T by two equals to zero, और जीरो को अपन क्या लिख सकते हैं अभी कॉस नाइन्टी, तो ये बन जाएगा आपके पास कॉस पाई बाई टू आ गया। तो omega T by two pi by two के बराबर कर देंगे। तो यहां से आपके पास omega T by two equal to क्या बन जाएगा आपके पास में पाई बाई टू आ जाएगा। टू से अपन यहाँ पर टू को कैंसिल आउट कर देंगे तो टी इक्वल टू क्या बन जाएगा, पाई अपॉन ओमेगा बन जाएगा अभी, ठीक है ना। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट चला जाएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है देखो ध्यान से, the dimensions of A by B equation P equal to क्या हो जाएगा, A minus T square upon B X, P is the pressure, X is the distance and T is the time, ठीक है ना। तो बात सुनो भी, ए बाई बी की डायमेंशंस आपको देखनी है। सबसे पहले आपको ए और टी स्क्वायर को बराबर करना है अभी। ए किसके बराबर हो जाएगा, टी स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ए में से टी स्क्वायर को आप माइनस कर रहे हो। इसके बाद अपन बात करते हैं बी की बात करते हैं, तो ध्यान से देखना, देखो पी, जो पी है वो किसके बराबर हो जाएगा बताओ, पी हो जाएगा, ध्यान से देखना, देखो टी स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, बी एक्स हो जाएगा। तो यहां से आपके पास जो बी है वो किसके बराबर बन जाएगा अभी, टी स्क्वायर अपॉन, इसको अपन बोल देंगे पी एक्स बोल देंगे। तो अपने को ए बाई बी की डायमेंशन सी है, तो ए बाई बी को अपन क्या लिख सकते हैं अभी, इसको अपन बोल देंगे टी स्क्वायर अपॉन बी को अपन बोल देंगे T square upon P X, P into X. T square से टी स्क्वायर को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये बन जाएगा आपके पास में पी एक्स बन जाएगा। अब इस पी को अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, प्रेशर होता है फोर्स अपॉन एरिया, तो M one L minus one, इसके बाद है टी माइनस टू, और एक्स क्या बन जाएगा अभी, एल वन हो जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे M one T minus two, तो M one T minus two, first option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, चलिए इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन, फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से। Car A covers two fifth of the total distance with V one, three fifth with V two, average speed आपको पता करनी है। तो अपन सब जानते हैं कि एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, total distance upon total time. तो ये हो जाएगा आपके पास टू एस अपॉन फाइव और प्लस क्या हो जाएगा आपके पास three S upon five, total distance S बन जाएगी। इसके बाद है टी वन, जो पहले वाला टाइम है वो क्या बन जाएगा अभी, two S upon five V one, क्योंकि टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, plus three S upon five V two हो गया। तो यहां से ये तो बन जाएगा अपने पास एस बन जाएगा, तो एस अपॉन, यहां से अपन एस को कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है ना, एस अपॉन फाइव को, तो एस अपॉन फाइव को अगर अपन ने कॉमन निकाल लिया तो ये कितना देगा, टू बाई वी वन और प्लस क्या देगा आपके पास थ्री बाई ये we to हो जाएगा। एस से अपन यहाँ पे एस को कैंसिल आउट कर लेंगे, फाइव चला जाएगा ऊपर, तो फाइव ऊपर चला गया अपॉन में, यहाँ से अपन एलसीएम ले लेंगे वी वन we to, तो वी वन we to चला जाएगा ऊपर, ठीक है ना। इसके बाद ये बन जाएगा two V two plus three V one हो जाएगा अभी, तो ये बन जाएगा five V one V two, इसके बाद है थ्री वी वन प्लस क्या हो जाएगा two V two, fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ये आपके पास इसकी एवरेज स्पीड आ जाएगी। ओके, इसके बाद नेक्स्ट अपन देखते हैं अगला क्वेश्चन देखो भाई क्या कह रहे हैं, the speed of a body moving with uniform acceleration is u, the speed is doubled while covering a distance s, when it covers an additional distance s, its speed would become. तो बात सुनो भाई, ये कह रहा है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो speed is doubled while covering a distance s, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि पहले स्पीड अब वो कितनी हो जाएगी आपके पास में, the speed of a body moving with uniform acceleration is u, पहले इसकी स्पीड अब वो कितनी है भाई, यू है, और फिर उसके बाद यहाँ पर इसकी स्पीड अब वो कितनी हो जाती है भाई, टू यू हो जाती है। ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, एस हो जाएगी। फिर उसके बाद में फर्दर ये एस डिस्टेंस और कवर करता है तो यहाँ पर इसकी स्पीड अब वो क्या हो जाएगी, वी हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ से लेकर के यहाँ तक अपन थर्ड इक्वेशन लगा देते हैं। तो थर्ड इक्वेशन क्या कहती है, v square equal to U square plus two A S. तो वी कितना हो जाएगा, टू you, तो four U square equal to क्या हो जाएगा, U square plus two A S हो गया। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं two A S equal to four U square minus U square बराबर कितना हो जाएगा, थ्री you square हो जाएगा। फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक अपन थर्ड इक्वेशन लगाते हैं, तो क्या कहती है थर्ड इक्वेशन, देखो ध्यान से, ये इनिशियल कितना हो जाएगा अभी टू you, final हो जाएगा वी, तो इसको अपन बोलेंगे v square equal to two U का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर you square, इसके बाद में प्लस टू ए, ये आपके पास एस हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ से जो टू ए एस है उसकी वैल्यू कितनी है, थ्री you square, उसको अपन यहाँ पे पुट करवा देंगे तो बराबर हो जाएगा फोर you square plus क्या हो जाएगा three U square equal to कितना हो जाएगा सेवन you square, तो वी बराबर कितना हो जाएगा root seven times of U. Fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। सिंपल आपको जो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है वो दो बार अप्लाई करनी है अभी, और कुछ नहीं करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, a swimmer wishes to cross a 500 metre wide river flowing at 5 kilometre per hour. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये अपने पास में कोई भी एक रिवर है और इसकी जो विड्थ है वो कितने देगी भी 500 मीटर। और फिर उसके बाद यहाँ से देखो ध्यान से, ये रिवर फ्लो हो गया, we are बराबर कितना देगा 5 हो गया, और इसके साथ में इस प्रकार से थीटा एंगल पर ये कितना देगा अभी 3, तो 3 का ये वाला कंपोनेंट कितना देगा 3 कॉस थीटा, और ये वाला कंपोनेंट कितना देगा अभी 3 साइन थीटा। रिवर क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, टाइम इक्वल टू क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितना देगी 500 अपॉन स्पीड क्या देगी अभी 3 साइन थीटा, 3 ये आपके पास साइन थीटा हो गया। अब देखना ध्यान से देखो, ये जो 3 है वह है किलोमीटर पर आवर में, और किलोमीटर पर आवर में होता है तो इसको 5 अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, तो इसको अपन बोलेंगे 5 अपॉन क्या हो जाएगा 18 हो जाएगा, ठीक है ना। तो 5 से अपन इसको काट देंगे 100 हो जाएगा, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा अभी Eighteen hundred divided by three sine theta, तो सिक्स हंड्रेड अपॉन ये साइन थीटा हो गया अभी, ठीक है ना। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। ये कह रहा है कि particle of mass two K G is initially at rest, initial velocity zero दे रखी है, force acts on whose magnitude changes with time, the force time graph is shown below, the velocity of the particle after ten seconds, दस सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी आपको निकालनी है। एफ और टी के बीच में ग्राफ दे रखे, तो एफ टी ग्राफ का जो एरिया वो चेंज इन मोमेंटम को बताता है अभी, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसका एरिया निकाल लेते हैं अपन। एरिया कैसे निकाल सकते हैं अभी, सबसे पहले यहां से लेकर के यहां तक का ये क्या बन रहा है, एक ट्रेपेजियम बन रहा है, तो इसका एरिया निकाल लेते हैं। तो क्या हो जाएगा अभी, half into sum of parallel sides, two से फोर ये टू हो गया, जीरो से फोर ये फोर हो गया, तो टू प्लस फोर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, इंटू इनके बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। फिर उसके बाद ये आपके पास में फिर से एक ट्रेपेजियम बन रहा है, इस ट्रेपेजियम की बात करते हैं अपन, इसकी बात करते हैं, तो इसका क्या बन जाएगा plus half into sum of parallel sides, एक तो ये हो गया दस, एक ये बीस हो गया, तो टोटल कितना हो जाएगा थर्टी इंटू इनके बीच की डिस्टेंस फोर टू सिक्स कितना हो जाएगा आपके पास में टू हो जाएगा, प्लस ये ट्रायंगल बन गया, तो हाफ इंटू बेस कितना देगा आपके पास में बताओ फोर इंटू हाइट कितना देगा अभी ट्वेंटी हो जाएगा। तो इसके बाद इसको अपन लिख सकते हैं टोटल क्या बन जाएगा अभी सिक्सटी बाई टू कितना देगा thirty plus thirteen to sixty, sixty by two कितना देगा अभी ये आपके पास में फिर से बन जाएगा थर्टी आ जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद में ये बन जाएगा कितना भी एट्टी बाई टू कितना देगा फोर्टी, ठीक है ना। तो ये कितना देगा अभी हंड्रेड आ जाएगा, कितना देगा हंड्रेड। तो डेल्टा पी बराबर कितना देगा अभी हंड्रेड हो जाएगा। तो डेल्टा पी बराबर कितना देगा m into V minus U बराबर कितना देगा हंड्रेड हो जाएगा। तो m कितना देगा आपके पास में टू, v आपको कैलकुलेट करना है, u zero है, इक्वल टू कितना देगा हंड्रेड, तो यहाँ से v बराबर कितना हो जाएगा फिफ्टी आ जाएगा। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट चला जाएगा। आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट देखो ध्यान से, नेक्स्ट ये करे block of mass is placed on a surface with a vertical cross section given by y equals to x cube upon 6. Coefficient of friction is 0.5. The maximum height above the ground at which the block can placed without slipping is. भाई सीधी सी बात है, यहाँ पर आपको दे रखा y, तो y equals to क्या देगा x की पावर थ्री अपॉन क्या देगा सिक्स हो जाएगा। तो अपन लिख सकते हैं dy upon D x, ये स्लोप बन जाएगी। तो dy upon D x क्या बन जाएगा अभी वन बाई सिक्स का वन बाई सिक्स हो गया, और x cube का कितना देगा आपके पास थ्री, ये हो जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर। तो इसको अपन बोलेंगे एक्स स्क्वायर अपॉन टू।
और dy upon D x किसके बराबर होता है, टेन थीटा के बराबर होता है। और टेन थीटा किसके बराबर होता है अभी, म्यू के बराबर होता है, म्यू बराबर टेन थीटा होता है, अपन सब जानते हैं अभी, एंगल ऑफ रिपोज इसको अपन बोलते हैं, ठीक है। और म्यू बराबर कितना हो जाएगा अभी, 0.5 हो जाएगा, तो इसको अपन बोलेंगे 0.5। तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, two into zero point five one हो गया, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना हो जाएगा अभी, 1 हो जाएगा, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद ये बोला जा रहा है मैक्सिमम हाइट यानी y की वैल्यू आपको चाहिए, तो यहाँ से अपन जानते हैं कि y इक्वल टू क्या हो जाएगा अभी, x की पावर थ्री अपॉन सिक्स, तो x बराबर कितना हो जाएगा 1, तो वन बाई सिक्स मीटर आ जाएगा इसका। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं अभी क्या करें। Two similar springs P and Q have springs constant K P and K Q such that, अब बात सुना अभी, के पी ग्रेटर देन क्या हो जाएगा आपके पास है के क्यू, ये गिवन है। They are stressed first by the same amount, ठीक है ना। तो पहली बार अपन क्या करते हैं अभी, इनको अपन सेम अमाउंट यानी पहली फर्स्ट केस में जो आपके पास x है वो x क्या अभी सेम है, सेम अमाउंट से अपन स्ट्रेस कर दिया। अब अपन जानते हैं कि जो वर्क डन है बराबर क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर। एक्स अगर सेम हो गया तो W डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा के। अब बात सुना भी, जो के पी है वो के क्यू से बड़ा, तो डब्ल्यू पी है वो क्या हो जाएगा अभी डब्ल्यू क्यू से बड़ा बन जाएगा। और सेकंड केस में ध्यान से देखना तो सेम फोर्स है, सेकंड केस में ध्यान से देखना देखो एफ बराबर क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो अपन जानते हैं कि W इक्वल टू क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर, के बाई के से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऊपर हो जाएगा के एक्स का होल स्क्वायर अपॉन टू के, तो के एक्स बराबर क्या होता है एफ, तो एफ स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा टू के। एफ अगर सेम हो गया तो डब्ल्यू इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा के। अब ध्यान से देखना, देखो पी का के बड़ा है तो अपन बोल सकते हैं डब्ल्यू पी लेस देन क्या देगा आपके पास डब्ल्यू क्यू देगा। अभी इन पे डैश लगा देते हैं, ये डैश हो गया अभी, ठीक है ना। तो देख लो कौन सा है, पी बड़ा क्यू से, ये हो गया, पी है वो किससे बड़ा भी क्यू से, और क्यू है दूसरे में बड़ा हो जाएगा किससे, पी से। सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा अभी। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फिर अपन। अगला क्वेश्चन क्या करें, a running man has half the kinetic energy that of a boy of half of his mass. अब बात सुना भाई, ये इस प्रकार से कोई एक आदमी है, ये दौड़ रहा है, इसका मास कितना हो जाएगा अभी, मान लो कि मतलब टू एम हो जाएगा। एक ही लड़का दौड़ रहा है, इस लड़के का जो मास है इसका मास कितना हो जाएगा अभी, एम हो जाएगा। इसकी वेलोसिटी मान के चलेगा कितनी हो जाएगी अभी, कैपिटल वी, और इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी अभी, स्मॉल we हो जाएगी। अब क्या बोल रहा है ध्यान से देखना, running man has half the kinetic energy that of a boy of half of his mass. अब इसकी जो काइनेटिक एनर्जी वो कितनी हो जाएगी अभी, ये हो जाएगा half into two M into capital V square. इसके बाद में इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, हाफ इंटू कितना हो जाएगा एम, और इंटू क्या हो जाएगा आपके पास में स्मॉल we square. अब आदमी की जो काइनेटिक एनर्जी है वो इस लड़के की काइनेटिक एनर्जी की क्या हो जाएगी भी, हाफ हो जाएगी, तो इसका अपन हाफ कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर दे रहे हैं, एम से अपन एम को कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है ना। तो क्या बन जाएगा ध्यान से देखना, देखो ये रिलेशन आपके पास बन जाएगा वी स्क्वायर बराबर कैपिटल वी स्क्वायर बराबर small V square divided by four आ गया अभी। एक तो ये रिलेशन बन गया। अब ये कह रहा है कि the man speeds up by one metre per second so as to have same kinetic energy. अब इसकी स्पीड अब अपन क्या कर देते हैं अभी, we plus one कर देते हैं ताकि दोनों की काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाएगी। तो ये बन जाएगा, ध्यान से देखना, देखो हाफ आदमी का मास कितना देगा टू एम इंटू स्पीड कितने देगी इसकी we plus क्या देगा आपके पास वन, इसका होल स्क्वायर बराबर हाफ इंटू एम इंटू क्या देगा आपके पास में वी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसके बाद ध्यान से देखना, देखो यहां से आपके पास में जो स्मॉल we square है इसको अपन बोलेंगे four into capital V square. तो यहाँ पे टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे, एम से अपन एम को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये बन जाएगा we plus one इसका होल स्क्वायर बराबर। अब बात सुनो भी, यहाँ पर जो स्मॉल we square है इसको अपन क्या लिख सकते हैं फोर we square, तो फोर बाई टू कितना हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा आपके पास टू इंटू वी स्क्वायर. दोनों तरफ से रूट कर देंगे तो v plus one equal to कितना देगा root two times of v हो जाएगा। वी को अपन उधर की तरफ ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा वन इक्वल टू वी को अपन उधर की तरफ ले जाएंगे तो root two minus one into क्या देगा आपके पास में वी हो जाएगा। तो यहां से v बराबर कितना देगा one upon root two minus one आ गया भाई। तो ध्यान से देखना, देखो one upon root two minus one, third option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में जैसे आपको लैंग्वेज बोली जा रही है उसके अकॉर्डिंग आप इक्वेशन बनाओ और सोल्व कर दो, आंसर आ जाएगा अभी। क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, ध्यान से देखना, देखो क्या कह रहा है। यह कह रहा है कि a particle is released from height h, ठीक है ना, at certain height its kinetic energy is three times its potential energy, the height and speed of the particle at that instant are respectively. अब सुनो भी ध्यान से देखना, देखो जैसे मतलब अपन क्या करते हैं, पार्टिकल को अपन एच हाइट से गिराया, यहाँ से अपन ने गिराया, मतलब ये हाइट टोटल हाइट कितनी हो जाएगी अभी आपके पास, एस हाइट हो जाएगी, ये एस हो गई। अब अपन बात करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। तो इंस्टेंट हाइट आपको पूछी जा रही है, मान लो कि ये जो हाइट है, ये वाली हाइट कितनी हो जाएगी आपके पास में, एच हो जाएगी। तो ये वाली जो डिस्टेंस है ये कितनी हो जाएगी बताओ, एस माइनस एच हो जाएगी। ओके, अब यहाँ पर इसकी जो स्पीड है, इसकी जो वेलोसिटी है, इसकी वेलोसिटी अपन निकाल सकते हैं। इस इंस्टेंट पर इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, v बराबर root two G H, root two G कितना ये गिर चुका है बताओ, एस माइनस क्या देगा आपके पास, एच हो जाएगा अभी, ठीक है ना। ये स्पीड हो गई इसकी। अब इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी बताओ, काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ, काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी बराबर half M into V square, और we square कितना हो जाएगा अभी, two G into S minus क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। तो इसको अपन बोल सकते हैं काइनेटिक एनर्जी बराबर, अब यहाँ पे अपन टू से टू को कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो इसको अपन बोल देंगे M G into S minus का एच हो गया। ओके, और इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी हो जाएगी, एम जी एच हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, एम जी एच। अब क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि kinetic energy is three times of its potential energy. तो kinetic energy is three times of potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी अपन लिख चुके हैं कितना भी, M G into S minus H बराबर three times of potential energy कितनी हो जाएगी अभी, एम जी एच हो जाएगी। एम जी से अपन क्या करेंगे, एम जी को कैंसिल आउट कर देंगे, तो एस माइनस एच बराबर कितना हो जाएगा, थ्री एच। तो एस बराबर कितना हो जाएगा आपके पास है, फोर एच। तो एच बराबर कितना हो जाएगा अभी, एस बाई फोर आ गया अभी। तो एच बराबर तो एस बाई फोर आ गया। अब एच को अपन कितना पुट कर देंगे अभी, एस बाई फोर पुट कर देंगे, तो S minus S by four कितना हो जाएगा आपके पास में, ये हो जाएगा, ध्यान से देखना, देखो थ्री एस बाई फोर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थ्री एस बाई फोर। तो क्या बन जाएगा अभी, वी बराबर, वी बराबर टू जी इंटू कितना हो जाएगा आपके पास, थ्री एस बाई फोर आ जाएगा, ठीक है ना। तो v बराबर कितना बन जाएगा अभी, three G S by two का रूट आ जाएगा अभी, ये आपके पास v आ गया। तो S by four, fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। तो देख सकते हैं आप इसको। तो चलिए बच्चों इसके बाद अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपन। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या करें, यह कह रहे कि light rod of length L, two masses M one M two attach to its two ends, the moment of inertia about centre of mass, ठीक है ना। तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ध्यान से देखना, देखो ये अपने पास मास एम वन हो गया, ये मास अपने पास एम टू हो गया, इसके बाद ये सेंटर ऑफ मास हो गया। तो सबसे पहली बात है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके अबाउट होता है I equals to mu into R square होता है, और म्यू बराबर क्या होता है, रिड्यूस्ड मास होता है M one M two upon क्या होता है M one plus M two into क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा या आर स्क्वायर हो जाएगा। अभी सेकंड ऑप्शन डायरेक्टली यहाँ पर आपका करेक्ट चला जाएगा।
चलिए नेक्स्ट अपन देखते हैं, आगे बढ़ो भाई। ये कह रहा है कि the instantaneous angular position of a point rotating wheel is given by the equation theta equals to, ये दे रखा है आपको टॉर्क कब जीरो होता है अभी। अब ध्यान से देखना, देखो टॉर्क अगर जीरो होगा तो अपन बोल सकते हैं कि टो बराबर क्या होता है आई अल्फा, तो आपका जो अल्फा है वो भी क्या देगा अभी जीरो देगा। सबसे पहले थीटा बराबर कितना देगा अभी two T cube minus six T square, तो ओमेगा बराबर क्या होता है अभी d theta upon d t equal to कितना देगा सिक्स टी स्क्वायर माइनस कितना देगा ट्वेल्व टी, और इसके बाद में अल्फा बराबर कितना देगा अभी d omega upon d t, तो d omega upon d t बराबर कितना देगा ट्वेल्व टी, और इसके बाद माइनस कितना देगा अभी ट्वेल्व, इसको अल्फा को अपन जीरो कर देते हैं तो टी बराबर कितना देगा आपके पास में वन सेकेंड आ जाएगा अभी, वन सेकेंड यानी सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट चला जाएगा। आगे देखते हैं अपन नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से। ये कह रहा है कि solid sphere of mass m and radius r is rotating about its diameter. Solid cylinder of the same mass and same radius is also rotating about its geometrical axis, ठीक है ना, with an angular speed twice that the sphere. The ratio of their kinetic energies of rotation E sphere upon E cylinder. सबसे पहले अपन बात करते हैं ई स्फीयर की बात करते हैं। ई स्फीयर बराबर कितना देगा अभी, ये देखा आपके पास हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब सबसे पहले आपके पास में क्या अभी सॉलिड स्फीयर, मास कितना है एम है, रेडियस कितनी हो जाएगी आर हो जाएगी, डायमीटर के अबाउट रोटेट कर रहा है, ये स्फीयर हो गया, इसका डायमीटर हो गया, तो डायमीटर के अबाउट I कितना होता है अभी two by five M R square into omega square बोल दो। इसके बाद में अपन बात करते हैं next E cylinder equal to क्या देगा हाफ आई। अब ध्यान से देखना तो सिलेंडर ये होता है, सॉलिड सिलेंडर हो गया, ये इसकी ज्योमेट्रिकल एक्सिस बनती है अभी, तो इस ज्योमेट्रिकल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है अभी, इसके अबाउट, इसके अबाउट होता है M R square by two होता है, कितना होता है M R square by two, तो आई बराबर कितना देगा अभी M R square by two हो जाएगा। ये सॉलिड है ना, सॉलिड सिलेंडर, तो कितना बन जाएगा अभी M R square by two into, अब ये कह रहा है कि ध्यान से देखना तो with angular speed twice that of the sphere, मतलब टू ओमेगा, तो टू ओमेगा का स्क्वायर कितना देगा आपके पास में फोर ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। अब इसके बाद इन दोनों का रेशियो अपन निकाल देते हैं, तो ई स्फीयर, तो अपन निकालते हैं ई स्फीयर अपॉन ई, ये आपके पास में सिलेंडर हो जाएगा, तो कितना बन जाएगा देखो ध्यान से, टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे, इसके बाद एम आर स्क्वायर से एम आर स्क्वायर चला जाएगा, ओमेगा स्क्वायर से ओमेगा स्क्वायर चला जाएगा, इसके बाद टू टू फोर, फोर से गया फोर, ये तो वन आ जाएगा, तो ई स्फीयर कितना देगा अभी वन बाई फाइव आ जाएगा, तो ये देखा आपके पास वन बाई फाइव और ये वन हो ही गया, तो आंसर वन बाई फाइव ही आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा अभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन देखते हैं, आगे देखो ध्यान से क्या करें।
Particle of mass m moving in x direction with speed 2v is hit by another particle of mass 2m moving in y direction with speed v. If the collision is perfectly inelastic, the percentage loss in energy during the collision is close to. बात सुनो भाई, एक m मास का पार्टिकल है, इसके बाद ध्यान से देखना, देखो ये इधर की तरफ जा रहा है, किससे बताओ, v से, 2v से जा रहा है अभी, ठीक है ना। और 2m मास का पार्टिकल है, y direction जा रहा है, ये 2m मास का पार्टिकल है, ये इधर की तरफ जा रहा है, किससे बताओ, v से जा रहा है। दोनों एक दूसरे के साथ में चिपक जाते हैं। अब सुनो भाई, चिपक गए तो मोमेंटम कंजर्वेशन से इसके पास में दो मोमेंटम आ जाएंगे, इधर की तरफ भी मोमेंटम कितना देगा अभी टू एम वी, और इधर की तरफ भी मोमेंटम कितना देगा अभी टू एम वी आ जाएगा। तो रिजल्टेंट मोमेंटम आपका इधर की तरफ आ जाएगा, तो ये देगा आपके पास two root two M V बोल देंगे इसको अपन, ठीक है ना, two root two M V बोल देंगे। अब देखो ध्यान से, इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, इसकी काइनेटिक एनर्जी, इसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम कितना हो जाएगा एम वी स्क्वायर, वी कितना हो जाएगा अभी टू we, तो टू we का स्क्वायर कितना हो जाएगा अभी फोर, ये वी स्क्वायर हो जाएगा। और इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी हाफ, मास कितना हो जाएगा अभी टू एम इंटू क्या हो जाएगा आपके पास में वी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे तो ध्यान से फोर बाई टू ये हो जाएगा आपके पास टू एम वी स्क्वायर और प्लस क्या हो जाएगा आपके पास एम वी स्क्वायर। तो पहले की जो काइनेटिक एनर्जी वो कितनी थी आपके पास में थ्री एम वी स्क्वायर हो जाएगी, ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। और फाइनल काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी बन जाएगी भी, ये बन जाएगी आपके पास में P square upon two M, तो इसका अपन स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा अभी eight M square V square upon कितना हो जाएगा टू एम टू, और इसका जो मास है वो एम एम कितना बन जाएगा अभी टू एम बन जाएगा, ठीक है ना, सॉरी एम और टू एम कितना हो जाएगा आपके पास थ्री एम बन जाएगा, इसको अपन बोल देंगे थ्री एम। इसका मास एम है, इसका मास टू एम है, तो एम और टू एम टोटल आपके पास थ्री एम बन जाएगा। अब एक एम से अपन एम को कैंसिल आउट कर देंगे तो एट बाई टू कितना देगा आपके पास फोर, इसके बाद है four M V square upon कितना देगा आपके पास थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। तो पहले काइनेटिक एनर्जी थ्री थी, अब कितना हो जाएगा आपके पास four M V square upon three, तो काइनेटिक एनर्जी में लॉस कितना हो जाएगा अभी डेल्टा के बराबर, तो डेल्टा के बराबर देगा आपके पास three M V square minus कितना देगा आपके पास four M V square upon three हो गया। तो three into three nine minus four कितना देगा five M V square upon क्या देगा आपके पास थ्री, और डेल्टा के अपॉन के इनिशियल निकाल देते हैं तो कितना देगा five M V square upon ये आपके पास थ्री आ गया। और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी थी आपके पास बताओ, ये तो थ्री एम वी स्क्वायर, तो इसको अपन बोलेंगे थ्री एम वी स्क्वायर, तो एम वी स्क्वायर से एम वी स्क्वायर को कैंसिल आउट कर देंगे तो इसको अपन बोलेंगे फाइव बाई नाइन आ जाएगा अभी। और फाइव बाई नाइन कितना लिख सकते हैं अभी, इसको अपन लिख सकते हैं जीरो पॉइंट, तो ये लगभग कितना हो जाएगा अभी 5, और इसके बाद में 5 5 आ गया, 55 56% आ जाएगा अभी, 56% लॉस आ जाएगा, ठीक है ना। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, percentage loss in the energy. तो पहले की काइनेटिक एनर्जी निकाल दो और बाद की काइनेटिक एनर्जी निकाल दो, लॉस निकाल दो और इनिशियल वैल्यू से इसको डिवाइड कर दो, ठीक है ना। तो फ्रैक्शनल वैल्यू आ जाएगी, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास में 55 56 के आसपास आंसर आ जाएगा अभी। चलो नेक्स्ट अपन देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो भाई क्या कह रहे हैं, ध्यान से देखना। देखो two identical ball A and B having velocity of 0.5 meter per second and minus 0.3 respectively collide elastically in one dimension, the velocity of A and B after the collision. इसकी वेलोसिटी तो ध्यान से देखना, देखो इसकी जो वेलोसिटी है वो तो इसको मिल जाएगी और इसकी वेलोसिटी इसको मिल जाएगी। तो ए और बी की वेलोसिटी आपको पूछी जा रही है, तो ए की तो क्या बन जाएगी माइनस जीरो पॉइंट थ्री और बी की क्या बन जाएगी 0.5। फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा। वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाएगी क्योंकि दोनों का मास यहाँ पर क्या है बराबर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या करे। The bulk modulus of a spherical object is B. If it is subjected to uniform pressure P, the fractional decrease in radius. अब सुनो भी ध्यान से देखना, देखो B बराबर कितना होता है, ये होता है आपके पास P upon delta V upon क्या होता है V होता है। अपन जानते हैं कि V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है आर क्यूब होता है। डेल्टा V अपॉन V बराबर थ्री इंटू इसको अपन बोल देंगे डेल्टा आर बाई आर हो जाएगा अभी। तो डेल्टा V बाई वी को अपन क्या लिख सकते हैं अभी, three delta R by R लिख देंगे। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं अभी P, और इसको अपन बोलेंगे थ्री डेल्टा आर अपॉन क्या देगा आपके पास आर हो जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे डेल्टा आर अपॉन आर बराबर क्या देगा P upon three into B हो गया अभी, P अपॉन थ्री बी। तो P upon three B fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन। यह कह रहा है कि the excess pressure inside one soap bubble is three times that inside a second soap bubble, ठीक है ना। Then the ratio of their surface area is. अब सुनो भी ध्यान से देखना, देखो ये फर्स्ट बबल हो गया आपके पास में और ये आपके पास में सेकंड बबल हो गया। इसके अंदर जो एक्सिस प्रेशर है वो कितना देगा अभी फोर टी अपॉन क्या देगा आपके पास में आर वन, और इसके अंदर का कितना देगा फोर टी अपॉन क्या देगा are to देगा। Inside one soap bubble is three times that inside a second soap bubble, तो इसका क्या देगा आपके पास में थ्री टाइम्स हो जाएगा अभी। फोर टी से अपन फोर टी को कैंसिल आउट कर देंगे तो यहाँ से आपके पास R one upon R two बराबर कितना देगा आपके पास वन बाई थ्री हो जाएगा। और एरिया A one upon A two बराबर क्या हो जाएगा अभी, R one upon R two का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपके पास वन रेशियो नाइन आ जाएगा अभी। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देना से, tank filled with water up to height H, water is allowed to come out whole fee depth D, ठीक है ना, यहाँ से डी डेप्थ पे, और एक express the horizontal distance x in terms of H and D, ये वाली डिस्टेंस आपको निकालनी है। सबसे पहले यहाँ से जो वेलोसिटी है v बराबर कितना होता है आपके पास, रूट टू जी इंटू क्या हो जाएगा आपके पास, d हो जाएगा। और ये जो टाइम आता है इसको नीचे गिरने का बराबर कितना होता है, टू एच कितना हो जाएगा, एच, ये हो जाएगा आपके पास h minus D upon g का ये रूट हो जाएगा अभी। अब ध्यान से देखना, देखो x बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, v into T आ जाएगा। दोनों को अपन क्या करते हैं, एक दूसरे से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये बन जाएगा टू, इसके बाद में रूट ऑफ जी तो कैंसिल आउट हो ही जाएगा, d into ये हो जाएगा आपके पास h minus D हो जाएगा अभी, तो two d into h minus D का रूट हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। चलिए इसके बाद नेक्स्ट अपन देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये कह रहा है कि body execute simple harmonic motion, the potential energy, the kinetic energy and total energy are measured as a function of displacement x. Which of the following statement is true? Potential energy maximum when x equals to zero, गलत है, मिनिमम होती है x बराबर जीरो पे। Kinetic energy is maximum x equals to zero, बिल्कुल मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, मैक्सिमम होती है, ठीक है ना। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ गया, ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं फिर अपन। ये कह रहा है कि पार्टिकल है उसका एक्सेलरेशन a बराबर माइनस बी एक्स हो गया, तो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन देना है आपको, तो a बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का बी एक्स, तो a बराबर क्या होता है, माइनस का ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है, तो ओमेगा स्क्वायर किसके बराबर जाएगा अभी, बी के बराबर, तो ओमेगा बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, रूट ऑफ बी, और ओमेगा बराबर कितना होता है आपके पास, टू पाई अपॉन टी, तो यहाँ से टी बराबर कितना हो जाएगा two pi upon root of B, तो two pi upon root of B, second option आपका करेक्ट आ गया अभी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, mass M attached to spring oscillates every two second. If the mass is increased by 2 kg, then time period increased by 1 second. The initial mass is, अपन जानते हैं कि t बराबर कितना होता है, 2 pi root of m by k, तो t is directly proportional to root of m हो गया। तो पहले तो टाइम पीरियड कितना हो जाएगा अभी, 2 हो जाएगा, ठीक है ना, और बाद में टाइम पीरियड कितना हो जाएगा अभी, इंक्रीज हो गया 1 से, तो ये कितना हो जाएगा अभी, 3 हो गया।
पहले मास कितना था अभी, m था, अब मास कितना हो जाएगा अभी, m प्लस क्या हो जाएगा आपके पास टू हो जाएगा। स्क्वायर कर देंगे क्या क्या हो जाएगा अभी, m upon m plus two बराबर टू का कितना देगा फोर, थ्री का कितना देगा नाइन हो जाएगा। चलो अभी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा, नाइन एम बराबर कितना देगा फोर एम और प्लस क्या देगा अभी एट आ गया। इसके बाद में nine m minus four m बराबर कितना देगा फाइव एम इक्वल टू कितना देगा एट, तो एम इक्वल टू कितना हो जाएगा एट बाई फाइव हो जाएगा। और एट बाई फाइव कितना होता है अभी वन पॉइंट सिक्स होता है ना, तो वन पॉइंट सिक्स के जी यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं अभी next. Gamma is the ratio of specific heats and R is the universal gas constant, then the molar specific heat at constant volume CV। सीधी सी बात है, CV बराबर क्या होता है, फॉर्मूला याद रखना, R upon gamma minus one होता है अभी। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आ गया अभी। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहे हैं, adjoining figure shows graphs of pressure and volume to temperature T1 T2, which of the following inter inference is correct. तो बात सुनो भाई, P और V के बीच में ग्राफ दे रखा है। वैसे देखो लॉजिक ये है कि जो ज्यादा दूर होता है ना उसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, तो यहाँ पर T2 greater than क्या हो जाएगा आपके पास में T1 हो जाएगा। वैसे अपन ऐसे भी कर सकते हैं, एक लाइन ड्रॉ कर दी, इसमें वॉल्यूम क्या हो जाएगा अभी बराबर हो जाएगा, तो PV equal to क्या होता है आपके पास NRT, तो वॉल्यूम तो आपने क्या कर दिया बराबर कर दिया, N वैसे भी बराबर है, R वैसे भी बराबर है, तो P डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा T हो जाएगा। तो इसका प्रेशर ज़्यादा है, इसका प्रेशर कम है, तो इसका टेम्परेचर भी ज़्यादा हो जाएगा अभी। तो T2 greater than T1, तो T2 greater than T1, third option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं फिर अपन next. Star A has radius R, temperature T, star B has radius four R, surface temperature T by two, ratio of the powers of two stars PA and PB each. अब बात सुनो, अभी पावर आपको पूछी जा रही है, तो अपन जानते हैं कि E बराबर क्या होता है अभी सिग्मा T की पावर फोर, तो E बराबर क्या होता है Q अपॉन ए टी, और Q by T को अपन क्या लिख सकते हैं पावर, तो P बराबर कितना हो जाएगा सिग्मा ए टी की पावर फोर हो जाएगा। सिग्मा का सिग्मा A बराबर कितना होता है four pi R square into क्या हो जाएगा टी की पावर फोर हो जाएगा। तो बात सुना अभी, आपको P A upon P B calculate करना है अभी। सबसे पहले बात करते हैं ए की जो रेडियस है वो कितनी भी आर है और टेम्परेचर कितना है टी है, तो अपन बोल देंगे आर स्क्वायर टी की पावर फोर। बी की बात करते हैं, इसकी रेडियस कितनी है अभी फोर आर है, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन आर स्क्वायर, और टेम्परेचर कितना हो जाएगा अभी, टेम्परेचर हो जाएगा आपके पास टी बाई टू, तो टी बाई टू की पावर फोर, तो टू की पावर फोर, तो इसको अपन बोलेंगे टी बाई टू, इसकी पावर अपन क्या कर देंगे अभी फोर कर देंगे, ठीक है ना। तो क्या बन जाएगा अभी टू की पावर फोर तो कितना होता है, सिक्सटीन ही होता है, सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल आउट देगा, तो ये तो आपका वन रेशियो वन ही आ जाएगा अभी। थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा इसके अंदर। आगे चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से। Two particles of equal mass go round a circle of radius r under the action of their mutual gravitational attraction, speed of each particle is. दो पार्टिकल्स है, इस प्रकार से ध्यान से देखना, देखो ये क्या कर रहे हैं, रिवोल्यूशन कर रहे हैं, ये घूम रहे हैं इस प्रकार से, यूँ ये घूम रहे हैं। ये वाला जो पार्टिकल इसका मास कितना है अभी, एम है, इस पे अंदर की तरफ लगता है फोर्स, कितना लगता है अभी, G M one M two यानी एम स्क्वायर अपॉन। अब ध्यान से देखना, देखो ये वाली जो रेडियस आर दे रखी है, सर्कल ऑफ रेडियस आर, ये भी आर हो गया, ये भी आर हो गया, तो दोनों स्टार्स के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी अभी, दोनों पार्टिकल्स के बीच की डिस्टेंस टू आर, और टू आर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। और बाहर की तरफ इस पर फोर्स लगता है M V square upon R लगता है, दोनों को बराबर कर देते हैं, तो M V square upon R equal to G M square upon कितना हो जाएगा आपके पास में, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। एम से अपन एक एम को कैंसिल आउट कर देंगे, एक आर से अपन एक आर को कैंसिल आउट कर देंगे, वी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, G M upon four R. तो वी बराबर कितना हो जाएगा, वी बराबर one by two root of G M upon R, ठीक है ना। तो ये थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट हो जाएगा अभी। इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अभी अपन क्या कर रहे हैं। A charge Q is placed at each of the opposite corners of a square, ठीक है ना। A charge small q is placed at other two corners, a charge small q is placed at each of the other two corners, ठीक है ना। और फिर उसके बाद if the net electric force, electrical force on Q is zero, यहां पर आपने रख दिया Q, यहां पर आपने रख दिया Q, यहां पर आपने रख दिया स्मॉल q, यहां पर आपने रख दिया इस प्रकार से स्मॉल q, ठीक है ना। और अब कह रहा है कि net electric force on Q, इस Q पर आपका नेट फोर्स है वो कितना हो जाएगा अभी, जीरो देगा। तो सबसे पहली बात है कि इसका फोर्स निकाल दो, इसका फोर्स निकाल देते हैं अपन। तो ये वाला तो देखो ध्यान से इसको क्या करेगा, रिपल्स करेगा इसको इधर की तरफ, तो इसका रिपल्सिव फोर्स कितना देगा, के क्यू क्यू क्या देगा, क्यू स्क्वायर, ठीक है ना, अपॉन। अब ये कितना देगा ए, ये भी कितना देगा ए, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, रूट टू ए हो जाएगी। तो रूट टू ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपके पास में, टू ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना, बराबर।
इसका फोर्स एफ, इसका फोर्स एफ, तो इन दोनों का रिजल्टेंट है वो कितना देगा अभी root two times of F हो जाएगा। तो बराबर कर देंगे root two times of F कितना हो जाएगा अभी के क्यू क्यू अपॉन, इसको अपन बोलेंगे ए स्क्वायर बोल देंगे। तो देखना ऐसे देखो, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर गया, के से के गया, क्यू से क्यू गया, ठीक है ना। तो आपको पूछा जा रहा है capital Q by small Q, तो capital Q by small Q बराबर, तो capital Q by small Q बराबर कितना देगा, टू रूट टू हो जाएगा अभी, टू रूट टू, और माइनस का साइन तो लग ही जाएगा। क्यों? क्योंकि ये क्या कर रहा है अभी, इसको रिपल्स कर रहा है और ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, इसका मतलब इसका जो साइन है इसका अपोजिट हो जाएगा। तो minus two root two first option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। समझ गए बात आप, ये चीज होगी भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The electric field at a distance three R by two from the centre of a charged conducting spherical shell of radius r is E, ठीक है ना। The electric field at a distance r by two from the centre of the sphere is, electric field at a distance three R by two from the centre of charged conducting spherical shell, ठीक है ना। तो भाई मतलब थ्री आर बाई टू मतलब यहां पर हो गया और सेल है तो अंदर तो ई कितना हो जाएगा अभी, जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। आर बाई टू पे तो R by two distance from centre अंदर हो गया तो जीरो आ जाएगा, सीधा सीधा आंसर इसका, सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं इसको। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अभी क्या कर रहा है, देखो ध्यान से। Charge plus Q and minus Q are placed at points A and B, तो ए पर तो आपने क्या रख दिया अभी इस प्रकार से प्लस क्यू, और बी पर आपने क्या रख दिया अभी इस प्रकार से minus Q, which are distance two L apart. तो ध्यान से देखना, तो ये वाली डिस्टेंस भी कितने जाएगी एल, और ये वाली डिस्टेंस भी कितने हो जाएगी एल, ठीक है। C is the mid point between A and B, तो बात सुना भी ए और बी का सी मिड पॉइंट है, बिल्कुल ठीक है। The work done in moving a charge plus Q from C to D, ठीक है ना, सी से डी तक लेके जाते हैं along the semi circle C R D. अब सुनो भी, सबसे पहले जब ये चार्ज यहां पर था तो इस चार्ज की इसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी भाई, यहाँ पे चार्ज कितना देगा आपके पास में क्यू हो गया, इसको आप यहाँ से यहाँ तक लेके जाते हैं तो इसकी इसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी कितनी देगी भाई, K Q Q upon L हो गया। इसकी इसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी भाई, K Q minus Q upon क्या हो जाएगा आपके पास एल हो जाएगा।
ओके, इनिशियल होगी, तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी मतलब अपन बोलेंगे you initial बराबर क्या हो जाएगा, K Q Q by L, K Q Q by L, तो ये तो क्या बन जाएगा आपके पास में, जीरो बन जाएगा। अब जब ये यहां पर आ गया तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी अपन निकाल देते हैं you final बराबर। अब यहां पर आ गया, इसकी, इसकी वजह से कितने हो जाएगी अभी, ये देखिए आपके पास है K Q Q divided by क्या हो जाएगा अभी, एल एल एल, ये आपके पास है थ्री एल हो गया, ठीक है। और इसकी, इसकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी अभी, K Q minus Q divided by क्या हो जाएगा अभी, एल हो गया, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं अभी, इसको लिखते हैं अपन बराबर, ये हो जाएगा, इस पे से इसको माइनस कर देंगे तो ये बन जाएगा आपके पास में, ध्यान से देखना, देखो के क्यू क्यू अपॉन क्या देगा एल, वन बाई थ्री में से वन को माइनस कर देंगे तो कितना देगा आपके पास में टू बाई थ्री, तो इसको अपन बोलेंगे टू बाई थ्री आ गया अभी, ठीक है ना, माइनस का आ गया। अब ये बोला जा रहा है वर्क डन, तो वर्क डन आपको निकालना है, तो वर्क डन बराबर क्या होता है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कर देंगे अपन, तो वर्क डन बराबर क्या होता है अभी, change in potential energy delta U बराबर क्या होता है, you final minus क्या देगा आपके पास में, you initial हो जाएगा, ठीक है। तो बराबर कर देंगे तो इसमें से अपन इसको माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा अभी, माइनस का टू के क्यू क्यू अपॉन क्या हो जाएगा, थ्री एल हो जाएगा। तो माइनस का टू, इसके बाद है Q Q upon three L, और के को अपन लिख सकते हैं one upon four pi epsilon naught हो गया अभी, ठीक है। तो इसको अपन लिख सकते हैं टू बाई फोर, ये टू आ गया, तो थ्री इंटू टू कितना देगा, सिक्स हो जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे माइनस का Q Q upon six pi epsilon naught into L, ठीक है ना। तो क्या बन जाएगा अभी, Q Q upon six pi epsilon naught into L, ये फोर्थ हो गया अभी, फोर्थ। अब यहाँ पे जो से क्वेश्चन है उसके अंदर आपको स्पष्ट नहीं बोला जा रहा है कि किसका वर्क डन आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। तो वर्क डन बाई अगर इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स का वर्क डन निकालना है तो वो work done by external force का अपोजिट होता है। मैग्नीट्यूड से आपको चेक करना है और फोर्थ ऑप्शन आपको यहाँ पे करेक्ट कर देना है अभी। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन। ये कह रहा है कि ये 15 microfarad capacitor is connected in series with a 10 microfarad capacitor, तो ठीक है, व्हेन बात सुनो अभी, सॉरी 5 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर है वो सीरीज में जोड़ा है अपने किसके साथ में, 10 के साथ में, तो ये तो 5 का हो गया और ये हो जाएगा आपके पास में 10 का, ठीक है ना, 5 का और 10 का हो गया अभी।
तो when 300 volt potential difference applied across the combination the energy stored in the capacitors capacitors is, तो ये आपको बोला जा रहा है 300 वोल्ट, ये आपने लगा दिया अभी। सबसे पहले इसका सी निकाल दो, तो सी बराबर क्या हो जाएगा अभी, ये तो सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया, तो सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर आपके पास हो जाएगा फाइव इंटू कितना हो जाएगा टेन अपॉन फाइव प्लस क्या देगा आपके पास टेन, तो फिफ्टी अपॉन क्या देगा फिफ्टीन हो जाएगा। तो फाइव से डिवाइड कर देंगे, मतलब फाइव से कैंसिल आउट कर देंगे, तो कितना देगा आपके पास टेन बाई थ्री आ गया अभी, ठीक है ना, टेन बाई थ्री माइक्रोफेरेड। तो यू बराबर क्या होता है half C V square, half C कितना देगा आपके पास टेन बाई थ्री माइक्रोफेरेड, यानी ten to the power minus का सिक्स इंटू वी स्क्वायर, तो वी स्क्वायर कितना देगा अभी nine into ten to the power four हो जाएगा अभी, ठीक है। इसके बाद में दोनों से टेन बाई टू कितना देगा फाइव, नाइन बाई थ्री कितना देगा थ्री, तो फाइव इंटू थ्री कितना देगा अभी फिफ्टीन, ठीक है ना, into ten to the power minus का टू आ गया अभी, ठीक है ना, ये बात होगी भी। तो इसको अपन बोलेंगे पॉइंट वन फाइव जूल आ जाएगा ये, तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। ये होगा क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी। ओके, नेक्स्ट अपन देखते हैं। वायर है उसको आपने क्या कर दिया अभी स्ट्रेस कर दिया, make it zero point five, zero point one percent longer resistance. तो अपन जानते हैं आर बराबर क्या होता है आपके पास रो एल अपॉन ए, खींचा है तो ए एल बराबर क्या हो जाएगा कांस्टेंट, तो अपन लिख देंगे R is directly proportional to L upon A, directly proportional to L का एल, और ए को अपन क्या बोलेंगे भाई वन बाई एल लिख देंगे, तो R directly proportional to L square हो जाएगा। तो डेल्टा आर परसेंटेज बराबर कितना हो जाएगा अभी two into delta L percentage हो जाएगा। तो टू डेल्टा एल कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट टू परसेंट हो जाएगा अभी, जीरो पॉइंट टू परसेंट। तो ध्यान से देखना, देखो रेजिस्टेंस है वो आपका जीरो पॉइंट टू परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट अपन आगे देखते हैं, आगे बढ़ो भाई। ये कह रहा है कि galvanometer resistance G can measure one ampere current. If a shunt S is used to convert it into an ammeter to measure 10 ampere current, the ratio of G by S. भाई ये तो आपके पास है गैल्वेनोमीटर है, अब इसके अंदर से तो कितनी करंट पास करनी है अभी एक एम्पियर, वन एम्पियर करंट। अब आपने एक शंट लगा दिया, ये शंट लगा दिया, अब इसमें से आप 10 एम्पियर की करंट पास करवा सकते हो, तो वन तो इसमें जाएगी, तो इसमें कितनी हो जाएगी नाइन एम्पियर की करंट हो जाएगी। तो दोनों पे वोल्टेज आपको बराबर करना है, तो वी जी बराबर क्या हो जाएगा आपके पास वी एस, तो इसका कितना देगा अभी I R, तो आई कितना देगा वन इंटू जी बराबर, इसमें आई कितना देगा नाइन इंटू ये आपके पास एस हो गया, तो यहाँ से आपको जी अपॉन एस पूछा जा रहा है, तो नाइन रेशियो वन हो जाएगा अभी, नाइन रेशियो वन, यानी सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। यह कह रहा है कि horizontal overhead power line is at a height of 4 metre from the ground and carries a current of 100 ampere from east to west, ठीक है ना। The magnetic field directly below ground is, ठीक है ना। तो बात सुनो भाई, ये कह रहा है कि ग्राउंड पे आपको मतलब मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो बी बराबर कितना होता है अभी, इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है, तो म्यू नॉट आई अपॉन कितना देगा, टू पाई डी हो गया। तो म्यू नॉट कितना देगा, four pi into ten to the power minus का सेवन, आई कितना देगा अभी, हंड्रेड एम्पियर, ठीक है, अपॉन टू पाई, और डी कितना देगा अभी, फोर मीटर हो जाएगा, तो फोर मीटर हो गया ना, तो ये टू टाइम्स कट गया, ये आपके पास टू आ गया, और इसके बाद में इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी, इसको अपन बोल सकते हैं हंड्रेड बाई टू कितना देगा, फिफ्टी, तो five into ten to the power minus का सिक्स टेस्ला, ये तो आपका आंसर आ गया। अब सुनो ध्यान से देखना, देखो करंट है वो जा रही ईस्ट से वेस्ट की तरफ, ठीक है, और, अ, ग्राउंड पे आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो ईस्ट से वेस्ट आपको क्या करना है अभी, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाना है, तो ईस्ट से वेस्ट की तरफ करंट इस प्रकार से ईस्ट से वेस्ट की तरफ आप कर दो, और नीचे की तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किधर, किधर की तरफ हो जाएगा अभी, साउथ की तरफ हो जाएगा, किधर की तरफ हो जाएगा, साउथ की तरफ। ऐसे देख लेंगे अपन, एन ई एस डब्ल्यू। तो ईस्ट से वेस्ट की तरफ करंट जा रही है, ये करंट जा रही है, तो इसके नीचे देखना है, तो ये करंट होगी और इसके नीचे मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा, साउथ की तरफ आ जाएगा, तो बी आ जाएगा आपका साउथ की तरफ, ठीक है ना। तो साउथ वार्ड्स सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा सीधा सीधा। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट देखो ध्यान से क्या कर रहा है। Two particles X and Y having equal charges after being accelerated through the same potential difference enter a region of uniform magnetic field and describe circular paths of radius R1 and R2 respectively. The ratio mass of X to that Y. अपन जानते हैं कि R बराबर कितना होता है अभी, P upon QB। तो P को अपन क्या लिख सकते हैं अभी, root of two M Q V upon क्या देगा आपके पास है, QB हो जाएगा अभी। अब R is directly proportional to, सबसे पहली बात है कि टू तो कांस्टेंट हो गया, चार्ज है दोनों का बराबर है, वी भी बराबर है, बी भी बराबर है, तो R is directly proportional to क्या देगा आपके पास, रूट ऑफ एम हो जाएगा, ठीक है ना। तो मास का रेशियो पूछा जा रहा है, तो m is directly proportional to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, तो ratio of mass of X, तो M X upon M Y बराबर क्या हो जाएगा अभी, इनकी जो रेडियस है वो क्या हो जाएगी, आर वन are to, तो R one upon R two का ये आपके पास होल स्क्वायर हो जाएगा अभी। थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। चलिए इसके बाद नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं।
देखो ध्यान से क्या कह रहा है, two identical magnetic dipoles of magnetic moment 1 ampere into metre square each placed at separation 0.2 metre with their axis perpendicular to each other, ठीक है ना। Resultant magnetic field at a point midway between the dipoles each. सुनो भाई ध्यान से देखना, देखो एक को तो आपने यूं रख रखा है, ये एम हो गया, एक को आपने इस प्रकार से यूं रख रखा है, ये भी आपके पास एम हो गया, और दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितने देगी 2 मीटर, तो ये डिस्टेंस भी कितने देगी आपके पास 1 हो गई, और ये वाली जो डिस्टेंस है ये भी कितने देगी आपके पास में 1 हो गई भी, ठीक है। अब इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड तो आ जाएगा इधर की तरफ, इसको अपन बोल देंगे बी वन हो गया, और इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा इधर की तरफ, इसको अपन बोल देंगे बी टू बोल देंगे। सबसे पहले बताओ बी वन इक्वेटर पे, इक्वेटर क्या क्या होता है अभी mu naught upon four pi, इसके बाद में एम अपॉन क्या होता है आर क्यूब होता है। तो mu naught upon four pi कितना देगा अभी ten to the power minus का सेवन इंटू एम कितना देगा अभी वन हो गया, और आर कितना देगा वन, तो वन का क्यूब कितना देगा अभी वन ही हो जाएगा, तो इसको अपन बोलेंगे ten to the power minus का सेवन आ गया अभी। और बी टू बराबर कितना देगा अभी mu naught upon four pi, ये होता है two M upon R cube हो जाएगा, तो इसको सोल्व करने पर आ जाएगा two into ten to the power minus का सेवन आ गया। और अगर आपको नेट बी निकालना है तो बी बराबर हो जाएगा B one square plus B two square का रूट हो जाएगा भाई। ओके, तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो टू का स्क्वायर फोर प्लस वन फाइव, ये हो जाएगा आपके पास रूट फाइव हो जाएगा, तो root five into ten to the power minus का सेवन टेस्ला। सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 35 आपका कंप्लीट हो चुका है, और क्वेश्चन नंबर 35 कंप्लीट होने के साथ में आपका जो सेक्शन ए है वो कंप्लीट हो चुका है। पहले 35 क्वेश्चन आपको करने कंपलसरी है, ठीक है, और बाद की जो 15 क्वेश्चन है उनमें से कोई भी आप अपनी चॉइस के हिसाब से 5 क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो अगले क्वेश्चन से अपन देखते हैं। देखो ध्यान से क्या कह रहा है question number 36, the magnetic flux linked with a coil in webers is given by, ये दे रखा है magnitude of induced EMF T बराबर दो फे। अपन जानते हैं ई बराबर कितना होता है अभी D phi upon D T होता है, होता है ना। तो कितना हो जाएगा अभी सिक्स टी प्लस क्या देगा फोर, टी बराबर टू फुट कर दो तो six into two twelve plus four कितना हो जाएगा सिक्सटीन। फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। आगे बढ़ते हैं। यह करें कि एन अल्टरनेटिंग वोल्टेज ई बराबर two hundred sine hundred T is applied to a series combination of R equals to 30 ohm and an in inductor of 400 millihenry. The power factor of the circuit is, power factor क्या होता है भाई cos theta, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आर बाई जेड होता है, तो आर तो कितना हो जाएगा अभी, आर बराबर तो हो जाएगा आपके पास में थर्टी, और जेड बराबर क्या होता है अभी, R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर का रूट हो जाएगा। तो आर तो कितना देगा अभी थर्टी, थर्टी का स्क्वायर कितना देगा नाइन हंड्रेड हो गया, प्लस अब एक्स एल, सी तो है नहीं तो एक्स एल की बात करते हैं, तो चलो अपन यहाँ पे एक्स एल निकाल लेते हैं, एक्स एल। तो एक्स एल बराबर कितना देगा ओमेगा एल, ओमेगा कितना देगा हंड्रेड इंटू एल कितना देगा अभी एल, एल हो जाएगा फोर हंड्रेड मिली हेनरी, तो four hundred into ten to the power minus का three, three one two three, तो ये कितना देगा अभी आपके पास है चालीस हो गया, तो कितना देगा सिक्सटीन हंड्रेड, तो इसका रूट कर देंगे तो ये कितना देगा आपके पास है फिफ्टी आ जाएगा, तो फिफ्टी, तो थ्री बाई फाइव कितना देगा जीरो पॉइंट सिक्स। कितना आसान क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है अभी। ओके, चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट। ये कह रहा है कि lambda E, lambda P and lambda L for the de Broglie wavelengths of electron, proton and alpha particle, ठीक है ना, if all are accelerated by same potential. Potential अगर सेम देर का है तो लेमडा बराबर कितना हो जाएगा अभी, इसको अपन बोल देंगे लेमडा बराबर होता है एच अपॉन एम वी यानी पी, और पी बराबर कितना होता है रूट टू एम क्यू इंटू क्या हो जाएगा आपके पास में वी हो जाएगा अभी। पोटेंशियल सेम देर का है, ये टू हो गया, एच कांस्टेंट हो गया, तो lambda inversely proportional to root of M into Q का रूट आ जाएगा अभी। अब सुनो ध्यान से देखना, देखो लेमडा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और अल्फा की बात करते हैं अभी, अल्फा। तो इलेक्ट्रॉन के लिए क्या बन जाएगा अभी वन अपॉन इलेक्ट्रॉन का मास कितना देगा अभी एम ई इंटू चार्ज कितना देगा आपके पास ई। इसके बाद में प्रोटॉन के लिए अपन बात करते हैं, प्रोटॉन का मास कितना देगा अभी एम और चार्ज कितना देगा अभी ई हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में रेशियो अल्फा के लिए बात करते हैं तो अल्फा का मास कितना देगा अभी फोर एम और चार्ज कितना देगा आपके पास में टू ई हो जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन का मास बहुत छोटा होता है, तो इस स्थिति में लेमडा ई तो क्या देगा अभी सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या आ रहा है अभी यार आपके पास में फोर इंटू टू कितना आ रहा है एट आ रहा है, तो बाई एट आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा सबसे छोटा हो जाएगा। इसके बाद में क्या हो जाएगा आपके पास में लेमडा प्रोटॉन और सबसे छोटा कौन हो जाएगा लेमडा अल्फा हो जाएगा, तो ई पी अल्फा सबसे बड़ा ई, फिर प्रोटॉन, फिर उसके बाद सबसे छोटा कौन हो जाएगा अल्फा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर अपन। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या कर रहा है ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि a photoelectric surface is illuminated successively by monochromatic light of wavelength lambda and lambda by 2. If the maximum kinetic energy of the emitted photoelectrons in the second case is 3 times that in the first case. तो बात सुनो भाई, ये कह रहा है कि maximum kinetic energy of the emitted photoelectrons in the second case यानी K2 बराबर क्या देगा आपके पास 3 टाइम्स ऑफ K1। अपन जानते हैं K बराबर क्या होता है अभी, काइनेटिक एनर्जी बराबर ये होता है E माइनस फाइव नोट होता है, ठीक है ना। तो E बराबर कितना हो जाएगा, E बराबर एच सी अपॉन बाद का लेमडा कितना हो जाएगा, lambda by two, lambda by two minus phi. आपको क्या पूछा जा रहा है भाई यहाँ पे, वर्क, वर्क फंक्शन पूछा जा रहा है, वर्क फंक्शन, तो इसको अपन बोलेंगे फाइव नोट बराबर 3 टाइम्स ऑफ के वन कितना देगा, H C upon lambda minus क्या देगा आपके पास है, फाइव नोट हो जाएगा। चलो इसको अपन लिख सकते हैं two H C upon lambda minus क्या देगा आपके पास है, फाइव नोट बराबर, इसको अपन बोलेंगे three H C by lambda minus कितना देगा आपके पास है, थ्री फाइव नोट हो जाएगा, ठीक है। इसको अपन इधर की तरफ ले जाएंगे तो three phi naught minus phi naught बराबर कितना हो जाएगा, टू फाइव नोट, तो टू फाइव नोट बराबर three H C by lambda minus two H C by lambda बराबर कितना होता है, एच सी बाई लेमडा, तो फाइव नोट बराबर कितना देगा, एच सी अपॉन क्या देगा आपके पास है, टू लेमडा, तो H C upon two lambda fourth option आपका यहाँ पे करेक्ट जा रहा है। चलिए बच्चों इसके बाद अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 पे पहुंच चुके हैं अपन। क्या कह रहा है देखो ध्यान से, ये कह रहा है कि radon decays into polonium. Radon अब वो किस में जा रहा है, अभी पोलोनियम में जा रहा है। By emitting an alpha particle with half life कितना देगा, 4 days. A sample contains atoms 6.4 into ten to the power 10 atoms of radon. तो ये देगा आपके पास है 6.4 into ten to the power, ये आपके पास है 10, ठीक है ना। After 12 days the number of atoms radon left in the sample. भाई 4 दिन तो इसकी हाफ लाइफ है और 12 दिन हो चुके हैं, मतलब 3 हाफ लाइफ हो गई, तो एक हाफ लाइफ बाद में 2, 2 के बाद में बाई 2, 3 के बाद में बाई 2, तो कितना देगा अभी 8 आ जाएगा ना, 2 2 2 4 8 आ गया, तो इसको अपन बोलेंगे 6.4, मतलब ये बन जाएगा 6.4 divided by 8 into ten to the power 10 आ गया, ठीक है ना। तो 0.8 आ गया, तो 0.8 मतलब 8 into ten to the power, मतलब ये 0.8 into ten to the power 10 आ जाएगा अभी। समझ गया, समझ आ गई बात है। तो रेडॉन के इतने जो एटम्स है वो इसके अंदर बचेंगे भी। इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन, क्या करें, in the given figure a diode D is connected to an external resistance R बराबर कितना देगा, 100 ओम, ये आपका 100 हो गया।
and an EMF of 3.5 volt, ठीक है ना। The barrier potential developed across the diode is 0.5, ये 0.5 हो गया। The current in the circuit will be, तो आई बराबर कितना होता है delta V upon delta R, तो वी कितना देगा 3.5 माइनस कितना देगा 0.5 अपॉन कितना देगा 100, तो कितना देगा आपके पास 30 मिली एम्पियर आ जाएगा अभी, ठीक है ना। बस चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। फिर नेक्स्ट क्या कह रहे हैं देखो ध्यान से, ये कह रहा है the input signal given to a CE configuration amplifier having voltage gain 150, VI बराबर ये हो गया, तो आपको आउटपुट सिग्नल पूछा जा रहा है। तो बात सुनो भाई, एडवांटेज ऑफ वोल्टेज बराबर क्या होता है, V output upon V input होता है, ठीक है ना। तो माइनस का साइन भी लगा सकते हो इसके आगे आप, ठीक है ना। मतलब ये तो हो गया ना भाई, एडवांटेज ऑफ वोल्टेज बराबर क्या होता है, V output upon V input बराबर कितना देगा 150। तो ये 150 माइनस का होता है क्योंकि इसके लिए जो एडवांटेज ऑफ वोल्टेज होता है माइनस होता है। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं we output बराबर माइनस का 150 इंटू क्या हो जाएगा आपके पास वी इनपुट हो जाएगा। तो माइनस का 150 इंटू we input की बात करते हैं, तो वी इनपुट कितना देगा अभी 2, इसको अपन बोलेंगे कॉस, इसके बाद में 15 टी प्लस क्या देगा आपके पास में पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे कितना देगा माइनस का 300, इसके बाद में कॉस, इसके बाद में 15 टी और प्लस क्या देगा आपके पास में फाइव बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। अब माइनस का साइन हटाएंगे तो प्लस में अपन क्या कर देंगे पाई ऐड कर देंगे, तो बराबर कितना देगा आपके पास है 300, इसके बाद है कॉस 15 टी प्लस क्या देगा पाई बाई थ्री प्लस क्या देगा आपके पास है pi, pi plus pi by three कितना देगा फोर पाई बाई थ्री हो जाएगा। तो 300 कॉस 15 टी प्लस क्या देगा आपके पास है फोर पाई बाई थ्री, तो यही आपका सही जा रहा है अभी, थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या करें, in the combination of the following gates the output Y can be written in terms of input A and B. चलो देखते हैं, सुनो भाई, ये आपके पास यहाँ पे ए है तो यहाँ पर भी क्या आएगा ए, यहाँ पर जो ए है वो यहाँ पर क्या आएगा ए बार, तो ये इसको क्या बना देगा भाई ए, और ये क्या सॉरी ये ए सॉरी ये बी बार आएगा भाई, ए डॉट क्या हो जाएगा आपके पास है बी बार। इसके बाद ये जो बी है ये डायरेक्टली बी आ गया, और ये क्या बना देगा ध्यान से देखना, देखो इसको बना देगा ये बी, ये बना देगा इसको ए बार बना देगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा ध्यान से देखना, देखो ए बार डॉट क्या देगा आपके पास है बी, इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी वाई बराबर, तो ये तो प्लस लगाता है तो ए डॉट बी बार और प्लस क्या देगा आपके पास ए बार डॉट बी आ गया अभी, तो A dot B bar A bar dot B, second option आपका करेक्ट आ गया, ठीक है अभी। चलिए इसके बाद में इसको अपन आगे बढ़ाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है अभी, the ratio of the intensities of two waves is nine ratio one, they are producing interference, the ratio maximum and minimum intensities will be. तो ध्यान से देखना, देखो I one upon I two बराबर कितना देगा आपके पास नाइन अपॉन वन बराबर हो जाएगा A one upon A two का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपके पास A one upon A two बराबर कितना देगा थ्री रेशियो वन आ जाएगा, ठीक है ना। तो मैक्सिमम इंटेंसिटी, तो I maximum upon I minimum बराबर क्या हो जाएगा A maximum upon A minimum इसका होल स्क्वायर। ए मैक्सिमम होता है A one plus A two और ये होता है A one minus A two, इसका अपन क्या कर देंगे होल स्क्वायर कर देंगे। तो three plus one upon three minus one का होल स्क्वायर, फोर का स्क्वायर कितना देगा सिक्सटीन, टू का स्क्वायर कितना देगा फोर, तो आंसर आ जाएगा four ratio one. Third option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा। अभी सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या करे। Transverse wave is describing by the equation y equals to y naught sine two, ये दे रखा है maximum particle velocity is four times the wave velocity, तो velocity of particles equals to four times of wave velocity, ठीक है ना। तो पार्टिकल वेलोसिटी क्या होता है अभी, ये होता है A omega equals to four times of, ये क्या होता है आपके पास में वेव वेलोसिटी एफ लेमडा। तो ए तो कितना देगा why not into omega कितना देगा आपके पास में टू पाई इंटू क्या देगा आपके पास एफ बराबर फोर एफ इंटू ये आपके पास लेमडा आ गया अभी। इसके बाद में ध्यान से देखना, देखो एफ से अपन क्या करेंगे, एफ को कैंसिल आउट कर देंगे, टू से अपन फोर को काट देंगे टू टाइम्स, तो ये बन जाएगा आपके पास पाई why not बराबर टू लेमडा आ जाएगा। तो लेमडा बराबर कितना हो जाएगा आपके पास pi y naught upon two हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन डायरेक्टली आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट अपन अगला क्वेश्चन निकालते हैं। Two particles move right angle to each other, their de Broglie wavelengths are lambda one lambda two respectively. The particle suffer perfectly inelastic collision, the de Broglie wavelength lambda of the final particle, ठीक है ना। अब सुनो भाई, ऐसा है कि एक तो ये पार्टिकल है, इसका मोमेंटम इधर की तरफ P1 है, एक ये आपके पास में पार्टिकल, इसका मोमेंटम इधर की तरफ P2 है। कोलिजन के बाद में दोनों चिपक जाएंगे, तो इसके पास इधर की तरफ मोमेंटम आ जाएगा P1 और इसके पास इधर की तरफ मोमेंटम आ जाएगा P2 आ जाएगा। तो P है, P square बराबर क्या हो जाएगा आपके पास P1 square plus क्या हो जाएगा P2 square हो जाएगा। अब अपन जानते हैं कि भी P बराबर कितना होता है अभी, इसको अपन बोल सकते हैं H C upon lambda, sorry H C नहीं H upon lambda.
P बराबर क्या होता है आपके पास, एच अपॉन लेमडा होता है। तो इसको अपन बोलेंगे H square upon lambda square बराबर H square upon lambda one square plus H square upon क्या हो जाएगा आपके पास lambda two square. H square H square H square को काट देंगे तो वन बाई लेमडा स्क्वायर बराबर one by lambda one square plus क्या हो जाएगा आपके पास one by lambda two square. Fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है ना। चलिए इसके बाद नेक्स्ट अपन आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या कर रहा है। यह कह रहा है कि the fundamental frequencies of a closed organ pipe of length 20 centimetre is equal to the second overtone of an organ pipe open at both the ends, the length of organ pipe open at both ends. सबसे पहले बोला जा रहा है fundamental frequency of closed organ pipe. तो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, वही वी बाई फोर एल, तो V by four L, L कितना दे रखा है अभी आपको 20 दे रखा है, ठीक है ना, equal to the second overtone. अब सेकंड ओवरटोन किसका होता है अभी, मतलब ओपन ऑर्गन पाइप का, ओपन ऑर्गन पाइप की जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है वी बाई टू एल, तो फर्स्ट ओवरटोन क्या बन जाएगा टू वी बाई टू एल, और सेकंड ओवरटोन क्या बन जाएगा अभी थ्री वी बाई टू एल बन जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे थ्री वी बाई टू, ये आपके पास एल आ गया अभी। वी से अपन यहाँ पे वी को कैंसिल आउट कर देंगे, इसके बाद ना टू से अपन इसको कैंसिल आउट कर देंगे टेन टाइम्स, तो एल बराबर कितना देगा अभी, ये आपके पास हो जाएगा वन ट्वेंटी आ गया ना, चालीस इंटू तीन कितना हो जाएगा एक सौ बीस। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ओके। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48 पर चलते हैं भाई अपन। ये कह रहा है कि if the refractive indices of a prism of red, yellow and violet colours be ये respectively then the dispersive power, तो ओमेगा का फॉर्मूला होता है म्यू वी माइनस क्या होता है mu R upon mu Y minus one हो जाएगा। तो सबसे पहले ये तो क्या हो जाएगा आपके पास है रेड, ये क्या हो जाएगा येलो, ये क्या हो जाएगा वॉयलेट हो जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे 1.65 माइनस 1.61 अपॉन 1.63 माइनस क्या हो जाएगा 1। तो ये आ गया ना, ये आ गया, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अभी। चलो फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहे हैं दोनों से, wavelengths of the light used in an optical instrument lambda one ये लेमडा टू ये, ratio of respective resolving power. तो ध्यान से देखना, देखो रिजोल्विंग पावर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है लेमडा होता है, तो आर पी वन अपॉन क्या देगा आपके पास R P two equal to क्या देगा lambda two upon lambda one. तो लेमडा टू कितना देगा फाइव थाउजेंड अपॉन कितना देगा फोर थाउजेंड, तो ये देगा आपके पास five by four, five by four यानी फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा बच्चों। आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 क्या करें, a single slit of width 0.2 mm is illuminated with light of wavelength 500 nanometer. The observing screen is placed 80 centimeter in front of the screen. The width of the central bright fringe will be.
तो ध्यान से देखना, देखो विड्थ आपको पूछी जा रही है, तो ये होता है two lambda by A into capital D होता है। अभी ये फॉर्मूला मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, डेरिवेशन यहाँ पे नहीं कर सकता अभी। लेमडा कितना देर का अभी 500 नैनोमीटर, तो 5 into ten to the power minus का सेवन। और कैपिटल डी कितना देर का अभी, ये कैपिटल डी आपको बोला जा रहा है 80 सेंटीमीटर, तो 80 सेंटीमीटर मतलब पॉइंट एट आ गया, ठीक है ना। अपॉन ए, ए कितना हो जाएगा अभी zero point two M M मतलब ten to the power minus का थ्री आ गया अभी। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी टू, ये बन जाएगा ध्यान से देखना टेन टाइम्स, तो ये एट आ गया, एट इंटू फोर कितना हो जाएगा अभी चालीस into ten to the power minus का फोर आ गया, ठीक है ना। तो इसको अपन क्या बोलेंगे four into ten to the power minus का थ्री, तो फोर एम एम आ जाएगा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है बच्चों। तो चलो ये आपका कुल मिलाकर के फिफ्टी क्वेश्चंस का आपका पेपर था दंगल फाइव के नाम से, ठीक है। तो निश्चित रूप से आप सब लोगों ने पेपर बहुत अच्छे से किया होगा, ठीक है। तो बच्चों लास्ट टाइम में आपका जो कॉन्फिडेंस है वो मैटर करता है। अगर आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ में पेपर देने जाएंगे, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट आपका पेपर अच्छा ही होगा अभी। और नेगेटिव एनर्जी के साथ में जाएंगे तो निश्चित रूप से उसकी वजह से कम से कम आपके चार पांच क्वेश्चन है वो गलत हो जाएंगे। तो एनर्जी आपको पॉजिटिव रखनी है, आपको बिल्कुल एकदम अच्छी तरीके से मोटिवेटेड रहना है, ठीक है ना। ये सोच करके जाना है कि हर क्वेश्चन आपको आ रहा है, ठीक है। और निश्चित रूप से जो पेपर है वो देने के लिए जाते हैं तो हर स्टूडेंट के दिमाग में एक बार ये आता है कि यार मेरे को कुछ नहीं आ रहा, ये सबकी सिचुएशन होती है। तो आपको उससे ओवरकम करना है, ठीक है, उससे आपको सिचुएशन से बाहर आना है भाई, ठीक है। तो बिल्कुल thank you very much, all the best, मिलते हैं फिर कभी, और बहुत अच्छे से आप पेपर करते रहे, और सभी को NEET के लिए मेरी तरफ से best of luck, thank you.
Hello everyone, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो CLC की जो मेजर Test Series है दंगल, उसमें आपका स्वागत है। आज हम दंगल 5 का सॉल्यूशन करें तो देखना जरा कि टोटल जो है वो अपने पास सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, the gas evolved at the anode when K2SO4 is electrolyzed between, between platinum electrodes. कहने का मतलब है प्लेटिनम इलेक्ट्रोड के साथ K2SO4 aqueous को आपने क्या करवा दिया, इलेक्ट्रोलाइट, अ, इलेक्ट्रोलाइसिस का करवा दिया। तो हमारे पास बेसिकली यहां पर क्या बनेगा, K plus और इधर क्या होगा, सल्फेट, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास जो है वो वाटर भी है, H2O। अब H2O जो है वो बहुत ही वीक इलेक्ट्रोलाइट है। सल्फेट और वाटर को अगर हम कंपेयर करें, देखो सल्फेट को तो जो है वो कहाँ जाना है, कैथोड, अ, एनोड पर जाना है, इसको तो जाना है एनोड पर, और अगर हम बात करें जो केटायन है, सल्फेट को जाना चाहिए कहाँ, एनोड पर, एनायन एनोड पर, और केटायन जो जाएगा वो कहाँ जाएगा, कैथोड पर जाएगा, ऐसा होना चाहिए। लेकिन पोटेशियम तो कैथोड पर जाता नहीं है, एस ब्लॉक का कभी भी डिपोजिशन नहीं होता है। और सल्फेट और एच टू ओ में अगर हम कंपेयर करें तो भैया वाटर जो है ना वो पहले क्या, सल्फेट को अगर आपको डिपॉजिट करवाना है तो ओवर वोल्टेज की जरूरत पड़ेगी, तो वाटर जो है वो कहाँ जाएगा, बेसिकली वाटर का कैथोड पर जो है वो क्या होगा, रिडक्शन होगा, और वाटर का ही एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन। और वाटर का जब ऑक्सीडेशन होता है तो भैया जी आपको पता है आपको क्या मिलता है भैया, ऑक्सीजन गैस मिलती है, और वाटर का रिडक्शन होता है तो हाइड्रोजन गैस मिलती है। तो आंसर होगा कौन सा, ओ टू। तो भैया ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर वन। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन देखें तो भैया देखो जरा, अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अगेन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है, which of the following statement is correct. तो cathode is positive terminal in an electrolytic cell. तो भैया इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जो होता है, अगर हम बात करें तो भैया वहां पर जो है वो एनोड जो है वो कैसा होता है, एनोड पॉजिटिव होता है, और कैथोड जो है वो कैसा होता है जी, नेगेटिव होता है, कैथोड नेगेटिव होता है, ठीक है ना। जबकि गैल्वेनिक सेल की बात करें तो वहां पर एनोड नेगेटिव होता है, कैथोड कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट गलत है। Cathode is negative terminal in a galvanic cell, तो भैया ये मैंने अभी आपको बताया है कि गैल्वेनिक सेल में कैथोड पॉजिटिव होता है, तो ये भी गलत है। Reduction occurs at cathode in either of cell. भैया देखो कि दुनिया का कोई भी सेल हो, चाहे गैल्वेनिक हो चाहे इलेक्ट्रोलाइटिक हो, कोई भी सेल हो, किसी भी सेल में आपको एक चीज ध्यान में रखना है, एनोड चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, इस पर हमेशा क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। और कैथोड की अगर मैं बात करूं तो भैया जी कैथोड जो है इस पर कैसा होगा, क्या होगा, रिडक्शन होगा। कोई भी सेल हो, चाहे इलेक्ट्रोलाइटिक हो चाहे गैल्वेनिक हो, तो reduction occurs at cathode in either of cell. बिल्कुल भैया ये चीज सही है, ऑक्सीडेशन वाली बात तो सरासर गलत है। तो ये हो गया भैया क्वेश्चन नंबर अपने पास 52। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो भैया देखो 53 आपको क्या बोल रहा है कि the activation energy of reaction is zero, the rate constant of this reaction. मतलब ये है कि भैया एक्टिवेशन एनर्जी, काइनेटिक्स का क्वेश्चन है, आपको बोल रहा है के is equal to हमारे पास क्या होता है, ए ई की power minus E A upon R T. E A zero कर दिया तो कहने का मतलब K is equal to A, E की पावर कितनी हो जाएगी जी, जीरो हो जाएगी, और इसकी वैल्यू वन होती है, यानी के is equal to क्या आ जाएगा, ए, और के की वैल्यू आरएनएस कांस्टेंट के इक्वल हो जाएगी अगर एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो अब आपको बोल रहा है कि के पर क्या फर्क पड़ेगा increase with increase of temperature. भैया टेम्परेचर से तो इंडिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट हो गया ना, मतलब कहने का मतलब टेम्परेचर वाली टर्म तो खत्म ही हो गई, तो बेसिकली टेम्परेचर पर ये डिपेंड ही नहीं करेगा। और तो आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा भैया, it nearly independent of temperature, लगभग टेम्परेचर पर क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट हो जाएगा, डिपेंड ही नहीं करेगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, which of the following is not applicable to the phenomenon of adsorption.
आपको पता होना चाहिए एड्जॉर्प्शन जो है वो एक कैसा होता है, ऊष्माक्षेपी प्रक्रम होता है, यानी कि एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। ठीक है भैया, यानी डेल्टा एच जो इसका आएगा वो नेगेटिव होगा, जीरो से क्या होगा, कम होगा। फिर अगर हम बात करें तो एड्जॉर्प्शन जो है वो कैसा होता है, स्पॉन्टेनियस होता है, यानी कि इसके लिए डेल्टा जी की बात करें तो वो भी कैसा होता है, नेगेटिव होता है, जीरो से कम होता है। एड्जॉर्प्शन में हमेशा एंट्रोपी क्या होती है भैया, डिक्रीज होती है, क्योंकि हमारे पास कंडीशन ऐसी होती है कि पहले ये सरफेस है, आसपास जो भी गैस के मॉलिक्यूल है वो रैंडमली इधर उधर मूव कर रहे होते हैं, और आफ्टर एड्जॉर्प्शन हमारे पास क्या होगा, जितने भी गैस के मॉलिक्यूल होंगे वो सारे के सारे जो है वो एकदम सरफेस पर आके अरेंज हो जाएंगे, तो एंट्रोपी डिक्रीज होती है, यानी डेल्टा एस भी जो है वो इसके लिए कैसा होता है, नेगेटिव होता है। तो डेल्टा एच कभी जो है वो जीरो से ज्यादा नहीं हो सकता, ये वाला जो है वो एड्जॉर्प्शन के लिए गलत है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ चलें तो अगला क्वेश्चन जो है वो आपको क्या बोल रहा है, 55, ये बोल रहा है कि which of the following interface can not be obtained, किसमें इंटरफेस नहीं आपको मिलेगा। तो भैया देखो जो गैसेस होती है ना उनके बीच में कोई भी इंटरफेस नहीं होता है, तो गैस और गैस के बीच में कभी भी इंटरफेस देखने को नहीं मिलेगा आपको। सॉलिड लिक्विड में हो सकती है, सॉलिड सॉलिड में या लिक्विड लिक्विड में भी इंटरफेस हो सकती है, जब दोनों लिक्विड की डेंसिटीज क्या हो, अलग-अलग हो तब। नेक्स्ट अपन बात करें तो भैया अपने पास है कि match the type of the colloidal system given in the column first. भैया देखो कि आपको जो है बेसिकली ये बोल रहा है कोलोइडल सिस्टम मैच करना है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन, पूरा पेपर जो है वो एनसीईआरटी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। तो सॉलिड इन लिक्विड के सिस्टम को जो है भैया क्या बताया गया है, सॉल बताया गया, तो ये तो होता है सॉल। फिर अगर हम बात करें तो लिक्विड इन सॉलिड, तो भैया लिक्विड इन सॉलिड का जो सिस्टम है वो जेल होता है, जैसे हेयर जेल है जो जेलीज होती है बिल्कुल वो। फिर अगर हम बात करें भैया लिक्विड इन लिक्विड, तो ये होता है भैया इमल्सन, हिंदी में इसको बोलते हैं पायस, लिक्विड इन लिक्विड, जैसे वाटर इन ऑयल और ऑयल इन वाटर हो गया। गैस इन लिक्विड, तो ये जो है वो अपने पास क्या होता है, फॉर्म होता है, जैसे सोप को जब भी साबुन को आप पानी में मिलाओगे तो इसी तरीके का अपने पास बेसिकली बनेगा। तो ये हो गया भैया अपने पास अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट अपन चले 57, तो ये आपको बोल रहा है which of the following represent Williamson ether synthesis. भैया याद करवा देता हूं, विलियमसन ईथर सिंथेसिस में हम क्या करते हैं भैया जी, एक तो लेते हैं सोडियम एल्कोक्साइड, ठीक है, एक हम लेते हैं जी एल्काइल हैलाइड, ठीक है। रिएक्शन जो जाती है वो एस एन टू मैकेनिज्म से जाती है अगर सिंथेसिस होगा तो, और यहां पर ये जो आर डैश है ये should be, should be less hindered, less hindered, ये जो है वो कम इस पर त्रिविम बाधा होनी चाहिए, तब तो ये वाला जो है वो आर माइनस या ओ आर माइनस जो है वो यहाँ से क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा, हमारे पास जो विलियमसन ईथर सिंथेसिस से ईथर बन जाएगा। अगर ये ज्यादा हिंडर्ड है या फिर जो है वो आर डैश अपने पास अगर मान लो ये वाला ग्रुप है तो भैया यहाँ पर डबल बॉन्ड की प्रॉपर्टीज बेसिकली हो जाएगी, और डबल बॉन्ड की प्रॉपर्टीज होगी तो बॉन्ड टूटेगा नहीं, ईथर सिंथेसिस नहीं होगा। तो भैया पहला चेक करते हैं, ये देखो जरा कि आपको ये दे रखा है और सी एस थ्री आई ये कम हिंडर्ड है, यहाँ पर ये पॉसिबल है रिएक्शन। यहाँ पर 3 डिग्री दे रखा है भैया, 3 डिग्री एल्काइल ग्रुप तो एस एन टू देता ही नहीं है, बहुत ज्यादा हिंडर्ड होता है, ये नहीं हो सकता।
यहां पर देखो ये वाला जो है वो एल्काइल हैलाइड दे रखा है, एराइल हैलाइड दे रखा है, तो यहाँ डबल बॉन्ड की प्रॉपर्टीज है, ये भी नहीं देगा। फिर यहाँ पर बात करें तो अगेन ये 3 डिग्री दे रखा है, ये भी नहीं देगा। तो विलियमसन ईथर सिंथेसिस की कंडीशन केवल फर्स्ट में होगी। नेक्स्ट अपन बात करें, अगले क्वेश्चन की तरफ चलें तो भैया अगला क्वेश्चन जो है वो आपको ये बोल रहा है 58, एक कंपाउंड आपको दे रखा है, एरो पर लिखा हुआ, ध्यान से देखिएगा इस कंपाउंड को, ये अपने पास है भैया पीसीसी, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, ठीक है ना। तो बेसिकली अगर पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट की बात करें तो ये एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अल्कोहल को जो है वो किसमें कन्वर्ट करता है, डायरेक्टली एल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है, ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेगा अल्कोहल को, ठीक है ना। अगर इसी की जगह आप पीडीसी लोगे, पिरिडीन डाइक्रोमेट लोगे तो भी चल जाएगा। इसी की जगह अगर K two C R two O seven या C R O four H plus ये अगर आप ले लेते हो तो भैया उस केस में जो है ये एल्डिहाइड में नहीं, या आगे किस में चला जाएगा, सी डब्ल्यू एच में चला जाएगा, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड में चला जाएगा। तो भैया ये वाला जो बॉन्ड है ना अपने पास बेसिकली जो है यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सी ओ एच ये बन जाएगा, बाकी सारी चीजें एज it is रहेगी। तो सी एच ओ बोले तो अपने पास कौन सा जाएगा भैया, सेकंड वाला आंसर इसमें चला जाएगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बात करें तो भैया अगला क्वेश्चन है 59। ये आपको बोल रहा है 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol in small quantities are given in 3 different test tube. ठीक है भैया, तीन अपने पास अलग अलग टेस्ट ट्यूब है, ये अपने पास इसमें 1 डिग्री है, ये अपने पास इसमें 2 डिग्री है और ये इसमें पास 3 डिग्री अल्कोहल है। ठीक है, अब आपको बोल रहा है concentrated HCl plus anhydrous ZnCl2, यानी कि इसको हम बोलते हैं भैया HCl plus ZnCl2, इसको क्या बोलते हैं, ल्यूकास रिएजेंट बोलते हैं। और ल्यूकास रिएजेंट जो है जैसे ही हम मिलाते हैं तो आर एक्स एल्काइल हैलाइड का जो है वो अपने को क्या मिलता है, पीपीटी मिलता है रिएक्शन, क्योंकि भैया पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है तो रिएक्शन जो है वो किससे जाती है, एस एन वन मैकेनिज्म से जाती है। और एस एन वन मैकेनिज्म में हम बोलते हैं कि भैया कार्बोकेटाइन जितना ज्यादा स्टेबल बनता है तो बेसिकली जो है वो रिएक्शन में प्रेसिपिटेट उतनी ही जल्दी आता है। 3 डिग्री वाले में कार्बोकेटाइन ज्यादा स्टेबल होता है तो प्रेसिपिटेट तुरंत मिल जाता है। 2 डिग्री वाले में 5 से 10 मिनट का टाइम लगता है और 1 डिग्री वाले में जब हम इसको हीट करते हैं या आधे घंटे बाद देखते हैं तो पीपीटी आपको देखने को मिलता है। तो immediately cloudiness appears in one of the test tube, यानी तुरंत जो है वो किसमें एक तरीके से, अ, पीपीटी या प्रेसिपिटेट या जो धुंधलापन है वो किसमें आपको देखने को मिलेगा, तो 3 डिग्री में आपको सबसे पहले धुंधलापन देखने को मिलता है। नेक्स्ट अपन बात करें, अगले क्वेश्चन की तरफ चलें तो क्वेश्चन नंबर 60 देखिएगा, which of the following will give iodoform test. भैया आयोडोफॉर्म टेस्ट के लिए हम बोलते हैं कि कंपाउंड में या तो ये वाला ग्रुप होना चाहिए या फिर कंपाउंड में आपको जो है वो ये वाला ग्रुप होना चाहिए, है ना। तो ये वाला ग्रुप होगा तो भैया ये आगे इसी में कन्वर्ट हो जाता है। आयोडोफॉर्म टेस्ट में हम क्या करते हैं भैया, आई टू लेते हैं साथ में और साथ में कोई बेस काम में लेते हैं, तो भैया ये जो है वो क्या बनेगा अपने पास, जैसे मान लो बेस आपने एन ए ओ एच काम में लिया है तो N A O आई बनेगा और ये एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो ये इस ग्रुप को क्या कर देगा, इसी में कन्वर्ट कर देगा। तीन अल्फा हाइड्रोजन की आपको कम से कम जरूरत होती है, तो ऐसे केस में भैया ये वाला जो है वो आयोडोफॉर्म दे सकता है, क्योंकि अपने पास सेम जो है वो ये वाला ही ग्रुप है इसमें। ये वाला तो देगा ही देगा आयोडोफॉर्म टेस्ट, ये वाला आयोडोफॉर्म बिल्कुल नहीं देगा, और ये वाला भी आयोडोफॉर्म टेस्ट दे सकता है। तो ए, बी और सी ये तीनों के तीनों आयोडोफॉर्म टेस्ट दे सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ें तो भैया अपने पास अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, देखिएगा, arrange the following compound in the order of leaving group ability. भैया जी देखो, लिविंग ग्रुप एबिलिटी या हटने के समूह की प्रवृत्ति ये जो होती है ये आपको बताती है भैया वीक बेस, आपको एक लाइन ध्यान में रखनी है, क्या, weak base are good leaving group, good leaving group, ठीक है। जो वीक बेस होते हैं, दुर्बल क्षार होते हैं, वो अच्छे हटने वाले समूह होते हैं। अब इनको क्षारीय सामर्थ्य के क्रम में व्यवस्थित कर लो, आपके पास लिविंग ग्रुप एबिलिटी आ जाएगी। देखिएगा यहां पर सी एफ थ्री दे रखा है, ठीक है, तो सी एफ थ्री जो है यहां पर फ्लोरीन का कैसा है, माइनस आई, सी एच थ्री दे रखा है, ओ सी एच थ्री, और यहां पर जो है वो ये वाला रेजोनेंस में, भैया यहाँ नेगेटिव चार्ज का रेजोनेंस जो है वो ज्यादा है इन दोनों में, इसका मतलब ये दोनों जो है वो इन दोनों के कंपेरिजन में वीक बेस है। और इन दोनों में से चेक करें तो फोर्थ वन is सबसे वीक बेस है, सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप होगा। फिर अपने पास कौन सा होगा, थर्ड। फिर अपने पास इन दोनों को चेक करें तो भैया ये वाला वीक बेस है क्योंकि रेजोनेंस में जा रहा है, और फिर जो है वो कौन सा होगा, सेकंड। तो सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप जो है वो कौन सा है, ये अपने पास ऑर्डर आएगा four, third, first, second. Option number second is correct. तो भैया ये हो गया अपने पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो अपने पास है भैया, ये आपको बोल रहा है, देखो मेजर प्रोडक्ट दे रखा है आपको, यहाँ पर जो है वो ऊपर बेस दिया है और बेस के साथ हीट दिया है। कहने का मतलब ये कौन सी रिएक्शन है, ये एल्डोल रिएक्शन है। और ये एल्डोल में भी क्योंकि एक ही मॉलिक्यूल दिया है तो ये सेल्फ एल्डोल है, है ना, सेल्फ एल्डोल बोल दो या एक तरीके से सेल्फ एल्डोल तो नहीं, एक इंट्रामोलिकुलर एल्डोल आप इसको बोल सकते हो। तो बेसिकली इंट्रामोलिकुलर एल्डोल में हमारे पास क्या बनती है भैया, रिंग बनती है। तो डायरेक्ट मेथड हमारे पास ये होता है कि किसी का भी ये अल्फा हाइड्रोजन ले लो दो, और यहाँ से जो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाल दो ऐसे करके, ये डायरेक्टली मेथड तो यही कहता है। तो रिंग अपने पास बनेगी, देखो जरा कितने मेंबर की, एक दो तीन और ये चार, चार मेंबर की रिंग बनेगी। ये देखो जी चार मेंबर की रिंग, एक दो तीन और ये चार। पहले और चौथे के बीच में अपने पास क्या है, डबल बॉन्ड हो जाएगा। चार नंबर पे जो है वो आपको एक एल्डिहाइड ग्रुप जोड़ना है, तो इस तरीके का, इस तरीके दिखने वाला कोई कंपाउंड जो है वो बनना चाहिए। फर्स्ट वाला जो है वो अपना ऑप्शन सही है। नेक्स्ट अपन अगली बात करें तो भैया क्वेश्चन है अपने पास, which of the following compound on the treatment with L I L H four. L I L H four क्या होता है, एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, क्योंकि क्या करता है, जो भी एल्डिहाइड कीटोन है उनको जो है वो बेसिकली अल्कोहल में बदलेगा या ऑक्सीजन कंटेनिंग ग्रुप्स को अल्कोहल में बदलने का काम करता है। Will give a product that will give positive iodoform test. तो L I L H four के, L I L H four के साथ रिएक्शन करवाने के बाद आयोडोफॉर्म टेस्ट देना चाहिए।
इसकी रिएक्शन करवाता हूं भैया, ये अपने पास C H three, C H two और ये C H two O H में बदलेगा, और ये वाला जो है वो आयोडोफॉर्म नहीं देगा, क्योंकि मैंने कहा था C H three, C H two ये वाला ग्रुप होना चाहिए, है ना, ये वाला ग्रुप होना चाहिए तो आयोडोफॉर्म मिलेगा। इसकी बात करें तो ये तो एस्टर है, यहां से भी सेम टू सेम यही बनेगा, बीच में से बॉन्ड टूटेगा। ये वाला ईथर है, इसके साथ जो है वो बात करेंगे ही नहीं ईथर के साथ। ये वाला जो है वो अपने पास क्या है भैया जी, बेसिकली कीटोन है, तो इससे जो अल्कोहल बनेगा ना तो वो ये वाला बनेगा, तो इसमें ये वाला ग्रुप जो है वो प्रेजेंट है, तो इसका मतलब केवल ये वाला जो है वो एलाइल एच फोम के साथ रिएक्शन करवाने के बाद में आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है एग्जांपल ऑफ लीनियर पॉलीमर। भैया एनसीईआरटी जो कहती है आपको उसी को फॉलो करना है। High density polythene, high density polythene की स्ट्रक्चर जो है वो बिल्कुल ऐसी होती है। तो यहाँ पर क्या होगा, हाई डेंसिटी इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि पैकिंग अच्छी होगी, जबकि लो डेंसिटी पॉलीथीन में आप देखोगे ब्रांचिंग होती है, ऐसे ब्रांचिंग होती है, तो पैकिंग जो है वो उतनी बढ़िया नहीं हो पाती है, है ना, तो इसलिए उसकी डेंसिटी कम होती है। तो एक तो हाई डेंसिटी पॉलीथीन और पीवीसी, ये दोनों के दोनों पॉलीवाइनिल क्लोराइड, तो भैया वाइनिल क्लोराइड का जो पॉलीमर है, इसका जो पॉलीमर होगा वो भी कैसा होगा, लीनियर होगा। तो पीवीसी और एचडीपी ये अपने पास आंसर इसका जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, देखिएगा, which of the following statement are incorrect about receptor protein. भैया देखो ये क्वेश्चन जो है वो एनसीईआरटी में जो आपके केमिस्ट्री एवरीडे लाइफ वाला चैप्टर है उसमें शुरू में जो ड्रग्स वाला दिया है उसे जस्ट पहले जो चीजें दी हुई है, जो अपने पास जो है वो एक तरीके से रिसेप्टर और सेल वाला जो टॉपिक दिया हुआ है उसी से पूछा गया है, और चारों की चारों एनसीईआरटी की लाइनें ही है, आपको बताना है कि भैया इसमें से कितने इनकरेक्ट है, ठीक है ना। तो majority of receptor proteins are embedded in the cell membrane, बिल्कुल भैया सही बात है, सेल मेम्ब्रेन में जो है वो रिसेप्टर प्रोटीन लगे होते हैं, यहाँ पर जो है वो कोई भी ड्रग आके इंटरेक्शन देती है बाहर से, फिर वो अंदर की तरफ जाता है, ठीक है ना, तो ये तो सही है। The active site of receptor protein opens on the inside ना, एक्टिव साइट जो होते हैं वो बाहर की तरफ खुलते हैं, ड्रग जो है ना वो यहाँ पर बाइंड होती है, अंदर की तरफ नहीं खुलते हैं, ठीक है ना, तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये गलत है। Chemical messengers are received at the binding site of receptor protein, सही बात है भैया, जो भी केमिकल मैसेंजर आएंगे वो यही बाइंडिंग साइट यही है, यहीं पर जो है वो एक तरीके से क्या करेंगे भैया, अटैक करेंगे। Shape of receptor does not change during the attachment of messenger, ये तो आपने जो है वो जो लिक्विड लिक्विड वाला जो पढ़ा होगा sandwich like structure cell membrane की, उसमें भी देखा होगा कि जब इधर से इधर मैसेज जाते हैं तो भैया इसकी जो स्ट्रक्चर है वो बेसिकली चेंज होती है, तो ये वाला गलत है। तो सेकंड एंड फोर्थ जो है वो दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट अपन चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, 66 की तरफ। Which of the following reaction of glucose can be explained only by its cyclic structure. केवल और केवल साइक्लिक स्ट्रक्चर के बेसिस पर जो है वो कौन सी चीज इनमें से समझी जा सकती है, वो ग्लूकोज फॉर्म पेंटाएसिटेट ना भैया, पेंटाएसिटेट बनाना ये तो जो है वो नॉन साइक्लिक स्ट्रक्चर में भी पेंटाएसिटेट बन सकता है, ठीक है। Glucose react with hydroxyl amine to form oxime, भैया ऑक्साइम जो है वो तो ओपन स्ट्रक्चर में ही बनेगी, है ना, जब सीओ ग्रुप जो है वो ओपन होगा तभी ऑक्साइम बनेगी, अदरवाइज तो ऑक्साइम कैसे बनेगी। Pentacetate of glucose does not react with hydroxyl amine, ये ठीक है भैया।
पेंटा एसिटेट जो है ना वो हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ रिएक्शन नहीं करता, जबकि उसको करना चाहिए लेकिन नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि वो साइक्लिक स्ट्रक्चर में होता है। ये भी एनसीईआरटी की लाइन है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। Glucose is oxidise by nitric gluconic acid, इससे कोई लेना देना नहीं है। तो इसमें जो है वो थर्ड ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास है question number 67, which of the following is most reactive towards diazo coupling reaction. भैया जी देखो डाइएजो कपलिंग रिएक्शन जो है वो वीक इलेक्ट्रोफाइल होता है, है ना, और इलेक्ट्रोफिलिक एक तरीके से सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। तो जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी वहीं पर होगा। अब भैया देखो जरा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की बात करें तो ये तो हो ही नहीं सकता, NO2 group बहुत ही ज्यादा हाईली इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है। यहाँ पर Cl जो है उसका माइनस आई आपको पता है, माइनस एम से क्या होता है, ज्यादा होता है, तो ये वाला भी नहीं हो सकता। अगर इन दोनों को कंपेयर करें तो भैया यहाँ पर डाइएजो कपलिंग, कपलिंग होगी कहाँ, कपलिंग की साइट ही नहीं है, कपलिंग की साइट यहाँ पर है। आप देखो जरा इस साइट पर अगर कपलिंग होती है तो OH का यहाँ पर प्लस एम लग रहा है, OCH3 का भी यहाँ पर क्या लग रहा है, प्लस एम लग रहा है, तो ये वाला जो है वो अपने पास ऑप्शन सही है। नेक्स्ट अगर अगले क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 68 देखिएगा, आपको क्या बोल रहा है, 100 ml of O2 gas diffuses in 10 second, 100 ml of gas X diffuses in T second, gas X and time T can be. भैया हमें ये पता है कि जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होती है R1 by R2, ठीक है, ये अगर वॉल्यूम की टर्म में बात करें तो V1 by T1 और यहाँ पर V2 और ये T2 और ये इक्वल होता है अपने पास under the root M2 by M1, ठीक। अब आपको दे दिया कि 100 ml of O2 यानी वॉल्यूम दे दिया 100, ठीक है, diffuses in 10 second, T, T1 दे दिया 10, V2 भी आपको 100 ही करना है और T2 आपको निकालना है, अंडर the root M1 दे दिया जी 32, M2 जो है वो M2 मेरे को चेक करना है, ये कैंसिल हो गया, यानी कि T2 by ten is equal to M two by thirty two. अगर ये वाली इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई वही अपना आंसर होगा। पहला ऑप्शन चेक करते हैं, hydrogen and 2.5 second check करते हैं, T2 दे दिया 2.5 बाई 10 और यहाँ पर M2 की वैल्यू दे दी कितनी, इसका मोलर मास कितना 2 बाई थर्टी टू, ये आ जाएगा कितना 1 बाई फोर और ये जो है 1 बाई सिक्सटीन, वन बाई सिक्सटीन का रूट कितना होता है 1 बाई फोर ही होता है, तो इसका मतलब ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो अपना करेक्ट है। बाकी के तीन ऑप्शन आप खुद चेक करो, अगर कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो वो डाउट आप भेजें, कमेंट में लिखे, आपका डाउट सॉल्व करने की हम पूरी कोशिश करेंगे। नेक्स्ट अपन आगे चलते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर 69 देखिएगा। 69 क्या कह रहा है कि what volume of oxygen gas measured at 0 degree centigrade and 1 ATM। भैया 0 डिग्री सेंटीग्रेड और 1 एटीएम का मतलब एक तरीके से क्या हो गया भैया, ये एसटीपी की कंडीशन या एनटीपी की कंडीशन हो गई, ठीक है। Is needed to burn completely 1 litre of propane gas measured under the same condition. देखो प्रोपेन को आपको जलाना है तो पहले प्रोपेन के जलाने की इक्वेशन लिखता हूं, C three H eight propane होता है, ऑक्सीजन के साथ जलेगा तो थ्री सी ओ टू और फोर एच टू ओ ये रिएक्शन होगी। तो अपने पास टोटल अगर आप देखोगे है ना। तो हमारे पास जो है वो क्या आएगा भैया, सिक्स और फोर कितने हो गए अपने पास, टेन हो गए, तो फाइव और टू, ठीक है। अब आपको क्या बोल रहा है, इसका एक लीटर को जलाना है, तो एक लीटर का मतलब मोल कितने हो गए, one by twenty two point four, ये इतने मोल आ गए। इसके एक मोल को जलाने के लिए इसके पांच मोल की जरूरत पड़ती है, तो इसके one by twenty two point four mole को जलाने के लिए इसके कितने मोल की जरूरत पड़ेगी, one by twenty two point four into five, इतने मोल की जरूरत पड़ेगी। अब आपको पूछ रहा है वॉल्यूम, तो एक मोल का वॉल्यूम ट्वेंटी टू पॉइंट फोर होता है, तो इतने मोल का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय twenty two point four, ये कैंसिल, तो यानी कि कितना, पांच लीटर आपको चाहिए। तो भैया इसका कितना लीटर चाहिए, पांच लीटर O2 की आपको जरूरत पड़ेगी। ये हो गया जी अपने पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखिएगा, the radius of an orbit of hydrogen is eight point five into ten to the power minus ten metre. Radius आपको दे रखी है। The angular momentum of electron in the same orbit, तो भैया angular momentum J is equal to होता है N H upon two pi, तो मुझे एन निकालना है और एन के लिए आपको आर इक्वल टू दे रखा है भैया, अपने पास होता है कितना, point five two nine N square by Z. अब हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू तो वन हो गई और ये वाली चीज आपको दे रखी है, ये तो एंगस्ट्रॉम में होता है, तो इसको मीटर में बदलूंगा ना तो ten to the power minus ten से मल्टीप्लाई करूंगा, is equal to ये आ गया भैया eight point five into ten to the power minus ten, ये हो गया कैंसिल, यहाँ जेड की वैल्यू वन, एन की वैल्यू आप निकाल लो, एन की वैल्यू आएगी कितनी, चार, ठीक। तो अगर एन की वैल्यू चार आ गई तो जे is equal to आ जाएगा four H upon two pi, तो ये कैंसिल आ गया, यानी कि two H upon pi. Angular momentum जो है कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला ऑप्शन अपने पास सही है। हाँ तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं, तो देखिएगा अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है कि K S P of M G O H two is one into ten to the power minus eleven, ठीक है, इसका के एस पी आपको दे रखा है। Minimum P H required for K S P for precipitate of M G O H two in point one molar M G C L two. देखो कि भैया M G C L two जैसे ही मैं मिलाऊंगा तो प्रेसिपिटेट होगा। प्रेसिपिटेशन की जो कंडीशन होती है वो हम जब के एस पी और क्यू एस पी दोनों इक्वल हो जाते हैं तो वो precipitate is about to come, हम ये मानते हैं। तो M G C L two की प्रेजेंस में भैया आप जब पॉइंट वन मोलर, अब ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, ये टूटेगा तो हमारे पास एम जी प्लस टू और टू सी एल माइनस में ब्रेक होगा। एम जी प्लस टू की जो कंसंट्रेशन है वो कितनी आ जाएगी, पॉइंट वन आ जाएगी। अगर मैं इसके लिए के एस पी लिखूंगा तो ये <coughs> एम जी प्लस टू की कंसंट्रेशन और ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन का क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। तो अब के एस पी जो है वो आपको दिया कितना है, ये दिया है one into ten to the power minus eleven, ये इतना ही रहेगा। एम जी प्लस टू की कंसंट्रेशन कितनी है, पॉइंट वन, ठीक है। अब आपको जो है वो बेसिकली पीएच पूछी है, तो पीएच के लिए जो है वो मैं क्या करूंगा भैया, पीएच के लिए जो है वो आपको काम इतना करना है कि H plus निकाल लो या OH माइनस निकाल लो, ठीक है। अब OH माइनस की सांद्रता जो है वो अपने पास अगर इसकी सॉल्युबिलिटी मान लो S dash है तो ये आ जाएगा S dash का स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो है वो इसको सॉल्व कर लेता हूं, ये अपने पास कितना आ जाएगा, ये ten to the power minus ten is equal to S dash का स्क्वायर, तो एस डैश जो आएगा वो आएगा ten to the power minus five, ये एस डैश आ गया।
तो हमारे पास जो है वो OH माइनस जो है वो होगा कितना, ये एक्चुअल में OH माइनस जो है वो टू एस डैश होगा, तो two S dash equal to ten to the power minus five आ गया। यानी एक तरीके से OH माइनस की कंसंट्रेशन जो है वो मेरे पास आ गई ten to the power minus five. P O H जो है वो कितनी आ जाएगी इस केस में पाँच, तो पी एच जो है वो कितनी आएगी भैया नाइन। तो ऑप्शन जो है वो अपने पास थर्ड वाला क्या रहेगा, करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट अपन आगे बढ़ें तो क्वेश्चन नंबर देखना 72, consider the reaction at 300 kelvin. ठीक है भैया, तो अब आपको बोल रहा है entropy change for the sublimation of N two O five. N two O five के सब्लिमेशन के लिए आपको एंट्रोपी चेंज निकालना है। तो भैया N two O five sublimation का मतलब हो गया सॉलिड से डायरेक्टली इसको किसमें भेजेंगे, गैस में भेजेंगे। ठीक है, इस रिएक्शन के लिए आपको डेल्टा एस निकालना है। तो भैया आप कुछ भी करो, इन दोनों रिएक्शन से ये वाली रिएक्शन फाइनली बननी चाहिए। तो मैं नीचे वाले रिएक्शन को क्या कर देता हूँ, रिवर्स कर देता हूँ। तो नीचे वाले रिएक्शन को रिवर्स करूंगा तो मेरे पास आएगी भैया टू एन टू ओ फाइव, ठीक है, solid is converting into four N O two, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन, और इसके लिए मेरे पास डेल्टा एच जो है वो कितना आ जाएगा 219 प्लस का। ऊपर वाली रिएक्शन इसमें जोड़ दो तो four N O two plus O two is two N two O five, तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच जो है वो मेरे पास माइनस का 111। अब ऐड करता हूं तो ये हुआ कैंसिल, तो मेरे पास आ गया two N two O five is converting into two N two O five. बस ये वाला जो है वो गैस होगा और ये वाला कैसा होगा, सॉलिड होगा। ठीक है, तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच कितना आएगा, इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच इसमें से घटा दो कितना, आठ जीरो और एक, एक सौ आठ, ये आएगा प्लस का। क्लियर है बात? और ये है किलो जूल में। अब आपको जो है बेसिकली क्या बताना है, एंट्रोपी बताना है। तो भैया देखो दो मोल के चेंज के लिए हमारे पास एंट्रोपी आ रही है 108, तो एक मोल के लिए एंट्रोपी कितनी आ जाएगी, एक मोल के लिए आ जाएगी कितनी, चौवन। ठीक है, तो हमें पता है कि डेल्टा एस इक्वल टू होता है डेल्टा एच अपॉन टी, तो डेल्टा एच की वैल्यू जो है वो 108, टेम्परेचर सॉरी डेल्टा एच की वैल्यू जो है वो कितनी है अपने पास 54 किलो, किलो का मतलब हजार से गुणा करना पड़ेगा, और ये आपको दे रखा है कितना 300। ठीक है, तो ये मेरे पास जो कितनी बार जाएगा, ये एक, और ये जो है वो अपने पास कितना हो गया, पीछे दो बच गया तो सात अट्ठारह, एक सौ अस्सी के आसपास आएगा और ये पॉजिटिव ही रहेगा। तो आंसर जाएगा कौन सा, फर्स्ट। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट दोनों समझ में आया होगा। हाँ तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 है। आपको बोल रहा है first three nearest neighbour distance for primitive cubic lattice are respectively. देखो कि पहले तीन नियरेस्ट जो है वो किस किस डिस्टेंस पर होंगे। अगर हम बात करें भैया प्रिमिटिव यूनिट सेल, यानी कि एक तरीके से ये बात करना चाहता है भैया जी एससीसी की, ठीक है, तो एससीसी में आप देखोगे हमारे पास कंडीशन ऐसी होती है कि जो भी पार्टिकल होंगे वो कहां पर होंगे, जितने भी कॉर्नर्स है ना वहां पर पार्टिकल होंगे। ये अपने पास एससीसी यूनिट सेल हो गई, ठीक है।
तो भैया जी पार्टिकल जो है वो अपने पास ये हो गए। अब आपको जो है वो फर्स्ट थ्री नियरेस्ट पूछा है, तो भैया ये दोनों एक दूसरे को टच करते हैं, तो ये तो पहले नियरेस्ट ए डिस्टेंस पर, ठीक है। फिर जो है वो हमारे पास ये जो है वो ये दूसरे नियरेस्ट हो गए, ये रूट टू ए डिस्टेंस पर हो जाएंगे, और ये तीसरे नियरेस्ट हो जाएंगे, ये हो जाएंगे रूट थ्री ए डिस्टेंस पर। तो ए रूट टू ए और रूट थ्री ए, ये हमारे पास जो है वो आंसर चला जाएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Manish Dudi, team team chemistry CLC। आज अपन बात करेंगे दंगल 5 के बारे में। इनऑर्गेनिक के जो जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनके बारे में बात करेंगे। पहला देखते हैं, among the following the paramagnetic compound is. देखिए बेटा, इनमें ओजोन कैसा है? डायमैग्नेटिक कंपाउंड है। ये क्या है? परऑक्साइड है। परऑक्साइड के लिए बात करें, इस पर कितना आएगा? माइनस टू। ये भी कैसा हो जाएगा? डायमैग्नेटिक। ये सिंपल ऑक्साइड है और ये सुपर ऑक्साइड है, इस पर माइनस वन आएगा। ओ टू माइनस वन में कितने इलेक्ट्रॉन अनपेड होंगे? एक अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब ये क्या होगा? पैरामैग्नेटिक होगा। तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following element does not form hydride by direct heating with dihydrogen. बेटा जी बेरिलियम है जो डायरेक्ट रिएक्शन नहीं करता H2 से, इसको बनाने के लिए अदर रिएक्शंस यूज की जाती हैं। तो इसको आपको याद रखना कि बेरिलियम डायरेक्ट हाइड्रोजन का हाइड्राइड का फॉर्मेशन नहीं करता। वाई कैश CaSO4, इसको बोलते हैं, इसका नाम याद रखना जिप्सम। जिप्सम को बेटा जी 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो plaster of Paris CaSO4 dot half H2O मिलता है अपने को। क्या मिलता है? Half H2O। अगर इसको 205 डिग्री सेंटीग्रेड पर कर दिया जाए तो सारे जल के अणु बाहर निकल जाते हैं और अपने पास क्या बच जाता है? कैल्शियम सल्फेट बच जाता है। इसे बोलते हैं मृत जला हुआ प्लास्टर। क्या बोलते हैं इसे? मृत जला हुआ प्लास्टर। तो अपन कहें एक्स और वाई के लिए बात की तो एक्स क्या आ जाएगा? प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये ध्यान रखना बेटा कि वाई एक्स पूछ रहा है या फिर एक्स वाई पूछ रहा है, तो एक्स क्या आ जाएगा? Plaster of Paris and Y आ जाएगा जला हुआ प्लास्टर। अपना आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा अपना। नेक्स्ट बात करते हैं, Screening effect can not be observed. बेटा स्क्रीनिंग इफेक्ट कब लगता है? स्क्रीनिंग इफेक्ट है क्या? अंदर वाले इलेक्ट्रॉन है या फिर उसी शेल के इलेक्ट्रॉन है, किसी एक इलेक्ट्रॉन पर प्रतिकर्षण बल लगाते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन ही एक है तो वो किस पर प्रतिकर्षण बल लगाएगा? तो जो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज होती हैं उनमें सिग्मा कितना, स्क्रीनिंग इफेक्ट कितना लेके चलते हैं? जीरो लेकर चलते हैं। तो यहाँ देखिए इसमें एक इलेक्ट्रॉन है इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन, तो सभी सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हैं। जितनी भी सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज होती हैं उनके लिए स्क्रीनिंग इफेक्ट कितना आता है, जीरो आता है। तो अपना आंसर आ जाएगा fourth. The correct order of hybridization of the central atom in the following species. देखिए बेटा NH3 में क्या हाइब्रिडेशन आएगा, सिंपल सिंपल sp3। इसके लिए बात करें 4d and 5d series होती है, उनमें चाहे वीक लिगेंड हो चाहे स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो, उनके, उनमें dsp2, अगर d पड़ा है अपने पास वैकेंट तो dsp2 hybridisation आएगा, इसमें dsp2, इसमें बात करें sp3d आएगा, क्या आएगा sp3d आएगा। BCl3 में बात करेंगे क्या आ जाएगा sp2 आ जाएगा, क्या sp2। तो अपन देखें sp3, dsp2, sp3d and sp2, answer आ जाएगा second. Deformation of I minus will be maximum with which cation, निम्न में से किसके द्वारा माइनस को, माइनस आई को विकृतिकर सर्वाधिक होता है? फिर जितना केटाइन छोटा होगा वो उस दूसरे एनायन का उतना ज्यादा पोलराइजेशन करेगा, ध्रुवण उतना ज्यादा करेगा। तो इनमें सबसे स्मॉल साइज अपने को किसकी मिलेगी, एल्युमिनियम प्लस थ्री की सबसे स्मॉल साइज मिलेगी, एल्युमिनियम प्लस थ्री की सबसे स्मॉल साइज मिलेगी, ये ज्यादा पोलराइजेशन करेगा आई माइनस का। तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, brown gas is evolve on heating following compound. किससे ब्राउन गैस बनती है बेटा, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम। कभी भी गर्म करने पर NO2 gas नहीं देंगे, तो ये NO2 gas नहीं देगा अपने को। इसको गर्म करोगे तो अपने को क्या मिलेगी, N2 gas मिलती है, क्या मिलती है N2। जबकि इसको गर्म करेंगे तो अपने को क्या मिलेगी, CO2 मिलेगी। और लिथियम है जो टूट कर लिथियम ऑक्साइड प्लस NO2 का निर्माण करता है, किसका, NO2 का निर्माण करता है। तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा, थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, the increasing stability molecule species in the following. बेटा बॉन्ड ऑर्डर देखेंगे, N2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा तीन, N2 minus का तो 2.5, N2 plus का 2.5 और N2 का कितना आएगा, दो बॉन्ड ऑर्डर आएगा। अब इन दोनों का सेम बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है, जिनका अगर बॉन्ड ऑर्डर सेम आ रहा है और ओवरलैपिंग भी सेम हो तो अपन क्या देखेंगे, अपन बात करेंगे किसकी, एंटी बॉन्डिंग है, बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन्स की बात करेंगे। N2 plus में, ये N2 plus है बेटा, N2 plus में एंटी बॉन्डिंग में कम इलेक्ट्रॉन है तो आंसर आ जाएगा अपना N2 में सबसे ज्यादा, फिर N2 plus, फिर N2 minus और फिर N2 minus two, answer आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करें, Which of the following species has the shortest bond length? सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ देखनी है बेटा। इसमें बॉन्ड ऑर्डर देखोगे, बॉन्ड ऑर्डर अपने को कितना मिलेगा इसमें, N double bond O double bond O plus bond order यहाँ दो मिलेगा अपने को। एन ओ प्लस में बॉन्ड ऑर्डर कितना मिलेगा, तीन मिलेगा। यहाँ कितना मिलेगा, दो पॉइंट पांच मिलेगा। यहाँ कितना मिलेगा अपने को, दो बॉन्ड ऑर्डर मिलेगा। तो बॉन्ड ऑर्डर जितना ज्यादा होगा बॉन्ड लेंथ उतनी कम होगी, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा सेकंड आंसर आ जाएगा। कौन सा, सेकंड अपना आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following which species exist, कौन सी स्पीसीज एग्जिस्ट करती है बेटा जो इनमें हाइड्रोजन बॉन्ड, ये कैसे बना हुआ है, आंसर तो अपना फर्स्ट आ जाएगा, कैसे बना हुआ है, ये के एफ है और एच एफ है, इस पर पार्शियली नेगेटिव, इस पर पार्शियली पॉजिटिव, इस पर नेगेटिव और इस पर इस पर नेगेटिव आएगा पूरा पूरा चार्ज, और इस पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। इनके बीच में कौन सा बॉन्ड आ जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्ड आ जाएगा। ये कौन सा, ऐसे पूछ सकता है आपको इसमें कौन से कौन से बॉन्ड है, तो ये कोवलेंट बॉन्ड है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड है। ऐसे पूछ सकता है इसमें कौन से कौन से आयन है, तो K plus और एच एफ टू माइनस, इनके बीच में कौन सा रहेगा, आयनिक बॉन्ड रहेगा। कौन सा, यहां अपने पास आयनिक बॉन्ड आ जाएगा K plus और एच एफ टू माइनस के बीच में। नेक्स्ट बात करें, निकल सीओ का whole four and nickel C L four minus two, C O N S three का whole four C L two, N N A three C O F six, N A two O two, C S O two में अणुचुंबकीय स्पीसीज। देखिए बेटा अभी अपन ने बात की थी, ये पेरोक्साइड है, इस पर ये पेरोक्साइड सॉरी सुपर ऑक्साइड है, इस पर प्लस वन, इस पर माइनस वन, तो ये पैरामैग्नेटिक होगा। कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक। ये पेरोक्साइड है तो ये कैसा होगा, डायामैग्नेटिक होगा। यहां बात करें अपन, सीओ पर कितना चार्ज आएगा बेटा, प्लस थ्री चार्ज आएगा। वीक फील्ड लिगेंड है तो कैसा आएगा अपने पास, पैरामैग्नेटिक आएगा। कैसा, पैरामैग्नेटिक। इसमें बात करें स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आएगा, ये डायामैग्नेटिक आएगा। कैसा, डायामैग्नेटिक। ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, कैसा आएगा, डायामैग्नेटिक। और यहां बात करें अपने पास कैसा आएगा, निकल वीक फील्ड लिगेंड है, पैरामैग्नेटिक। तो पैरामैग्नेटिक कितने हो गए अपने पास, वन टू एंड थ्री। इसमें गड़बड़ क्या करते हो, आंसर आया तीन, तो आप इस तीन को टिक कर देते हो। तीन किस ऑप्शन में है वो आंसर लगाना है, तो अपना आंसर आ जाएगा दूसरा, सेकेंड आंसर आ जाएगा। तो पैरामैग्नेटिक स्पीसीज कौन सी कौन सी है। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसको प्रकाशित समावी नहीं है, which of the following does not have optical isomerism. देखिए बेटा इसका फेशियल एंड मेरिडोनल, ये कौन सी कंडीशन बन गई? M A three B three condition बन गई। ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म तो रिप्रेजेंट करता है और इंपॉर्टेंट कौन सी? फेशियल एंड मेरिडोनल, परंतु ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता, ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता। सब बाकी सब में बाइडेंटेड लिगेंड आगे उसके बेस पर कर देंगे अपन, तो अपना आंसर आ जाएगा कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट।
तो देखते हैं भैया क्वेश्चन नंबर 86 आपको बोल रहा है कि which is या आर करेक्ट स्टेटमेंट। तो IUPAC name of pyruvic acid, देखो अगर हम कॉमन नेम सिस्टम में बात करें तो इस वाले ग्रुप का नाम पायरुव होता है और पायरुविक एसिड लिखना है, तो भैया ये अपने पास पायरुविक एसिड हो जाएगा। तो ये वन टू और ये थ्री, तो ये है टू ऑक्सो, तीन कार्बन के लिए प्रोपेन ओइक एसिड, तो ये गलत है, एथेनोइक दे रखा है। ग्लाइसिन is optically active, भैया ग्लाइसिन जो है ये हमारे पास हम बोलते हैं नॉर्मली जो एमिनो एसिड होते हैं ना वो ऑप्टिकली कैसे होते हैं, एक्टिव होते हैं, लेकिन ग्लाइसिन जो है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, तो ये भी गलत हो गया। लार्जेस्ट या longest chain in isooctane has seven carbon, भैया आइसोऑक्टेन अगर हम देखें तो भैया जी आइसोऑक्टेन जो है वो हम इस कंपाउंड को बोलते हैं, ये हमारे पास जो है वो आइसोऑक्टेन होता है। तो इसमें देखो जरा लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो है वो कितने कार्बन की है, पांच कार्बन की है, तो ये वाला जो है वो अपने पास गलत है। आईयूपीएसी नेम ऑफ ट्रिप्टेन, भैया ट्रिप्टेन जो है वो हम इसको बोलते हैं, ये अपने पास जो है वो ट्रिप्टेन होता है, ठीक है, ट्राईमिथाइल ब्यूटेन। तो बेसिकली जो है वो हम इस कार्बन को जो है वो इस कंपाउंड को हम ट्रिप्टेन बोलते हैं। तो इसका जो नाम होगा वो वन टू थ्री फोर, तो टू टू थ्री ट्राईमिथाइल और ये क्या हो गया, ब्यूटेन हो गया। ये अपने पास जो है वो ट्रिप्टेन है, ठीक है। तो इसमें जो है वो केवल और केवल कौन सा सही है, केवल डी का सही है, बाकी तीनों गलत है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया अगला जो क्वेश्चन है अपने पास, अगला क्वेश्चन वो है भैया, तो इसमें आपको बोल रहा है कि the most stable conformer of two methyl propane is, two methyl propane का सबसे स्टेबल कन्फर्मर पूछा है। तो भैया देखो जरा कि टू मिथाइल प्रोपेन ये होता है जी अपने पास टू मिथाइल प्रोपेन। आप किसी भी एक बॉन्ड के रेस्पेक्ट में जो है, चाहे इसके रेस्पेक्ट में कन्फर्मर बना लो, चाहे इस वाले बॉन्ड के रेस्पेक्ट में कन्फर्मर बना लो, बात तो एक ही होगी। तो बेसिकली आप देखोगे भैया फ्रंट साइड कार्बन, मैं इसको फ्रंट साइड मान रहा हूँ, इसको जो है मैं बैक साइड मान रहा हूँ, तो फ्रंट साइड कार्बन पर दो सी एस थ्री आपको लगाने, तो ये फ्रंट साइड कार्बन पर दो सी एस थ्री, एक हाइड्रोजन जो है वो मैंने लगा दिया। बैक साइड कार्बन पर जो है वो आपको तीन हाइड्रोजन लगाने हैं, तो बैक साइड कार्बन पर तीन हाइड्रोजन लगाने हैं। आप कुछ भी कर लो, इसका जो है वो सबसे ज्यादा स्टेबल यही बनेगा, है ना। एक्लिप्स तो स्टेबल हो ही नहीं सकता, तो ये वाला ही सबसे ज्यादा स्टेबल बनेगा। बाकी आप देखो केवल आपको फॉर्मूला मैच करना है, तो फॉर्मूला जो है वो केवल एक में ही मैच हो रहा है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन देखते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर 88, इसमें बोल रहा है identify correct order of reactivity for electrophilic substitution reaction of the following compound. आपको इलेक्ट्रोफिलिक ई एस आर।
तो ई एस आर में कोई इलेक्ट्रोफाइल आएगा और ये कहाँ अटैक करेगा, जहां पर इलेक्ट्रॉन रिच साइट होगी वहां पर ये अटैक करेगा। तो भैया सी एच ओ का इफेक्ट होता है माइनस एम, इसका जो है वो प्लस एच होता है, इसका माइनस एम होता है, इसका जो है वो प्लस एम होता है हालांकि, लेकिन माइनस आई इसका जो है वो ज्यादा इफेक्टिव होता है। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो ये वाला तो गलत हो गया। अगर यहां पर देखोगे भैया इसका प्लस एम इफेक्ट हो गया, इसका माइनस आई, इसका प्लस एच, इसका माइनस एम, तो भैया इन दोनों में से जो है वो कौन सा होना चाहिए, इन दोनों में से जो है ये दोनों एक्सचेंज होने चाहिए, तो इसलिए ये वाला भी गलत हो जाएगा। यहां पर जो है वो अगर देखो NO2 और CHO को कंपेयर करें तो CHO का जो माइनस एम है वो क्या होता है, कम होता है, ठीक है ना। तो इसलिए यहां पर इलेक्ट्रोफाइल आसानी से अटैक करना चाहिए, तो ये वाला भी नहीं होगा। यहां पर इसका देखो प्लस एम होता है, तो प्लस एम जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनर इफेक्ट है, बिल्कुल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन पर इंक्रीज होगी, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक आसानी से होगा, ये प्लस एच हो गया। इसका जो है वो अपने पास प्लस एम होता है लेकिन माइनस आई ज्यादा इफेक्टिव होता है और इसका कंप्लीटली माइनस एम होता है, तो ये वाला जो है वो अपना ऑप्शन सही है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपको सही दिख रही है, तो ये वाला जो है वो अपने पास ऑर्डर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया question number 89, which of the following compound will be most reactive for SN1 reaction? SN1 के लिए सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा है, आपको ये बताना है। तो भैया SN1 reaction में हम बोलते हैं कार्बोकेटाइन हमारे पास बनता है, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी चेक करते हैं। यहाँ कार्बोकेटाइन जो बनेगा वो ये वाला बनेगा। यहाँ कार्बोकेटाइन देखो एलाइलिक कार्बोकेटाइन है, यहाँ पर कार्बोकेटाइन जो है वो 3 डिग्री है और यहाँ पर जो कार्बोकेटाइन है वो 3 डिग्री भी है, वो एलाइलिक भी है। तो ये जो है वो इसमें रेजोनेंस भी स्टेबलाइज्ड है और इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन से भी है, ज्यादा स्टेबल होगा तो सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन ये है, इसलिए जो है वो SN1 के लिए सबसे ज्यादा रिएक्टिव ये वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़े तो ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 90, इसमें बोल रहा है what is the major organic product of the following reaction. ये रिएक्शन का नाम देखो, एल्काइन का आपको हाइड्रेशन करवाना है, एल्काइन का हाइड्रेशन करवाना, खुसरोव्स रिएक्शन जो है वो इसका नाम होता है। हमको एक ऐसा एल्काइन दे रखा है भैया सी ट्रिपल बॉन्ड और ये सी एच, यहाँ पर आपको दे रखा है जी एच जी प्लस टू और ये है भैया H two S O four, Khusrow's reaction. Hydration आपको करवाना, वाटर का अटैक करवाना है। तो एच टू ओ जो है वो भैया जी देखो जरा कि दो जगह यहाँ पर भी अटैक कर सकता है और यहाँ पर भी अटैक कर सकता है। पहले मैं एच टू ओ का अटैक अंदर की तरफ करवा रहा हूँ, तो एच टू ओ का जैसे ही अटैक होगा तो भैया जी अपने पास कंडीशन ऐसी आएगी, यहाँ पर सी और ये आ जाएगा ओ और ये एच, ये एच और ये पॉजिटिव, ये डबल बॉन्ड और ये क्या आ जाएगा सी एच, ठीक है। और जैसे ही जो है वो, क्योंकि ये वाला बॉन्ड जैसे ही अटैक होगा तो ये इधर शिफ्ट हो जाएगा अपने पास, तो भैया जी इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, तो प्रोटॉन जो है वो ये क्या कर लेगा, तुरंत प्रोटॉन को कैप्चर कर लेगा। तो ओवरऑल हमारे पास कंडीशन ऐसी आएगी, यहाँ पर सी ओ एच, ये डबल बॉन्ड सी एच टू, और ये वाला क्या हो जाएगा, अब टोटोमराइज हो जाएगा, क्योंकि मीडियम अपने पास एसिडिक है, तो टोटोमराइज करवाऊंगा तो इसमें जो है वो क्या बनेगा, सी ओ सी एच थ्री। तो एक तो ये प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। अगर अंदर अटैक करेगा तो ये प्रोडक्ट बनेगा। अगर मान लो बाहर वाले कार्बन पर अटैक होता है तो हमारे पास कंडीशन ऐसी आएगी, ये सी ट्रिपल बॉन्ड और ये सी एच, अगर इस कार्बन पर अटैक होता है तो ये एच टू ओ और ये वाला जो है वो यहाँ इस कार्बन पर अटैक करेगा, ये वाला बॉन्ड इधर, तो सेम टू सेम कंडीशन ये सारी सिचुएशन रिपीट होगी। और इस केस में ये आ जाएगा जी सी एच, ये डबल बॉन्ड सी एच और यहाँ आ जाएगा ओ एच, और ये आगे क्या हो जाएगा, टोटमराइज हो जाएगा। और टोटमराइज हो जाएगा तो भैया ये अपने पास कंडीशन ऐसी आएगी, यहाँ आएगा सी एच टू और यहाँ पर आ जाएगा अपने पास C H double bond O, ठीक है। तो एक तो ये प्रोडक्ट पॉसिबल है, एक ये प्रोडक्ट पॉसिबल है, दो प्रोडक्ट इसमें पॉसिबल है। अब देखते हैं, देखिए ऑप्शन क्या कह रहा है आपको। तो भैया जी देखो जरा कि ऑप्शन को अगर आप देखोगे तो ये अपने पास कंडीशन ऐसी है, मैं एक बार जो है वो जो प्रोडक्ट है अपने वो वापस से लिख देता हूँ। तो भैया अपने पास प्रोडक्ट बन रहा था, एक तो ये वाला प्रोडक्ट बन रहा था यानी एसिटोफिनॉन, ठीक है, और एक हमारे पास प्रोडक्ट जो है वो ये वाला बन रहा था यानी कि सी एच टू और यहाँ पर सी एच ओ, ये दो प्रोडक्ट बन रहे थे। अब ऑप्शन में देखो ये वाला तो हो नहीं सकता, ओके ऑप्शन में देखो ये वाला जो है ये तो हो नहीं सकता, ये वाला जो है वो भी नहीं हो सकता, ये वाला भी नहीं हो सकता, तो ऑप्शन में केवल ये दे रखा है, तो इसका मतलब आंसर जो है वो कौन सा टिक करना पड़ेगा आपको, थर्ड वाला टिक करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता है क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो भैया इलेक्ट्रो से रिलेटेड क्वेश्चन है, ईएमएफ ऑफ द सेल, इस सेल का आपको जो है बेसिकली ईएमएफ पूछा है। तो देखना कि टू एजी, एजी का तो क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, कॉपर का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन पूछा है, है ना, हो रहा है। तो आपको ईएमएफ दे रखा है कितना, इतना दे रखा है, और ई नॉट पूछा है एजी, एजी प्लस के लिए, ठीक है भैया। देखो कि बेसिकली अगर हम बात करें, ठीक है ना, तो E cell is equal to, ठीक है, हमारे पास जो है वो कंडीशन कैसी होती है, कंडीशन होती है E cell is equal to E naught, ठीक है, या E naught cell is equal to E naught oxidation potential of anode, anode का तो हम ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लेते हैं, plus reduction potential of cathode, cathode का हम रिडक्शन पोटेंशियल लेते हैं। तो एनोड तो जो है किसको कंसिडर करेंगे, कॉपर का। तो कॉपर का तो आपको क्या चाहिए, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। आप देखो जरा कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल गिवन है, तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल माइनस का पॉइंट तीन चार हो जाएगा, ठीक है। और रिडक्शन पोटेंशियल जो है ये एक्चुअल में यहाँ पर भैया एजी है, ठीक है ना, एजी प्लस से एजी। तो कॉपर का जो है वो आपको जो है वो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चाहिए, जबकि आपको एजी का रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो कैलकुलेट करना है, E naught reduction potential of Ag. अब आपको जो है वो ई नॉट दे रखा है कितना, पॉइंट फोर सिक्स, तो ये जो है वो पॉइंट फोर सिक्स। आपको एजी के लिए निकालना भी रिडक्शन पोटेंशियल है, इसको इधर ले आओ, दोनों को जोड़ दो, तो ये अपने पास आ जाएगा कितना, और ये आ जाएगा पॉइंट एट जीरो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो अपना क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिएगा जरा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, काइनेटिक्स का क्वेश्चन है। आपको ये बोल रहा है, देखो जरा, कि the half life of a first order reaction is 60 minute, के आपको टी हाफ दे रखा है, टी हाफ कितना दे रखा है भैया, 60 मिनट दे रखा है, ठीक है। T half equal to point six nine three upon क्या होता है जी, के होता है, तो के यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ point six nine three upon sixty, ठीक है। How long will it take to consume 90% of the reaction, reaction को 90% होने में कितना टाइम लगेगा, तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको पता है के टी इक्वल टू होता है two point three zero three log और ये आ जाता है ए नोट बाई एटी, तो के की वैल्यू है point six nine three upon sixty, T जो है वो यहाँ पर मिनट में ही आएगा 2.303 और लॉग इनिशियली कंसंट्रेशन मान लो 100 है, 90% कंज्यूम हो गया तो बचा कितना, बच जाएगा भैया अपने पास 10, तो ये कैंसिल, लॉग 10 की वैल्यू 1, तो टी इक्वल टू आ जाएगा two point three zero three into sixty और ये आ गया 0.693। इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये अपने पास आएगा भैया कितना, 200 मिनट, ठीक है, यानी 200 मिनट का टाइम लगेगा उसको 90% खत्म होने में। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन अपने पास है क्वेश्चन नंबर 93, रेडॉक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि KMnO4 react with oxalic acid according to the equation, ये इक्वेशन आपको दे रखी है 20 ml of 0.1 molar KMnO4 is equivalent to, देखो आप यहाँ पर इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट निकाल लो, तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट निकालने के लिए volume into molarity into valency factor, तो वैलेंसी फैक्टर देखो इस रिएक्शन में जो है KMnO4 का ऑक्सीडेशन नंबर में 5 का चेंज आ रहा है, तो वैलेंसी फैक्टर कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो आप देखो इसके मिलीग्राम तुल्यांक कितने आ रहे हैं, मिलीग्राम इक्विवेलेंट जो इसके आ रहे हैं कितने, 10। तो नीचे जिस भी ऑप्शन में 10 मिलीग्राम इक्विवेलेंट होंगे वही अपना आंसर सही है। आप देखना इसका जो वैलेंसी फैक्टर है वो प्लस तीन से जो है वो किसमें जा रहा है, प्लस चार में जा रहा है, एक ने एक का चेंज किया तो ओवरऑल दो का चेंज, यानी कि जो ऑक्सलेट है उसका वैलेंसी फैक्टर 2 आएगा। तो यहां पर चेक करते हैं भैया 120 गुणा पॉइंट दो पांच गुणा दो, ठीक है, ये अपने पास मिलीग्राम तुल्यांक यानी कि ये कितना आ गया, ये आ गया भैया point five zero into one twenty, यानी कि यहाँ पर तो 60 आ रहे हैं, ये वाला तो नहीं होगा। 150 यहाँ पर चेक करता हूँ तो 150 गुणा पॉइंट वन जीरो इंटू कितना, 2 करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो कितना आ जाएगा, 300 गुणा पॉइंट वन जीरो, तो ये भी जो है वो कितना आ रहा है भैया अपने पास 30 आ रहा है, तो ये भी जो है वो सही नहीं होगा। फिर यहाँ पर चेक करते हैं तो ये आ गया भैया 25 गुणा पॉइंट टू जीरो इंटू टू, ठीक है। तो ये मेरे पास जो वो कितना आ गया, 50 गुणा पॉइंट दो, यहाँ पर 10 आ रहा है, तो 10 मिलीग्राम तुल्यांक है, यही अपना आंसर क्या होगा, सही होगा। यहाँ पर आप चेक करोगे तो भैया यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर 20 आ जाएगा, तो ये आंसर सही नहीं होगा। तो ये है भैया अपना क्वेश्चन नंबर 93। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया, देखिएगा अपने पास, यह है in the given graph P Q. देखो जरा ये जो ग्राफ है ये हम रिलेट करते हैं भैया फेज डायग्राम से, जो अपने पास फेज डायग्राम होता है उससे रिलेट करते हैं।
और वेपर प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में ग्राफ आपको दे रखा है। हम जानते हैं कि किसी भी विलयन में जब हम जैसे जैसे नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं तो ये जो फेज डायग्राम होता है किसी भी सॉल्वेंट का जो कि वाई शेप होता है, ठीक है, इस फेज डायग्राम में ये वाला जो ट्रिपल पॉइंट है ये नीचे की तरफ खिसकता जाता है और हमारे पास जो है वो कंडीशन ऐसी होती है, जैसे जैसे आप जो है वो इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करोगे पॉइंट जो है वो ट्रिपल पॉइंट नीचे खिसकेगा। तो मतलब ये है कि ये वाला जो ग्राफ होगा ना एस टी वाला, ये तो आएगा किसके लिए, ये तो आएगा भैया विलयन के लिए। ये वाला जो ग्राफ है ये है भैया विलायक के लिए, ठीक है। और भैया देखो जरा टेम्परेचर कम कर दोगे अगर आप इधर जाओगे तो टेम्परेचर कम होगा, तो जो सॉल्वेंट होगा वो किसमें बदल जाएगा, सॉलिड में बदल जाएगा। तो ये होगा अपने पास किसके लिए, सॉलिड सॉल्वेंट के लिए, ठीक है। तो ये तीन अपने पास ग्राफ है। तो पीक्यू जो है सबसे पहले ये तो है भैया लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्यूशन के लिए ना, लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट के लिए, लिक्विड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट के लिए। क्यूआर जो है, क्यूआर, क्यूआर ये वाला, ये सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट के लिए, तो ये है सॉलिड स्टेट ऑफ सॉल्वेंट के लिए। और एसटी वाला जो है वो किसके लिए है, वो सॉल्यूशन के लिए, जिसमें हमने सॉल्यूट मिला रखा है। तो अपने पास जो है वो आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड वाला आंसर चला जाएगा। ये हो गया भैया क्वेश्चन नंबर 94। अब फिर है क्वेश्चन नंबर 95, तो ये आपको बोल रहा है which of the following will not affect the value of equilibrium constant of the reaction. भैया किसी भी रिएक्शन का साम्य नियतांक या इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है वो केवल और केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, बाकी किसी भी चीज से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता। तो will not affect पूछा है, तो चेंज इन, ओके आपको जो है वो ओके ये रहा, तो change in the concentration of the reactant, बिल्कुल भैया रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज करो चाहे प्रोडक्ट की करो, के तो कांस्टेंट ही रहेगा। चेंज इन टेम्परेचर, ये तो चेंज कर देगा भैया, टेम्परेचर को चेंज करोगे ना तो के चेंज होगा। चेंज इन प्रेशर, इससे भी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट चेंज नहीं होता, एडिशन ऑफ कैटलिस्ट इससे भी चेंज नहीं होता है। तो आपको ये पूछा किससे चेंज नहीं होता, तो ए से चेंज नहीं होता है, सी से नहीं होता और डी से नहीं होता है। तो ए से नहीं होता है, सी से नहीं होता और डी से नहीं होता है। तो भैया ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर 95।
कौन सा ज्यामितीय समायवता प्रदर्शित नहीं करता? बेटा देखिए एम ए सिक्स है, ज्यामितीय समायवता प्रदर्शित नहीं करेगा। एम ए फाइव है, ए फाइव बी है, ये भी ज्यामितीय समायवता प्रदर्शित नहीं करेगा। तो देखिए ये बन रहा है एम ए फाइव और बी, तो आंसर आ गया थर्ड आ जाएगा, ये ज्यामितीय समायवता प्रदर्शित नहीं करेगा। Oxidation number of chromium C R O five, C R O five की स्ट्रक्चर बटरफ्लाई लाइक होती है, C R double bond O O O peroxy linkage होते हैं इसमें। तो यहाँ कितनी आएगी, प्लस सिक्स आएगी, कितनी आएगी, प्लस सिक्स, तो आंसर आ जाएगा अपना थर्ड। याद रखना टेन मत कर देना, या इसमें पेरोक्सी लिंकेज प्रेजेंट है।
कॉपर का निष्कर्षण बेसेमर परिवर्तक में निम्न अभिक्रिया द्वारा होता है। बेटा कॉपर सेल्फ रिडक्शन रिप्रेजेंट करता है, तो सेल्फ रिडक्शन किसमें रिप्रेजेंट कर रहा है? C U two S, C U two O, copper अपने पास बन रहा है सेल्फ रिडक्शन के द्वारा बेसेमर कन्वर्टर में इसका फॉर्मेशन होता है, तो अपना आंसर आ जाएगा first. Order of boiling point is, बेटा जी बॉइलिंग पॉइंट के लिए बात करता है तो बॉइलिंग पॉइंट में एच एफ में हाइड्रोजन बॉन्ड ज्यादा इफेक्टिव होता है, तो अपने पास आएगा सबसे ज्यादा एच एफ का, फिर अपन देखेंगे मॉलिक्यूलर वेट एच आई, फिर एच बी आर और फिर आ जाएगा एच सी एल आ जाएगा क्या एच सी एल, तो H F, H I, H B R, H C L, ऐसा आंसर किसमें मिल गया अपने को, फर्स्ट में ही मिल जाएगा। तो आंसर आ जाएगा H F, H B, H I, H B R और एच सी एल। ये बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर। अगर मोइल, मोइल, मेल्टिंग पॉइंट की बात करता तो सबसे ज्यादा आता है एच आई, फिर एच एफ, फिर एच बी आर, फिर एच सी एल, क्योंकि इसमें जिग जैग स्ट्रक्चर आती है, सॉलिड में जिग जैग स्ट्रक्चर आती है, जिसके कारण इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, कम हो जाता है। लास्ट क्वेश्चन कह रहा है के सी एल ओ थ्री को गर्म करने पर हम प्राप्त करते हैं। बेटा जी O2 बनाने का मेथड है, के सी एल ओ थ्री को अपन हीट करेंगे तो अपने को क्या मिलेगा, के सी एल प्लस O2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, आंसर आ जाएगा अपने पास, सेकंड आंसर आ जाएगा। ये इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा दिए हैं। पेपर NEET में जैसा आता है वैसा ही था, इजी पेपर था, ज्यादा हार्ड भी नहीं था, ज्यादा नॉर्मल, ज्यादा इजी भी नहीं था। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट दंगल में, आज के लिए इतना ही, thank you.
Hello students, myself Manohar Chandelia, team zoology. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं दंगल 5 का सॉल्यूशन, जिसमें जूलॉजी में आप देखिए question number 101, person having genotype IAIB would show the blood group as AB, जिसमें IAIB जो जीनोटाइप है वो AB ब्लड ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है, that is represent incomplete इसमें कोडोमिनेंस को। क्लियर? तो ऑप्शन है pleiotropy, codominance, segregation, incomplete dominance. किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये? कोडोमिनेंस को, क्योंकि दोनों ही जब आई ए और आई बी दोनों एक साथ एलील्स जो है वो नेक्स्ट जनरेशन में आ रही हैं, that is represent codominance. Clear? तो करेक्ट आंसर इसका कोडोमिनेंस हो जाएगा। उसके बाद देखें नेक्स्ट, Next question number 102, in a dihybrid cross if you get 9331 ratio it denotes that. अगर किसी डाईहाइब्रिड क्रॉस के अंदर रेशियो 9331 का रेशियो आ रहा है, it means both genes are inherit to next generation independently. Clear? तो ये किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? इंडिपेंडेंट अशोर्टमेंट को शो कर रहा है कि जो जीन्स है वो दोनों ही जीन जो है वो सेग्रीगेट एक दूसरे से इंडिपेंडेंट रूप से नेक्स्ट जनरेशन में इनहेरिटेंस कर रही है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर जो है वो इसका हो जाएगा fourth, the alleles of two genes are segregating independently. Clear? तो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होने के कारण जो है वो इसका ये रेशियो पॉसिबल होता है। क्लियर? नेक्स्ट, इसमें next 103, injection of preformed antibodies provide, preformed antibodies को इंजेक्ट करना, that is passive immunity. Clear? तो पहले से ही प्रीफॉर्म्ड एंटीबॉडी जैसे एटीएस वगैरह जो दिए जाते हैं वो क्या है, इनमें पैसिव इम्यूनिटी होती है, जिसके अंदर एंटीवीनम सीरम दिया जाता है, एंटी टीटनस सीरम दिए जाते हैं, वो सारे क्या है, पैसिव इम्यूनिटी होती है। क्लियर? तो ये इसमें passive immunity. Next 104, in an autosomal recessive blood disease if both parents are heterozygous for the gene then the chances of their offspring to become affected by the disease. Clear? Offspring के इस डिजीज से अफेक्टेड होने के चांसेस कितने होंगे? ऑटोसोमल है, just like sickle cell anaemia के अकॉर्डिंग अगर देखें तो इसमें क्या हो जाएगा, जैसे suppose that H B A H B S heterozygous हो गए, दोनों ही पेरेंट हेट्रोजाइगस है, तो दूसरा भी क्या हो जाएगा, H B A H B S. तो इनके अंदर जो है वो क्या है, दोनों जो है वो हेट्रोजाइगस है और कैसी है, ऑटोसोमल डिसऑर्डर है। अब इनके अंदर जो नेक्स्ट प्रोजेनी बनेगी इनकी वो क्या रहेगी, पहली H B A H B A, दूसरी progeny H B A H B S, next progeny इनके क्रॉस से H B A H B S और next progeny H B S H B S. तो इफेक्टेड जो है वो डिजीज से, ये तो नॉर्मल हो गए, ये दोनों कैरियर हो गए और ये इससे डिजीज से अफेक्टेड हो गए। तो 4 में से 1 जो है वो इसका अफेक्टेड है, it means 25% जो है वो इसके अफेक्टेड होंगे। क्लियर? तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा, 25% जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद next question, 105, which of the following statements are true and false? Clear? First statement, in higher phyla cellular level of organization is seen. Wrong statement. Higher phyla में क्या होंगे? ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम होते हैं। फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज है टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये भी इनकरेक्ट। प्लेटीहेलमिन्थीज में ऑर्गन लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। Cellular level of organisation mean cells coordinate to form tissue, ये भी incorrect. Mollusc exhibit tissue level of organisation, ये भी इनकरेक्ट। मोलस्क में कौन सा होगा? ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। Choose the correct option of the following, तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो इनमें कौन सा रहेगा? ऑल स्टेटमेंट्स आर फॉल्स, तो इसमें सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सारे ही स्टेटमेंट जो है वो कैसा हो गए? फॉल्स स्टेटमेंट होंगे। क्लियर? उसके बाद next, next question 106, the radial symmetry is observed in. Radial symmetry किस किस में होती है? सिलेंट्रेटा में, प्लेटीहेलमिन्थीज। तो सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा एंड प्लेटीहेलमिन्थीज। तो करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या आना चाहिए? सिलेंट्रेट्स एंड इकाइनोडर्म्स। तो ये सेकंड और इकाइनोडर्म्स, सेकंड एंड फिफ्थ, तो सेकंड एंड फिफ्थ में आंसर क्या हो जाएगा इसका? फोर्थ आंसर जो है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप देखें next, next question number 107, fill the blanks from the given characters with reference to A, B, C and D and choose the correct option. इसमें करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। Phylum Echinodermata are radially symmetrical. A में क्या आना चाहिए? रेडियली सिमेट्रिकल। तो phylum Echinodermata are radially symmetrical, तो उसके साथ फर्स्ट के साथ यह आ जाएगा रेडियली सिमेट्रिकल, तो इसमें फर्स्ट रहेगा। और उसके बाद फाइलम मोलस्का हैव ए, मोलस्का में क्या होता है? रेडुला प्रेजेंट होगा और मेंटल कैविटी प्रेजेंट होंगी। मोलस्का में रेडुला और मोलस्क के जो मेंटल कैविटी है वो प्रेजेंट होंगी। तो क्या होना चाहिए इसमें? सेकंड के साथ जो है वो क्या पॉसिबल है? सेकंड के साथ इनमें ए एंड बी, इसमें सेकंड पे रेडुला, एक तो फिफ्थ, सेकंड पे जो है वो फिफ्थ पॉसिबल है, और इसके अलावा सिक्स्थ मेंटल कैविटी ये इसमें प्रेजेंट होंगी। उसके बाद नेक्स्ट आप देखें प्रेजेंस ऑफ, ये इसमें नेक्स्ट है C of the Echinodermata is its distinctive character. Echinodermata का डिस्टिंक्टिव कैरेक्टर इनमें से कौन सा है? वाटर वस्कुलर सिस्टम है। तो ये क्या आना चाहिए इसके साथ? फोर्थ आ जाएगा वाटर वस्कुलर सिस्टम।
और उसके बाद जो है वो इसमें नेक्स्ट है porifers got their name due to, किसके कारण इनको पोरीफेरा नाम दिया गया? न्यूमरस एपर्चर के बेस पर। तो न्यूमरस पोर्स या न्यूमरस एपर्चर के बेस पर, तो क्या आएगा इसमें? थर्ड आ जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो आप मैचिंग देखें, फर्स्ट के साथ फर्स्ट पे जो है वो इसमें फर्स्ट आएगा, तो फर्स्ट में फर्स्ट चारों में है। बी के साथ, बी की जगह जो है वो क्या आएगा इसमें? बी की जगह जो है वो सिक्स और फिफ्थ, तो फिफ्थ इसमें है और सिक्स्थ इसमें है, तो ये दो में से हो सकता है, फिफ्थ और सिक्स्थ। उसके बाद देखें थर्ड में, थर्ड में फोर्थ, तो थर्ड में फोर्थ किसके साथ है? इसके साथ है। उसके बाद डी पोरीफेरा, पोरीफेरा के लिए क्या है? Presence of numerous pores, third, तो ये इसमें पहला ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। ए के साथ फर्स्ट, बी के साथ सिक्स्थ, क्योंकि यहाँ सिक्स्थ और फिफ्थ दोनों पॉसिबल है। क्लियर? रेडुला भी होता है मोलस्का में और उसके साथ साथ मेंटल कैविटी भी होती है, तो ये दोनों पॉसिबल है इसमें। तो ये इनके अंदर हो जाएगा सिक्स्थ, और फिर ये सी के साथ फोर्थ, सी के साथ फोर्थ आ गया, डी के साथ थर्ड आ गया, तो ये इनमें करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट। क्लियर यहाँ तक? तो ये इसमें फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 108, 108 है the characteristic by which Annelida advanced over Nematoda is are. Annelida को निमेटोडा से या एस्केलमिन्थिस से एडवांस्ड क्यों माना गया है? क्योंकि इसमें क्या है, ट्रू सिलोम भी होती है, जो निमेटोडा में क्या होती है, फॉल्स सिलोम है, तो ये भी सही है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी होता है, ये भी करेक्ट है, जो एस्केलमिन्थिस में या निमेटोडा में सेगमेंटेशन नहीं होता है, वह सेगमेंटेड होते हैं, क्लोज सर्कुलेशन होता है, ये भी करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑल ऑफ these, सारे ही ऑप्शन इसके लिए करेक्ट है, तो फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है 109, crypt of Lieberkuhn are present in. Crypt of Lieberkuhn किसमें होती है? क्रिप्ट ऑफ लीबरकुन है वो आपको ध्यान होगा, जो इंटेस्टाइन की वॉल होती है उसमें सबसे outer serosa, then muscularis, then submucosa and mucosa. तो क्रिप्ट ऑफ लीबरकुन है वो म्यूकोसा में विलाई की सरफेस पे जो है या विलाई के बेसल पार्ट पे जो है वो इसमें प्रेजेंट होती हैं। ये होती है crypt of Lieberkuhn. It means किसमें हो गई है, कौन सी लेयर है, म्यूकोसा ऑफ इंटेस्टाइन। तो ये mucosa of intestine third option इसके लिए करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर? उसके बाद आप देखें next, next question number 110, by which process glucose and amino acids are absorbed in the small intestine.
तो ये ग्लूकोज और एमिनो एसिड्स जो है वो किस, कौन सी प्रोसेस से एब्जॉर्ब किए जाएंगे? एक्टिव ट्रांसपोर्ट से किए जाएंगे। कुछ ग्लूकोज और एमिनो एसिड्स का एब्जॉर्प्शन आपने पढ़ा है सिंपल डिफ्यूजन से भी होता है, जो एक पैसिव एब्जॉर्प्शन है, लेकिन वहां वो इलेक्ट्रोलाइट्स भी आते हैं कुछ, जैसे क्लोराइड आयन वगैरह है वो इसके साथ आ रहे हैं, तो वहां ये पैसिव एब्जॉर्प्शन करता है। और जनरली जो है वो इनके अंदर ये कौन सा करेगा? एक्टिव ट्रांसपोर्ट करते हैं, जहां ग्लूकोज और एमिनो एसिड्स। क्लियर? तो मेनली ग्लूकोज और एमिनो एसिड्स का एब्जॉर्प्शन जो है वो कौन से मेथड से हो जाएगा? इनमें एक्टिव एब्जॉर्प्शन जो है वो उसके अंदर हो जाएगा। तो फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है 111। 111 in the given diagram what A, B and C depicts. इसमें से ए, बी और सी जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? तो ये आप डायग्राम देख सकते हैं। इस डायग्राम में आप एक चीज देखें, यहाँ जो है वो क्या हो रहा है, ये डायफ्राम जो है वो किसमें आ रहा है, वापस अपनी शेप में आ रहा है, वापस डोम शेप डायफ्राम हो रहा है। डायफ्राम का डोम शेप होने का मतलब थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम डिक्रीज होना, डिक्रीज वॉल्यूम होगा तो क्या करेगा, एक्सपायरेशन करेगा। क्लियर यहाँ तक? तो ये एक्सपायरेशन करने के लिए कौन-कौन से जो है वो इसमें कंडीशन रहेंगी। तो इनके अंदर आप देखिए, A air goes inside to lungs, inside जो है वो लंग्स के नहीं जा सकती, इंस्पायरेशन नहीं होगा क्योंकि डायफ्राम डोम शेप हो रहा है। क्लियर यहाँ तक? सेकंड में आप देखें, A air expelled from lungs, ये करेक्ट है, यहां तक बात सही है। B ribs and sternum return to original position, ये वापस डाउनवर्ड मूवमेंट करेगी रिब्स और sternum. Then C diaphragm relaxed and arced upward, diaphragm वापस रिलैक्स हो रहा है और अपवर्ड जो है वो डायरेक्शन में जो है वो इसका कर्व बन रहा है। तो सेकंड इसका इसके लिए करेक्ट ऑप्शन जो है वो सेकंड ही हो जाएगा, जो एक्सपायरेशन को जो है वो डिपिक्ट कर रहा है। क्लियर? उसके बाद आप देखें next question number 112, lymphatic system is an elaborated network of vessels which collect the lymph vessels जो है वो किसको कलेक्ट कर रहा है? लिम्फ वेसल्स जो है वो टिश्यू में निकलने वाले इंटरस्टिशियल फ्लूइड को या टिश्यू फ्लूइड को कलेक्ट करता है, और इसके साथ साथ ये जो है वो interstitial fluid, interstitial fluid cells के बीच बीच में जो फ्लूइड होता है उनको कलेक्ट कर रहा है। तो ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड और इसके साथ ही इंटरस्टिशियल फ्लूइड के साथ ही टिश्यू फ्लूइड को भी ये कलेक्ट कर रहा है। तो टिश्यू फ्लूइड और इंटरस्टिशियल फ्लूइड दोनों को कलेक्ट कर रहा है। करेक्ट आंसर इसका थर्ड हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट नेक्स्ट इसमें 113, in the ventricular diastole the A valve closes, this causes the heart sound B, choose the correct option for A and B. तो इसमें आप देखें हार्ट साउंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो हो रहा है उस कंडीशन में तो कौन सी हार्ट साउंड आती है, फर्स्ट हार्ट साउंड आती है लब साउंड, और वो कब आती है, जब दोनों एवी वाल्व यानी मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों क्लोज होते हैं तब लब साउंड आती है। और जब इनके अंदर सेकंड जो सेमी लूनर वाल्व क्लोज होते हैं तब डब साउंड आती है। क्लियर यहाँ तक? सेमी लूनर वाल्व जो है वो क्लोज होते हैं तो डब साउंड आएगी, मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज होते हैं तो लब साउंड आती है। ये किसकी बात कर रहा है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात कर रहा है। तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल जब होगा उस कंडीशन में, वेंट्रिकुलर डायस्टोल होने का मतलब है ब्लड फिल हो रहा है वेंट्रिकल में, उस कंडीशन में कौन से वाल्व जो है वो क्लोज होंगे, दोनों सेमी लूनर वाल्व जो है उठा के वो क्लोज होंगे, और सेमी लूनर वाल्व के क्लोज होने पर जो साउंड आएगी वो कौन सी साउंड होगी, वो डब साउंड होगी। तो ये इनके अंदर जो है वो इसके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट कि वेंट्रिकुलर डायस्टोल पे सेमी लूनर वाल्व ओपन ये क्लोज होंगे वापस, और साउंड कौन सी आएगी, डब साउंड आएगी। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट 114, 114 है, which of the following structures are situated only in the cortical region of the kidney. Kidney के कॉर्टिकल रीजन में नेफ्रॉन का कौन सा पार्ट होता है? तो कॉर्टिकल रीजन में अगर बात करें तो कॉर्टिकल रीजन में इस तरीके से ये किडनी की स्ट्रक्चर जो है वो इसमें अगर आप देखें तो किडनी की स्ट्रक्चर में ये कॉर्टिकल रीजन, ये यहाँ किडनी की स्ट्रक्चर है, उसमें एक तो इसका कॉर्टेक्स पार्ट है और दूसरा मेडुलरी पार्ट है। कॉर्टेक्स पार्ट में क्या क्या होंगे, एक तो मेल्पीजियन बॉडी होगी जिसके अंदर ग्लोमेरुलस और ग्लोमेरुलस और उसके साथ साथ बॉमेन कैप्सूल, ये मेल्पीजियन बॉडी बनाएंगे, पीसीटी, और उसके बाद हेनले लूप इसमें आएगा मेडुला में, और उसके बाद ये डीसीटी वापस कॉर्टेक्स में, और ये कलेक्टिंग डक्ट है वो मेडुला में। तो कॉर्टेक्स पार्ट में कौन कौन से हो गए, एक तो बोमेन कैप्सूल एंड ग्लोमेरुलस, ये दोनों तो क्या हो गए, ये दोनों मेल्पीजियन बॉडी होगी, तो मेल्पीजियन कॉर्पस के लिए मेल्पीजियन बॉडी ये इसमें प्रेजेंट होगा, पीसीटी भी इसी के अंदर कॉर्टेक्स में प्रेजेंट है, डीसीटी भी कॉर्टेक्स में प्रेजेंट होगी, लूप ऑफ हेनले ये मेडुला में और कलेक्टिंग डक्ट मेडुला में। तो ये पूछा following structure are situated only in cortical region, तो कॉर्टिकल रीजन में कौन कौन से हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, ये तीनों कॉर्टिकल रीजन में है, कलेक्टिंग डक्ट और हेनले लूप ये मेडुलरी रीजन में है। क्लियर? करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा इसका, फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 115, 115 है the first step in the urine formation is the filtration of the blood. Urine formation की फर्स्ट स्टेप क्या है? Filtration of the blood is carried out, which is carried by the A. A means किसके थ्रू होगी कैरिड आउट, किसके थ्रू किया जा रहा है ये फिल्ट्रेशन जो किया जा रहा है वो ग्लोमेरुलस करेगा, which is carried by the glomerulus and is called ultrafiltration. ये क्या होगा? Filtration and is called filtration. तो ये इनके अंदर जो है वो होगा किससे? ग्लोमेरुलस से, and is called filtration. On an average C millilitre of blood is filtered by kidney per minute. कितना होता है ये? लगभग जो है वो 1100 से 1200 एम एल, यानी 1/5 पार्ट जो है वो आपको ध्यान होगा। टोटल जो ब्लड है वो कितना मानते हैं? 5 लीटर ब्लड जो है वो इससे पंप हो रहा है, कार्डियक आउटपुट 5 लीटर, और उसका कितना परसेंट पार्ट? 20% या 1/5 पार्ट जो है वो किडनी के अंदर ट्रांसपोर्ट होता है। तो वो इसका कितना होगा? 5 लीटर का जो है वो लगभग ये 1100 से 1200 मिलीलीटर ब्लड जो है वो किडनी में पंप होता है। क्लियर यहाँ तक? जो कितना पार्ट है उसका 1/5 पार्ट है। तो क्या होना चाहिए? ए में क्या आना चाहिए? ग्लोमेरुलस, बी फिल्ट्रेशन, सी 1100 से 1200 एम एल और D 1/5 part. Second option जो है वो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद next question number 116, arrange the following steps of muscle contraction in the correct sequence of events. सबसे पहले जो है वो मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए क्या आएगा? नर्व इंपल्स आएंगे, और नर्व इंपल्स आने के बाद में वो नर्व इंपल्स जो है वो क्या करेंगे? एसिटिल कोलिन रिलीज करेंगे। नर्व इंपल्स आने के बाद में वो नर्व इंपल्स जो है वो सबसे पहली चीज जो है वो इनके अंदर क्या रहेगी? सबसे फर्स्ट नर्व इंपल्स जो है वो इनके अंदर आएंगे, तो नर्व इंपल्स आएंगे तो सेकंड जो है वो उस पर क्या आना चाहिए? फर्स्ट नंबर पे ये आएगा। उसके बाद जैसे ही नर्व इंपल्स आएंगे, नर्व इंपल्स आने के बाद ये न्यूरॉन जो है वो क्या करती है? ये न्यूरॉन के टीलोडेंड्रिया ये एसिटिल कोलिन रिलीज करेंगे, तो यहाँ एसिटिल कोलिन जो है वो रिलीज होगा, तो सेकंड नंबर पे आ जाएगा एसिटिल कोलिन का सिक्रीशन, ये सॉरी पहले सिक्रीशन होगा, एसिटिल कोलिन रिलीज करेंगे, सेकंड नंबर पे आएगा ये। और एसिटिल कोलिन रिलीज होने के बाद ही एसिटिल कोलिन है वो क्या करेगा? एसिटिल कोलिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएगा, जो किसके साथ? ये इनके अंदर जो है वो एसिटिल कोलिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बना देगा, ये थर्ड नंबर पे ये आ जाएगा।
और ये रिसेप्टर साइट ऑफ सार्कोलेमा, इसके साथ ये बाइंड होगा, और इसके साथ बाइंड होने के बाद जो है वो इनमें क्या करेगा, उसके बाद जो है वो spread of impulse over sarcolemma on T tubule. T tubule जो है सार्कोलेमा की, इसके ऊपर ये स्प्रेड हो जाएगा इंपल्स, और देन लास्ट में क्या होगा, इसके ऊपर ये इंपल्स जो है वो आने के बाद में ये कैल्शियम आयन को रिलीज करेगा, और कैल्शियम आयन रिलीज होने के बाद जो है वो क्या होता है, शॉर्टनिंग ऑफ सार्कोमियर। उसके बाद जो है वो सार्कोमियर शॉर्ट होगा। तो इसमें आप देख रहे हैं ये इनके अंदर जो है वो सबसे पहले सेकंड आ जाएगा, सेकंड के बाद क्या आएगा, सेकंड के बाद आएगा फोर्थ, फोर्थ के बाद जो है वो इसमें क्या रहेगा, फोर्थ के बाद जो है वो इसमें फर्स्ट रहेगा, पहले receptor site on sarcolemma, fourth के बाद जो है वो इसमें ये फर्स्ट आएगा, और उसके बाद जो है वो इसमें ये, अब ये इसके साथ एसिटिल कोलिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएगा। उसके बाद जो है वो ये सिक्स नंबर का ये होगा, ये इसके साथ रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएगा। रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स जब बन जाता है तो क्या होगा, इसकी पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर या सार्कोलेमा के ऊपर ये फैल जाएगा। तो ये आना चाहिए इसके बाद में सेवेंथ नंबर का। और उसके बाद जो है वो ये क्या करेगा, जैसे टी ट्यूब्यूल पे इंपल्स जो है वो कंडक्ट हो जाएंगे, स्प्रेड हो जाते हैं इंपल्स, उसके बाद वो क्या कर रहा था, उस कंडीशन में जो है वो ये कैल्शियम आयन को रिलीज करेगा। तो उसके बाद ये सिक्स नंबर पे ये होगा, और लास्ट जो है वो क्या होगा, कैल्शियम आयन रिलीज होने के बाद एक्टिन फिलामेंट जो है वो क्या करेंगे, एक्टिन फिलामेंट की एक्टिव साइट है वो फ्री हो जाएगी, जो मायोसिन के साथ जुड़ने के बाद मायोसिन उनको अपने ऊपर स्लाइड करवाएगा। तो मायोसिन के ऊपर जब एक्टिन फिलामेंट स्लाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, सार्कोमियर शॉर्ट हो जाएगा। तो उसके बाद जो है वो लास्ट क्या होना चाहिए, सार्कोमियर की शॉर्टनिंग। तो ये इनके अंदर सेवेंथ नंबर पे ये आ जाएगा। इसका मतलब सबसे पहले नर्व इंपल्स, सेकंड, सेकंड के बाद फोर्थ, फोर्थ के बाद सेकंड, सेकंड के बाद फोर्थ आ गया, और फोर्थ के बाद जो है वो क्या आएगा, सेकंड के बाद फोर्थ, फोर्थ के बाद में ये, ये आ जाएगा फर्स्ट, और उसके बाद इनके अंदर जो है वो ये आएगा, रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है वो उसके अकॉर्डिंग क्या जाएगा, सेकंड आंसर जो है वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है scapula is a triangular bone situated over. Scapula कौन सी है, अपनी पेक्टोरल गर्डल की बोन होती है जो अपने में सेकंड से लेकर सेवेंथ जो रिब्स होती है उनको डोर्सली कवर करती है। क्लियर यहां तक? तो क्या आ जाएगा, scapula is triangular bone situated Dorsal part of thorax between second to seventh ribs. तो ये इसके अंदर करेक्ट आंसर जो है वो फर्स्ट हो जाएगा इसका कि डोर्सल पार्ट को कवर कर रही है थोरेक्स के, जो कहां से कहां तक होती है, सेकंड से सेवेंथ रिब्स तक होती है। उसके बाद next question number 118, given below are different components of reflex, reflex arc. तो रिफ्लेक्स आर्क के लिए जो कंपोनेंट्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, यहाँ रिफ्लेक्स आर्क के लिए कंपोनेंट जो है वो इसमें ये जैसे सेंस ऑर्गन है, ये सेंस ऑर्गन या रिसेप्टर मान सकते हो इसको, रिसेप्टर कह दो, सेंस ऑर्गन कह दो। यहाँ से सेंसरी नर्व जो है वो इसकी इंफॉर्मेशन, यहाँ से सेंसरी नर्व जो है वो इसकी इंफॉर्मेशन लेके जाएगी स्पाइनल कॉर्ड में। ये यहाँ से स्पाइनल कॉर्ड या सीएनएस में जा रही है। सीएनएस जो है वो पहले इंटरन्यूरॉन, इंटरन्यूरॉन को, और इंटरन्यूरॉन जो है वो ये देगा मोटर न्यूरॉन को, और मोटर नर्व या मोटर न्यूरॉन जो है वो वापस इसको किसमें भेजेगा, इफेक्टिव, इफेक्टर ऑर्गन। तो ये वापस इफेक्टिव ऑर्गन या इफेक्टर ऑर्गन में भेजेगा। तो क्या पैसेज होगा, रिसेप्टर, सेंसरी नर्व, इसके बाद central nervous system, interneuron, motor nerve और इफेक्टर ऑर्गन। तो क्या आना चाहिए, सबसे पहले जो है वो कौन सा, सेंसरी रिसेप्टर, ये फर्स्ट। उसके बाद जो है वो कौन सा आएगा, सेंसरी नर्व से सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी रिसेप्टर से, तो ये फर्स्ट, ये सेकंड, और सेकंड के बाद जो है वो क्या आएगा, उसके बाद जो है वो ये सीएनएस नहीं दे रखा, तो क्या आना चाहिए, इंटरन्यूरॉन, तो थर्ड पे इंटरन्यूरॉन, और उसके बाद फोर्थ पे मोटर नर्व, फोर्थ पे मोटर नर्व और फिफ्थ पे इफेक्टर ऑर्गन। तो ये आ जाएगा इसमें सीक्वेंस जो है वो क्या है, सबसे पहले पाँच चार, तो five four second, five four second, third और फाइव फोर सेकेंड, और उसके बाद जो है वो क्या आएगा, थर्ड, और उसके बाद फिफ्थ, ये फर्स्ट, तो ये आ जाएगा सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है 119, the middle layer of human eye choroid contains and looks be in colour. तो जो मिडिल लेयर है वो क्या है, कोरोइड लेयर है। मिडिल लेयर जो कोरोइड लेयर है वो वस्कुलर लेयर होती है, और वस्कुलर लेयर क्यों है, क्योंकि ब्लड वेसल्स की सप्लाई जो है उसमें बनी रहती है, और कैसी दिखती है, दिखने में ये ब्लूइश कलर की होती है। क्लियर। तो करेक्ट आंसर जो है वो इसमें क्या आना चाहिए, blood vessels and colour bluish colour को रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट इसमें नेक्स्ट है 120 scala vestibuli, scala media and scala tympani of human ear contains. तो इंटरनल आई जो होती है, कोक्लिया जो है, उसके अंदर आपको ध्यान होगा अलग-अलग जो है वो इसके पार्ट बनते हैं। तो कोक्लिया के अंदर जो है वो इसमें इसके पार्ट बनेंगे कोक्लिया के, जिसमें क्या क्या रहेगा, ये इनके अंदर जो है वो स्केला वेस्टिबुलाई, उसके बाद ये स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई। तो ये स्केला वेस्टिबुलाई में पेरिलिम्फ, स्केला वेस्टिबुलाई में पेरिलिम्फ, इसमें एंडोलिम्फ, और स्केला टिम्पेनाई जो है उसके अंदर होगा पेरिलिम्फ। तो ये इनके अंदर जो है वो क्या होता है, स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला टिम्पेनाई जो है इन दोनों में पेरिलिम्फ और स्केला मीडिया में एंडोलिम्फ होगा। तो इसमें ही आप देखें perilymph, endolymph and perilymph respectively. First option इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। स्केला वेस्टिबुलाई में पेरिलिम्फ, इसमें एंडोलिम्फ और इसमें पेरिलिम्फ। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट 121, इसमें दे रखा thymus gland release hormone. Thymus gland है वो कौन सा हार्मोन रिलीज करती है? ये थाइमोसिन हार्मोन रिलीज करती है, क्योंकि टी थ्री, टी फोर और टी सी टी थायरोकैल्सिटोनिन ये किसके हार्मोन है? ये तीनों हार्मोन जो है वो थायराइड ग्लैंड के हार्मोन है। क्लियर यहाँ तक? टी थ्री, टी फोर और टी सी टी थायरोकैल्सिटोनिन ये थायराइड ग्लैंड के हार्मोन है, थाइमस ग्लैंड का हार्मोन है, वो इसमें कौन सा है? थाइमोसिन हार्मोन है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? थर्ड आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। 121, 22, कैल्सिटोनिन रिलीज फ्रॉम। कैल्सिटोनिन जो हार्मोन है वो है थायरोकैल्सिटोनिन, और थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन जो है वो किससे सिक्रीट होता है? थायरोक्सिन, थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होगा। तो ये थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन किससे सिक्रीट हो रहा है? थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होने वाला हार्मोन है जो कैल्शियम लेवल को मेंटेन करता है। क्लियर? तो ये कैल्शियम लेवल को डिक्रीज करता है और पैराथार्मोन कैल्शियम लेवल को इंक्रीज करता है। तो दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्ट हार्मोन है, पैराथायरॉइड का पैराथार्मोन और थायराइड ग्लैंड का कैल्सिटोनिन। क्लियर? ये इसके बाद आप देखें next 123, each testicular lobule contain 1 to 3 seminiferous tubule. Testicular lobule में 1 टू 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होंगी, तो करेक्ट आंसर इसका फोर्थ हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट 125, 124, 124 identify of, of A, B and C in the figure given below. A जो है वो इसमें क्या है? ए उगोनिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, बी जो है वो इसमें यहाँ इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये प्राइमरी oocyte है, और सी यहाँ सेकेंडरी oocyte को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ए तो क्या है? ए उगोनिया है, बी इनमें ये उगोनिया और बी जो है वो यहाँ प्राइमरी उसाइट है, ये प्राइमरी उसाइट, और सी जो है वो यहाँ सेकेंडरी उसाइट है, ये सेकेंडरी उसाइट है। तो करेक्ट आंसर जो है वो इसके अकॉर्डिंग क्या जाएगा, A oogonia, B primary oocyte, C secondary oocyte. तो सेकंड आंसर इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद आप देखें 125, 125 hormone releasing IUD among the following are, इनमें से हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है वो कौन सी है, एल एन जी ट्वेंटी जो है वो इनमें हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है। क्लियर यहाँ तक? प्रोजेस्टासेट और एल एन जी ट्वेंटी ये दोनों हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज होती हैं। 126, what did Miller obtain from the, from his experiment? Miller ने अपने एक्सपेरिमेंट में जो है वो किस चीज को ऑब्टेन किया था? मिलर ने सबसे पहले ग्लाइसिन, एलेनिन जैसे एमिनो एसिड जो है वो ऑब्जर्व किए थे। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है वो क्या जाएगा, एमिनो एसिड जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो ये इसमें करेक्ट आंसर है एमिनो एसिड। उसके बाद है 127, England in 1850s before industrialization set it was observed that there were, there were more white winged on trees than dark winged on melanized moths. However, in the collection carried out from the same area but after industrialization, that is in 1920, there were more dark winged moth in the same area. The proportion was reversed. तो ये प्रोपोर्शन है वो रिवर्स क्यों हो गया? पहले जो है वो कैसे थे, पहले व्हाइट विंग वाले मोथ जो है वो उस पे ज्यादा थे, उसके बाद अचानक से जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुआ नंबर्स किसकी इंक्रीज हो गई, इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट होने के बाद जो नंबर है वो अचानक से जो ब्लैक विंग मोथ थे उनकी नंबर्स है वो कंटिन्यू इंक्रीज होती गई। क्या कारण रहा इनका? नेचुरल सिलेक्शन, कि नेचर ने ब्लैक विंग वालों को जो है या डार्क विंग वालों को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, क्योंकि वो अपने आप को सेम बैकग्राउंड के कारण जो है वो प्रीडेटर बर्ड से अपने आप को बचा सके थे। क्लियर यहाँ तक? तो क्या होगा इसका करेक्ट जो है वो इसका आंसर क्या आना चाहिए, नेचुरल सिलेक्शन। तो नेचुरल सिलेक्शन के कारण जो है वो ये पॉसिबल हो सका। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है malarial parasite is introduced into the blood of man as a malarial parasite जो होता है प्लाज्मोडियम, वो किस फॉर्म में ह्यूमन बीइंग के अंदर एंटर करता है? तो ह्यूमन ब्लड के अंदर जो जा रहा है वो किस फॉर्म में जाएगा? जब कोई फीमेल एनाफिलिस जो पहले से इन्फेक्टेड है वो इन्फेक्टेड फीमेल एनाफिलिस किसी ह्यूमन का ब्लड सक करती है तो वो अपनी सलाइवा के साथ उस ब्लड के अंदर अपने स्पोरोजोइट को रिलीज करती है। तो कौन सी फॉर्म में रहते हैं उस टाइम उसकी सलाइवा में? उस सलाइवा के अंदर वो स्पोरोजोइट की फॉर्म में होते हैं और स्पोरोजोइट की फॉर्म में सलाइवा के अंदर वो उसको रिलीज करती है। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तो उसमें तो इसमें ये देखें आप, करेक्ट आंसर जो है वो क्या रहेगा इनमें, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्पोरोजोइट। क्लियर? तो ये इनके अंदर स्पोरोजोइट की फॉर्म में अपनी सलाइवा के साथ उन प्लाज्मोडियम को ह्यूमन के अंदर उसके ब्लड में रिलीज कर देती हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है 129, 129 सिरोसिस is, cirrhosis क्या होता है? ये जनरली लीवर सिरोसिस है। सिरोसिस क्या है? लीवर सिरोसिस होगा। और इस लीवर सिरोसिस में क्या होता है? लीवर सिरोसिस के अंदर जो है वो अल्कोहल के इफेक्ट के कारण जो है वो लीवर की डैमेजिंग होती है। तो लीवर की अल्कोहल के कारण डैमेजिंग को लीवर सिरोसिस कहेंगे। तो क्या है liver cirrhosis? Cirrhosis is alcohol related disease of liver. तो ये अल्कोहल रिलेटेड डिजीज होगी लीवर की, फर्स्ट इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक समझ में आ गया? अब इसके बाद आप देखें next 130, excessive doses of cocaine causes hallucination. Excessive dose अगर इसकी दे दी जाए कोकेन की, कोका एल्केलॉइड की एक्सेसिव डोज, तो क्या करेगा वो? हेलुसिनेशन जो है वो इससे कर देता है। तो इसके कारण जो है वो विभ्रम या हेलुसिनेशन हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो इसका फर्स्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखें 131, which of the following hormone is not a secretion product of human placenta. इनमें से कौन सा हार्मोन जो है वो प्लेसेंटा से सिक्रीट नहीं होता है? एलएच, ये हार्मोन जो है वो किसका हार्मोन है? पिट्यूटरी ग्लैंड का हार्मोन होता है। एलएच जो है वो एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड का हार्मोन है, और बाकी एचपीएल, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन ये तीनों ही प्लेसेंटा से सिक्रीट होते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। क्या पूछा इसमें? नोट पूछा ना कि following hormone is not a secretion, secretion product of human placenta. तो ह्यूमन प्लेसेंटा का सिक्रीशन जो है वो कौन सा नहीं है इनमें से? एलएच नहीं है, जो किससे सिक्रीट होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीट हो रहा है। क्लियर? तो ये इनमें पिट्यूटरी ग्लैंड का हार्मोन है। उसके बाद आप देखें 132, what is true about cleavage in the fertilized egg in human. Human में फर्टिलाइज्ड एग के क्लीवेज के लिए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? फर्स्ट स्टेटमेंट है it start while the egg is in fallopian tube, यही पहला स्टेटमेंट इसका करेक्ट स्टेटमेंट है। क्लियर? सेकंड में दे रखा है start when the egg reaches uterus, गलत है, फेलोपियन ट्यूब में स्टार्ट होगा। It is very slow mitosis, गलत है, फास्ट होता है। It is identical to the normal mitosis, normal mitosis की तरह भी नहीं होता क्योंकि इनमें इंटरफेज जो है वो शॉर्ट होती है। क्लियर? तो फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर? तो ये इसमें फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका तो ये करेक्ट आंसर जो है वो फर्स्ट हो गया इसका। अब इसके बाद आप देखें next 133, progesterone pill helps in preventing pregnancy by not allowing. जो प्रोजेस्टेरोन दिए जाते हैं वो प्रोजेस्टेरोन पिल्स के रूप में जो गोलियां दी जा रही हैं, ओरल पिल्स जो दी जा रही हैं, वो क्या करती हैं, ओव्यूलेशन को स्टॉप कर देती हैं। ओरल पिल्स जो है वो क्या कर रही हैं, ओव्यूलेशन को स्टॉप कर देती हैं। तो ये ओवा फॉर्मेशन एंड ओव्यूलेशन इसको नहीं होने देती। तो ओवा फॉर्मेशन एंड ओव्यूलेशन नहीं होने के कारण जो है वो प्रेगनेंसी नहीं होगी। क्लियर? तो फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद आप देखें next 134, in human female oogenesis start. Human female में ऊजेनेसिस जो है वो कब स्टार्ट हो जाती है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही स्टार्ट हो जाती है। तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में स्टार्ट होने का मतलब बिफोर बर्थ। सेकंड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाता है कि इनके अंदर कब हो जाती है, बर्थ से पहले ही जो है वो ऊजेनेसिस इसमें स्टार्ट हो जाएगी। क्लियर? तो फर्स्ट ये सेकंड ऑप्शन जो है वो इसके लिए करेक्ट हो जाएगा, before birth. Next, R U four eighty six is an example of, R U four eighty six जो है वो जनरली माइफेस्ट्रोन होता है। ये माइफेस्ट्रोन जो है वो किसके लिए होता है, एबॉर्ट करवाने के लिए जो पिल्स दी जाती हैं वो होती है। ये एबॉर्शन के लिए जो अचानक जो है वो अगर कोई प्रेगनेंसी हो गई है उस कंडीशन में उसको एबॉर्ट करने के लिए जो पिल्स दी जाती हैं वो पिल्स जो है वो are you four eighty six है, माइफेस्ट्रोन, जो किसका एग्जाम्पल है, एम टी पी का एग्जाम्पल है ये। एम टी का मतलब मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। तो ये प्रेगनेंसी को मेडिकली टर्मिनेट करने के लिए होती है, जो इसका फर्स्ट ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? तो ये इसमें फर्स्ट ऑप्शन हो गया। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है 136, the test tube baby program employs which one of the following techniques. Test tube baby program में क्या होता है, जहां फर्टिलाइजेशन जो है वो इन विट्रो किया जा रहा हो। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन अगर किया जा रहा है तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में जो मेल फीमेल गैमीट्स है उनका फ्यूजन इन विट्रो करवाया जाता है, उसी को कहते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी। तो इन विट्रो फर्टिलाइज करने के बाद उसके अंदर जो जाइगोट होता है उस जाइगोट को फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर देते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन से फर्टिलाइज करने के बाद जाइगोट को उस फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर देना, वो क्या होगा? टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम का पार्ट है। क्लियर यहाँ तक? तो क्या आना चाहिए इसमें? इसमें करेक्ट आंसर उसके अकॉर्डिंग आएगा सेकंड, जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, क्योंकि बाकी जो हो रहे हैं इनके अंदर वो सारे इन वीवो फर्टिलाइजेशन है। बाकी सारे जो फर्टिलाइजेशन है ये भी गिफ्ट कराया जाता है, वो भी इन वीवो फर्टिलाइजेशन है, ये भी इन वीवो फर्टिलाइजेशन है और ये भी इन वीवो फर्टिलाइजेशन है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इनमें से कौन सा है? जेड आई एफ टी जो है वो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है, जो टेस्ट ट्यूब बेबी का एक पार्ट है। क्लियर? तो ये इस टेक्निक में टेस्ट ट्यूब बेबी टेक्निक के अंदर होता है। Next 137, antihistamine drug is effective in. Antihistamine drugs है वो किसमें इफेक्टिव है? एलर्जी के अंदर जो है वो ये इफेक्टिव होती है। तो करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग जो है वो क्या आ जाएगा, इसका एलर्जी हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा कि एंटीहिस्टामिन ड्रग्स है वो एलर्जी में इफेक्टिव होती है। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है इसमें 138, surgical removal of thymus of a newborn shall result in failure to produce. अगर थाइमस ग्लैंड को रिमूव कर दें तो थाइमस का काम क्या है? टी लिम्फोसाइट्स को मैच्योर करना। तो ये टी लिम्फोसाइट्स की मैच्योरेशन करती हैं। तो इनमें क्या दे रखा है? न्यूबॉर्न में अगर इसको रिमूव कर दें, what is the result in failure to produce, क्या बनना बंद हो जाएगा इसमें? टी लिम्फोसाइट्स की फॉर्मेशन नहीं हो पाएगी। तो करेक्ट आंसर इसका क्या आ जाएगा? इसके अकॉर्डिंग थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है वो उसमें cell mediated immunity is provided by, cell mediated immunity कौन सी प्रोवाइड करती है? टी लिम्फोसाइट्स प्रोवाइड करती है, जो किससे बनती है? थाइमस ग्लैंड से बनती है। तो ये क्या आ जाएगा इनमें? थाइमस सेल्स। करेक्ट आंसर जो है वो थाइमस सेल्स और थाइमोसाइट्स हो जाएंगे। क्लियर? उसके बाद आप देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट है 140, Darwin was inspired by. Darwin किससे इंस्पायर्ड थे? ये माल्थस की पॉपुलेशन थ्योरी से इंस्पायर हुए थे और उसके अकॉर्डिंग इन्होंने origin of new species theory जो है वो दी थी। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए इसमें? माल्थस। तो ये इसमें सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? उसके बाद आप देखें next 141, what is true about mutations. Mutations के लिए ट्रू कौन सा है? क्या होता है mutations? Non directional and random changes आते हैं। Non directional and random changes जो आएंगे वो म्यूटेशन होंगे। क्लियर? तो थर्ड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा, नॉन डायरेक्शनल एंड रैंडम होंगे। 142, the chance of elimination of genes from a small population is an example of. पहले से ही एक स्मॉल पॉपुलेशन है, उस स्मॉल पॉपुलेशन में से एक नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स है वो वहाँ से अगर निकल जाए तो वहाँ क्या हो जाएगी, पॉपुलेशन जो है वो स्मॉल हो जाएगी और जीन पूल की वैल्यू चेंज हो जाएगी। इस कंडीशन में स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर इस तरीके से अगर जीन पूल की वैल्यू चेंज होती है तो वो क्या होता है, जेनेटिक ड्रिफ्ट होगा। तो करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए इसका, फोर्थ आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, जेनेटिक ड्रिफ्ट। क्लियर? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ। उसके बाद आप देखें next 143, domestication of honey bee is called. Honey bee का डोमेस्टिकेशन जो है वो क्या होता है, एपीकल्चर। तो हनी बी का डोमेस्टिकेशन एपीकल्चर होगा। उसके बाद next, next 144, fish used in biological control of mosquito is. Mosquito का बायोलॉजिकल कंट्रोल करने के लिए जो फिश यूज होती है वो कौन सी होती है, मिनोज, गैम्बूसिया, ट्राउट, ये लार्वीवोर्स फिश होती है। ये सारी लार्वीवोर्स फिश है जो क्या करती है, मॉस्किटो के लार्वा को खत्म कर देती है। क्लियर यहाँ तक? तो मॉस्किटो का बायोलॉजिकल कंट्रोल अगर करना है तो पानी के अंदर किनको छोड़ देते हैं, उस कंडीशन में ये इस तरह की फिशेस को, गैम्बूशिया, मिन्नो, ट्राउट, इस तरह की फिशेस को उसमें छोड़ देते हैं ताकि वो मॉस्किटो के जो लार्वा बन रहे हैं उन लार्वा को ही वो खत्म कर दे। क्लियर? तो करेक्ट आंसर जो है वो उसके अकॉर्डिंग क्या आना चाहिए, गैम्बूशिया फिश जो है वो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट। क्लियर? तो ये इसमें correct answer first. Next question 145, which among us the following is used in raising super milk cows? Super milk cows है उनके अंदर उसको रेज करने के लिए, उसको इंक्रीज करने के लिए जो है वो क्या टेक्निक्स यूज हो सकती है। इनमें जो टेक्निक्स यूज होती है उनमें होती है artificial insemination with pedigree bull. एक पेडिग्री बुल जो है उससे आर्टिफिशियल इंसेमिनेट कर दिया जाए, या फिर एम्ब्रियो ट्रांसप्लांटेशन से, एक super ovulation of high yielding cow, high yielding cow का सुपर ओव्यूलेशन, सुपर ओव्यूलेशन में क्या होता है, मल्टीपल ओवा जो है वो उसके जो है वो तैयार करना उसमें, वो अगर करवाया जाए तो ये सारे जो है वो क्या होंगे, ये इसके अंदर जो है वो सुपर मिल्क काउ जो है उसके इंक्रीज करने में हेल्प करेंगे। तो सारी टेक्निक जो है वो उसके लिए इंपॉर्टेंट होगी। तो ऑल ऑफ the above ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। क्लियर? उसके बाद है 146, 146 है मैच द कॉलम। इसमें कॉलम मैचिंग करवानी है आपको। तो स्क्वैमस एपिथेलियम जो है वो इनमें से कहाँ होगी, स्क्वैमस एपिथेलियम जो प्रेजेंट होगी वो ग्लोमेरुलस में प्रेजेंट होगी।
ग्लोमेरुलस की जो कैपिलरी है, क्योंकि वहां कैपिलरी है और कैपिलरी में ध्यान होगा आपको एंडोथीलियम जो होती है वो क्या होती है, एंडोथीलियम जो है वो सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम से ही बनी होती है। तो एंडोथीलियम होगी इसकी, तो इसके साथ ई आ जाएगा। ब्रश बोर्डेड क्यूबॉइडल एपिथेलियम है, ये किसमें होगी, तो brush bordered cuboidal epithelium PCT में होगी, जो क्या करती है वहां सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन करवाती है। ट्रांजिशनल एपिथेलियम जो होती है वो यूरेथ्रा में, यूरिनरी ब्लैडर में, यूरेटर में, इनके अंदर ट्रांजिशनल एपिथेलियम होती है, तो यूरेथ्रा आ जाएगा। क्यूबिकल एपिथेलियम या क्यूबॉइडल एपिथेलियम है वो डक्ट ऑफ ग्लैंड्स में। तो इसके अकॉर्डिंग जो है वो करेक्ट किया जाएगा, ए के साथ ई, फिर ई के बाद E H, E H F G, E H F G कौन से में आ रहा है, ई एच एफ जी, ये थर्ड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा, ई एच एफ जी। तो ये इसमें ई, फिर उसके बाद ये इसके साथ एच, फिर एफ, फिर जी, तो ये आ जाएगा थर्ड ऑप्शन करेक्ट। क्लियर। उसके बाद आप देखें 147, 147 है which of the following point can't be taken as distinguishing feature between male and female cockroach. Male और फीमेल कॉकरोच को डिस्टिंग्विश करने के लिए, डिफ्रेंशिएट करने के लिए इनमें से कौन से कैरेक्टरिस्टिक फीचर को नहीं लिया जा सकता। क्लियर। तो इनके अंदर आप देखें, पहला दे रखा है presence of anal style. Anal style ले सकते हैं क्योंकि एनल स्टाइल जो है वो मेल के अंदर प्रेजेंट होगी, फीमेल कॉकरोच में नहीं होती। Presence of caudal style, caudal style भी किसको कहेंगे, एनल स्टाइल को ही कोडल स्टाइल कह रहे हैं, ये भी करेक्ट है। सी है presence of anal cerci, anal cerci male female दोनों के अंदर प्रेजेंट है, इसलिए उसको डिस्टिंग्विशिंग फीचर नहीं मान सकते, तो ये सी नहीं होगा। प्रेजेंस ऑफ टिटिलेटर, टिटिलेटर जो होता है वो कॉकरोच का जो राइट फेलोमियर है उस राइट फेलोमियर का पार्ट है जो किसमें होता है, मेल में होता है, फीमेल में नहीं होता। समझ में आ गई। शुडोपेनिस, टिटिलेटर ये किसके होंगे, मेल फेलोमियर में होते हैं, फीमेल में ये नहीं होते, तो ये भी इसके लिए करेक्ट है। तो कौन सा इसके लिए नहीं लिया जा सकता, can't be taken, can't be taken it means only C. C वाला जो है वो इसको डिफ्रेंशिएट नहीं करता, बाकी सारे एक दूसरे को मेल फीमेल को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। क्लियर। उसके बाद आप देखें next 148 figure A and B are. A और बी जो है वो क्या है, ये ए फिगर है, ये बी फिगर है। ए फिगर में आप देख रहे हो कि cells and fibres are arranged in a specific orientation, but in B these are not arranged in specific orientation. It means A Dense regular and B dense irregular connective tissue है। तो ये इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या आना चाहिए इसके हिसाब से, फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। A is dense regular and B is dense irregular connective tissue. Clear? तो फर्स्ट ऑप्शन इसके करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद आप देखें next 149, number of hepatic gastric caeca in cockroach are. Cockroach में हिपेटिक सिकी या गैस्ट्रिक सिकी जो कहाँ होती है, मिडगट और फोरगट, इन दोनों के जंक्शन पे होती है। तो फोरगट मिडगट के जंक्शन पे जो हिपेटिक सिकी या गैस्ट्रिक सिकी है वो नंबर्स में कितनी होती है, सिक्स टू एट होती है। तो ये सिक्स टू एट हिपेटिक सिकी जो है वो इनके अंदर प्रेजेंट होगी। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा इसका, सेकंड ऑप्शन है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर? तो इसमें ये हो गया। इसके बाद नेक्स्ट देखें last question number 150, select the correct statement regarding the specific disorder of muscular और स्केलेटल सिस्टम। मस्कुलर स्केलेटल सिस्टम के लिए जो डिसऑर्डर है उनके अंदर आपको करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट है myasthenia gravis, auto immune disorder which inhibit sliding of myosin filament. Myosin filament के स्लाइडिंग को ये इनहिबिट नहीं कर रहा है। मायस्थेनिया ग्रेविस क्या होती है, डीजनरेट हो जाती है टाइम के अकॉर्डिंग, तो वो मायस्थेनिया ग्रेविस होती है। सेकेंड है इनमें गाउट, तो ये इनमें इनकरेक्ट हो गया। Gout, inflammation of joints due to extra deposition of calcium, calcium के एक्स्ट्रा डिपोजिशन से नहीं होते। गाउट किसके कारण होता है, यूरिक एसिड के डिपोजिशन के कारण होता है। गाउट डिजीज जो है वो किसके कारण होगी, यूरिक एसिड के कारण होती है, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। Muscular dystrophy, age related shortening of muscles, muscles की शॉर्टनिंग नहीं होती, मसल्स के अंदर डेस्ट्रोफिन प्रोटीन नहीं होने के कारण जो है वो मसल्स के अंदर कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन या इसके अंदर जो उसकी फंक्शनिंग है वो प्रॉपर नहीं हो पाती, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। Osteoporosis, decrease in bone mass and higher chances of fracture with advancing age, age बढ़ने के साथ साथ फ्रैक्चर के चांसेस बढ़ जाते हैं और डिक्रीजिंग इन बोन मास, ये इसके लिए करेक्ट है। तो करेक्ट पूछा इसमें कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन जो है वो इसके लिए करेक्ट हो गया। क्लियर यहाँ तक आ गया समझ में? ये आपके दंगल 5 का सॉल्यूशन है। क्लियर? उम्मीद है आप सभी का शानदार पेपर हुआ होगा। और अब टाइम भी यही है कि इस टाइम जितना हो सके उतना जो है वो सारे 100% जो है वो आपकी स्कोरिंग होनी चाहिए। ठीक है, all the best, thank you.
Hello students, स्वागत है आपका आज के इस VIDEO SOLUTION के अंदर।
Myself Lalit Soni, team botany CLC Sikar. आज बच्चों हम लोग दंगल जो अपने यहाँ पे Test Series है इसमें सॉल्यूशन करने जा रहे हैं दंगल नंबर 5 का, जिसमें बॉटनी का जो पेपर है जो कि Full Syllabus का है उसके बारे में बच्चों हम डिस्कस करेंगे। पूरा पेपर अपना एग्जाम ओरिएंटेड है, NEET ओरिएंटेड है, तो उम्मीद है आपने पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। चलिए इसका अपन सॉल्यूशन करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं question number 151, choose incorrect option about features of living organisms. सजीवों के लक्षणों के संदर्भ में गलत विकल्प का चयन कीजिए। Growth is seen only up to a certain age in animal. जंतुओं में एक निश्चित आयु तक वृद्धि देखी जाती है। बिल्कुल बच्चों, जंतु जो होते हैं, एनिमल्स जो होते हैं, एनिमल्स के अंदर लिमिटेड ग्रोथ होती है। हर जंतु के अंदर अपन कह सकते हैं जो वृद्धि है, जो ग्रोथ होती है, वो बच्चों एक पर्टिकुलर एज तक होती है। जैसे मान लो अपन ह्यूमन की बात करें तो ग्रोथ आप कह सकते हैं 20 साल तक होती है, 22 साल तक होती है, उसके बाद आप जो बच्चों कह सकते हैं यहाँ पर ग्रोथ नहीं होती है। तो बिल्कुल यहाँ पे सही स्टेटमेंट है। Sum total of all the chemical reactions occurring in our body is metabolism. हमारे शरीर में होने वाली सभी रासायनिक प्रतिक्रियाओं का योग उपापचय है। जैसे ये मान लो बच्चों अपने पास में जीवित कोशिका है, तो इस जीवित कोशिका के अंदर, इस लिविंग सेल के अंदर बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस प्रेजेंट होती है। जितनी भी केमिकल रिएक्शंस यहाँ पे है, सपोज ए से बनता है बी, बी से बनता है सी, सी से बनता है डी, जितने भी लिविंग सेल में जो केमिकल रिएक्शंस होती है उनका जो टोटल होता है उसको हम लोग बच्चों क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म। इसमें कुछ रिएक्शंस जो है वो कैटाबॉलिक होती है और कुछ रिएक्शन एनाबॉलिक होती है। मतलब कुछ रिएक्शन के अंदर सबस्टांस का ब्रेकडाउन होता है, सबस्टांस टूटता है, वो कैटाबॉलिक रिएक्शन है। एंड कुछ रिएक्शंस के अंदर सबस्टांस आपस में ऐड होते हैं, वो बच्चों यहाँ पर एनाबॉलिक रिएक्शन है। तो अपन कह सकते हैं कैटाबॉलिक एंड एनाबॉलिक जितनी भी रिएक्शंस है उनको आप एक साथ क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म कहते हैं। All non living objects are capable in reproduction. ये बच्चों यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट है। रिप्रोडक्शन जो है आप कह सकते हैं ये ऐसा कैरेक्टर है जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर होता है। हाँ, अपन ऐसे भी नहीं कह सकते कि सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोडक्शन शो करते हैं, ये स्टेटमेंट बच्चों यहाँ पे गलत होगा। जैसे मान लो म्यूल है, उसमें रिप्रोडक्शन नहीं होता, लाइगर रिप्रोडक्शन नहीं होता, वर्कर हनीबी रिप्रोडक्शन नहीं होता, स्टेराइल ह्यूमंस में रिप्रोडक्शन नहीं होता। तो अपन कह सकते हैं कि रिप्रोडक्शन लिविंग ऑर्गेनिजम्स का कैरेक्टर है, ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टर नहीं है। तो यहाँ पे बच्चों क्या बोल रहा है कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट होते हैं, वो भी कैपेबल है रिप्रोडक्शन के लिए। ये बच्चों स्टेटमेंट यहाँ पे आप कह सकते हैं रॉन्ग हो गया।
In unicelled organisms we are not clear about the uses of terms like growth and reproduction. हम एक कोशिकीय जीवों में वृद्धि और प्रजनन जैसे पदों के उपयोग के संदर्भ में स्पष्ट नहीं है। बिल्कुल सही बात है। जैसे मान लो बच्चों यहाँ पर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, सपोज कोई बैक्टीरिया है या फिर कोई अमीबा है, ये बैक्टीरिया अगर डिवीजन करता है तो आप कह सकते हैं एक बैक्टीरिया से बन गए दो बैक्टीरिया। तो देखो बच्चों यहाँ पे नंबर ऑफ सेल इंक्रीज हो रही है और हम लोग क्या बोलते हैं कि नंबर ऑफ सेल का इंक्रीज होना ये ग्रोथ कहलाता है, it is called growth. लेकिन देखो बच्चों यहाँ पे नंबर ऑफ सेल जो है वो भी इंक्रीज हो रही है और यहाँ पर हर सेल एक इंडिविजुअल है, मतलब यहाँ पे जो इंडिविजुअल्स है उनके नंबर भी बढ़ रहे हैं और सेल के नंबर भी बढ़ रहे हैं, तो सेल के नंबर का इंक्रीज होना ये ग्रोथ है, इंडिविजुअल के नंबर का इंक्रीज होना ये रिप्रोडक्शन है। तो अपन कह सकते हैं कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनमें बिल्कुल ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन में डिफरेंस नहीं होता, दोनों यहाँ पर एक ही चीज है, दोनों इंक्लूजन कैरेक्टर है। तो बच्चों आपको यहाँ पे इनकरेक्ट ऑप्शन पूछा था, इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन। ये यहाँ पे स्टेटमेंट इनकरेक्ट है जो आपको पूछा था। Next 152 number question, the kingdom having no specific boundaries. बच्चों ऐसा किंगडम जिसमें कोई स्पेसिफिक बाउंड्री नहीं है, ये लाइन एनसीईआरटी की है प्रोटिस्टा के अंदर। Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ये पांच किंगडम होते हैं। In this five kingdoms Protista एक ऐसा अपने पास किंगडम है जिसकी लिमिटेशंस जो है वो क्लियर नहीं है। बच्चों प्रोटिस्टा के अंदर जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं वो फोटोसिंथेटिक भी हो सकते हैं, नॉन फोटोसिंथेटिक भी हो सकते हैं। आप कह सकते हैं वो जो ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे होते हैं वो फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, नॉन फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, ऑटोट्रोपिक भी हो सकते हैं, हेटेरोट्रोपिक भी हो सकते हैं, कीमोट्रोपिक भी हो सकते हैं, पैरासाइट भी हो सकता है, सेप्रोफाइट भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि बच्चों इसके अंदर जो बाउंड्रीज है वो स्पेसिफिक नहीं है। चलो तो यहाँ पे बात किसकी चल रही है? प्रोटिस्टा की चल रही है। And showing diverse mode of nutrition present in. तो ये जो बच्चों अपने पास में प्रोटिस्टा है जिसके अंदर न्यूट्रिशन का डाइवर्स मोड है, मतलब यहाँ पे ऑटोट्रोपिक भी है और हेटेरोट्रोपिक भी है। मोस्टली एक्वाटिक हैबिटेट, बिल्कुल अपन कह सकते हैं कि जो प्रोटिस्टा है वो बच्चों मेनली कौन से हैबिटेट के अंदर होते हैं? एक्वाटिक हैबिटेट के अंदर होते हैं। ट्रांसडक्शन ऑल्सो नहीं बच्चों, ट्रांसडक्शन बेसिकली जो है वो प्रोकैरियोटिक का कैरेक्टर है, वो बैक्टीरिया का कैरेक्टर है। Only parasite mode of nutrition, only के आने से बच्चों ये रॉन्ग हो गया। पैरासाइट भी हो सकता है, सेप्रोफाइट भी हो सकता है। सेवेंटी एस राइबोसोम, बच्चों यहाँ पे याद रखना ये प्रोटिस्टा की बात कर रहा है जो कि एक यूकैरियोटिक है, और इस यूकैरियोटिक में आप कह सकते हैं राइबोसोम जो है वो सेवेंटी एस होता है, जरूरी नहीं है यहाँ पर एटी एस राइबोसोम भी अवेलेबल होता है, और मेनली राइबोसोम यहाँ पे होते ही कैसे हैं, एटी एस होते हैं। तो बच्चों यहाँ पे इसका करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो कौन सा होगा, फर्स्ट ऑप्शन। ये मेनली कैसे होते हैं, एक्वाटिक होते हैं।
नेक्स्ट 153, साइटोटैक्सोनॉमी इंक्लूड, कोशिका वर्गीकी में सम्मिलित किया गया है। बिल्कुल बच्चों अपने, अ, एनसीईआरटी में जो इलेवेंथ की एनसीईआरटी है उसके थर्ड चैप्टर में दिया हुआ है। साइटोटैक्सोनॉमी में किसको इंक्लूड करते हैं? क्रोमोसोम के नंबर को, बिल्कुल सही बात है। स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम को, बिल्कुल सही बात है। भी क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर कैसी है, एक्रोसेंट्रिक है, टीलोसेंट्रिक है, सब मेटासेंट्रिक है, मेटासेंट्रिक है, क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर कैसी है इसको भी हम इंक्लूड करते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए को इन्वॉल्व नहीं करते, तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। 154, how many given pairs are correctly matched, दिए गए युग्म में से कितने सही सुमेलित है। Production of antibiotic, virus and fungi, बच्चों फंजाई के थ्रू एंटीबायोटिक का प्रोडक्शन होता है, लेकिन वायरस के थ्रू एंटीबायोटिक का प्रोडक्शन नहीं होगा। Preparation of bread and beer, बिल्कुल यीस्ट जो है आप कह सकते हैं इससे ब्रेड भी बनती है और बियर भी बनती है, इसको बोलते हैं brewer's yeast and baker's yeast. Cell wall of fungi, chitin and polysaccharide, बिल्कुल सही बात है, एनसीईआरटी की लाइन है कि जो बच्चों सेल वॉल है फंजाई की वो काइटिन से बनती है एंड पॉलीसेकेराइड से बनती है। Smut disease of mustard Ustilago, बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं मस्टर्ड नहीं, यहाँ पे वीट होता है, इसके अंदर ये स्मट डिजीज करता है। Used in study of genetic work Neurospora, बिल्कुल सही बात है बच्चों। बायोजेनेटिक वर्क के लिए आप कह सकते हैं एनिमल किंगडम के अंदर ड्रोसोफिला का यूज होता है और प्लांट किंगडम के अंदर न्यूरोस्पोरा का यूज होता है। तो यहाँ पे कितने स्टेटमेंट करेक्टली मैच है, आप कह सकते हैं ए बच्चों यहाँ पर मिसमैच हो गया वायरस की वजह से, बी मैच है, सी मैच है, डी मिसमैच है और ई बच्चों यहाँ पर क्या है, मैच है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। ठीक है, ये बच्चों यहाँ पे करेक्टली मैच्ड है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, question number 155, archegonium of Selaginella and Equisetum develop. Selaginella व इक्विसिटम की आर्किगोनिया का विकास होता है। बच्चों सिलेजिनेला और इक्विसिटम दोनों आप यहाँ पे कह सकते हैं टेरिडोफाइटा है। ये क्या है, टेरिडोफाइटा है। हाँ, वो अलग बात है कि जो सिलेजिनेला है ये बच्चों यहाँ पर हेटेरोस्पोरस है और जो इक्विसिटम है वो आप कह सकते हैं होमोस्पोरस है। बच्चों हेटेरोस्पोरस कौन से कौन से हैं, मार्चिलिया, एजोला, सिलेजिनेला, साल्विनिया और आइसोएट्स, ये यहाँ पे हेटेरोस्पोरस होते हैं। बाकी सारे कैसे होते हैं, होमोस्पोरस होते हैं। चलो कोई बात नहीं। ये जो यहाँ पे है इसमें आर्किगोनिया का डेवलपमेंट किसमें होगा बच्चों, आर्किगोनिया जो है वो पाया जाता है टेरिडोफाइटा के अंदर गेमेटोफाइट में, और टेरिडोफाइटा जो है इसका आप कह सकते हैं जो गेमेटोफाइट है इस गैमेटोफाइट को हम लोग क्या कहते हैं? प्रोथेलस कहते हैं। तो चाहे तो बच्चों सिलेजिनेला हो, चाहे इक्विसिटम हो, मतलब चाहे तो हेटेरोस्पोरी हो चाहे होमोस्पोरी हो, दोनों ही कंडीशन के अंदर यहां पर जो आर्किगोनियम है वो होती है गैमेटोफाइट में, मतलब प्रोथेलस में। यहां पे लिखा है megaspore and prothallus, no, only on prothallus, बिल्कुल सही है। Only in megaspore, no, in sporophyte phase of both plant, बच्चों स्पोरोफाइट में नहीं गैमेटोफाइट में होता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया, केवल प्रोथेलस के अंदर। Next, gymnosperms are called naked seeded plant. अनावर्त बीजी पौधों को नग्न बीजी पौधा कहा जाता है, क्यों? बच्चों अपने को पता है जिम्नोस्पर्म के अंदर यहाँ पे टू वर्ड है। बेसिकली जिम्नोस्पर्म यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं इसमें एक तो क्या होता है जिम्नियस, और दूसरा बच्चों यहाँ पे वर्ड क्या है स्पर्मा। जिम्नियस का मतलब क्या होता है? नेक्ड, खुला, ओपन। और बच्चों स्पर्मा का मतलब यहाँ पे क्या है? सीड, मतलब ऐसे प्लांट जिनके सीड नेक्ड है। बच्चों नेक्ड क्यों है? क्योंकि सीड जो है वो चारों तरफ फ्रूट वॉल से, ओवरी वॉल से कवर नहीं होते। तो यहाँ पे लिखा है their seeds are not surrounded by ovary wall, बिल्कुल सही है। Integument surrounding their seeds is thin, no बच्चों यहाँ पे जो इंटेग्यूमेंट सीड का है वो थिन है, ऐसा कोई इसका रीजन नहीं है। Seeds are produced inside the fruit, बच्चों फ्रूट तो यहाँ पर बनता ही नहीं है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Next, select the wrong statement for ascomycetes. Ascomycetes के लिए गलत कथन का चुनाव कीजिए। They are saprophytic, decomposer, parasitic और कॉप्रोफिलस, बिल्कुल सही बात है बच्चों। एस्कोमाइसिटीज यहां पर जो है वो इस टाइप की कंडीशन शो करते हैं। Asexual reproduction take place by zoospore और एप्लेनोस्पोर, नहीं बच्चों यहां पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो जूस्पोर से नहीं होता, एप्लेनोस्पोर से नहीं होता है, बल्कि किससे होता है? कोनिडिया से होता है। Ascospore are produced endogenous in ascus, बिल्कुल सही बात है। जो बच्चों यहां पर एस्कस है उस एस्कस के अंदर फॉर्मेशन किसका होता है? आप कह सकते हैं एस्कोस्पोर का होता है। Aspergillus contain ascocarp during sexual reproduction, बिल्कुल एस्परजिलस में एस्कोकार्प लैंगिक प्रजनन के दौरान पाए जाते हैं। तो बच्चों बिल्कुल यहाँ पर ये सही स्टेटमेंट है। यहाँ पे पूछा आपको रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा हो गया? सेकंड हो गया। Answer is second option. Next 158, statement is wrong for given figure. ये बच्चों आपके पास में एक डायग्राम है, इस डायग्राम को देख के आपको ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग है।
फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो बच्चों आपके सामने डायग्राम है, आप कह सकते हैं एक मोनोकोट प्लांट का डायग्राम है। देखते हैं D is a triploid structure of seed. D यहां पर जो है वो ट्रिप्लोइड स्ट्रक्चर है, बिल्कुल देखो बच्चों डी यहां पर क्या है, एंडोस्पर्म की कवरिंग है। ये तो बच्चों यहां पर एंडोस्पर्म है और ये क्या हो गया, एंडोस्पर्म की कवरिंग। इसको आप लोग कहते हैं एल्यूरोन लेयर। और बच्चों एल्यूरोन लेयर भी कैसी होती है, एंडोस्पर्म की तरह थ्री एन होती है। B is represent one large cotyledon called scutellum, बिल्कुल सही बात है। ये देखो बच्चों यहाँ पर जो आप बी देख रहे हो ये एक बड़ा कोटिलिडन है, मोनोकोट के अंदर एक ही कोटिलिडन होता है, ठीक है, आप कह सकते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्कूटेलम कहते हैं। C is represent coleoptile of seed. बच्चों यहाँ पर सी जो है वो कोलियोप्टाइल नहीं होता बल्कि कोलियोराइजा है। ये बच्चों यहाँ पे प्लूमुल है, प्लूमुल की कवरिंग क्या होती है, कोलियोप्टाइल। ये रेडिकल है, रेडिकल की कवरिंग क्या होती है, कोलियोराइजा। तो बच्चों यहाँ पे क्या आएगा, कोलियोराइजा आएगा। A is represent reserve food of seed, बिल्कुल सही बात है बच्चों। ए यहाँ पर एंडोस्पर्म है और एंडोस्पर्म जो होता है उसमें क्या होता है, फूड रिजर्व होता है। तो यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा हो गया, आंसर यहाँ पे हो गया third option. Next, the edible part of garlic. बच्चों गार्लिक और अनियन मतलब लहसुन एंड प्याज जो होता है, इन दोनों के अंदर फूड जो है वो स्टोर किसमें होता है, आप कह सकते हैं स्टेम के अंदर नहीं होता, रूट के अंदर नहीं होता, बर्ड्स में नहीं होता, बल्कि फ्लैशी लीव्स में होता है। आप कह सकते हैं कि बच्चों यहाँ पे गार्लिक जो है, गार्लिक एंड अनियन, इनके अंदर आप कह सकते हैं कि जो बच्चों स्टेम होता है वो स्टेम काफी क्या होता है, रिड्यूस होता है, जिसको आप लोग क्या कहते हैं, बल्ब, बल्ब भी कह सकते हैं। तो बच्चों स्टेम तो यहाँ पे बहुत रिड्यूस होता है, बहुत छोटा सा होता है, नए के बराबर होता है, नेग्लिजिबल होता है। तो बच्चों फिर यहाँ पे लीफ को स्टोर कौन करती है, फिर यहाँ पे फूड को स्टोर करती है लीफ, जिससे लीफ फ्लैश हो जाती है। तो आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. Select correct floral formula for lupin plant. देखें तो देखो बच्चों यहाँ पे ल्यूपिन की बात की गई है। ल्यूपिन जो बच्चों यहाँ पे है, आप कह सकते हैं एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, एक सजावटी पादप है फैबेसी फैमिली का। और फैबेसी फैमिली यहाँ पर आपके सामने जो है उसका जो फ्लोरल फॉर्मूला है वो अपन देख लेते हैं। ये, ये बच्चों यहाँ पे सिंबल आप जो देख रहे हो, ये सिंबल यहाँ पे किसका है, ये सिंबल इस बात को शो करता है कि प्लांट के अंदर जो फ्लावर है आप बच्चों उसको सिर्फ एक ही प्लेन से टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पे सही बात है, जाइगोमोर्फिक है।
आगे देखो बच्चों, यहाँ पर ये सिंबल किसका है? बाइसेक्सुअल फ्लावर का है। यहाँ पर सेपल कितने हैं? फाइव आपस में जॉइंटेड है। पेटल यहाँ पे फाइव है। आप यहाँ कह सकते हैं बच्चों वैक्सिलरी एस्टिवेशन शो रखा है। फिर बच्चों यहाँ पर देखो जो स्टेमन्स है वो डाइएडेल्फस है, टू ग्रुप के अंदर यहाँ पे है, बिल्कुल सही है जी बच्चों। यहाँ पे वन है, एक यहाँ पे आप कह सकते हैं कार्पल है। तो यहाँ पे करेक्ट बिल्कुल ये सही स्टेटमेंट है। ये बच्चों यहाँ पे सही फ्लावरल फॉर्मूला है किसके लिए? ल्यूपिन के लिए। क्वेश्चन नंबर 161 कंडीशन देखते हैं। In roots the tangential as well as radial wall of the barrel shaped endodermal cells have a deposition of water impermeable waxy material suberin is the form of. मूल में बैरल नुमा एंडोडर्मल कोशिका की स्पर्शजा व अरीय भित्तियों पर मोमीय पदार्थ एवं जल अपारगम्य सुबेरिन का निक्षेपण किस रूप में होता है? बच्चों यहाँ पर जो एंडोडर्मिस होती है, अपने को पता है कि रूट के अंदर जो एंडोडर्मिस है, इस एंडोडर्मिस की जो वॉल होती है, इस वॉल पर बच्चों डिपोजिशन क्या होता है? सुबेरिन। और एंडोडर्मिस की जो वॉल है, इस तरीके से आप कह सकते हैं, इस बच्चों वॉल के ऊपर सुबेरिन का डिपोजिशन होता है और सुबेरिन के डिपोजिशन के होने से वाटर इसको पास नहीं कर सकता। सेल वॉल परमिएबल हुआ करती है जनरली, लेकिन अगर उसके ऊपर लिग्निन या फिर सुबेरिन का डिपोजिशन हो जाता है तो after deposition cell wall will be impermeable, so water can not across from it. तो अपन कह सकते हैं बच्चों यहाँ पर ये जो सुबेरिन का डिपोजिशन है इसे हम लोग कहते हैं cuticle strips, no. Protein strips, no. इन्हें बच्चों हम लोग क्या कहते हैं? कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। चाहे तो डाइकोट रूट हो चाहे मोनोकोट रूट हो, सिर्फ रूट के अंदर ही बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप्स पाई जाती है। ये सब इसलिए होती है ताकि जो वाटर का फ्लो होता है वो बच्चों एक साथ एक डायरेक्शन में हो जाए। सिलिक्सियस स्ट्रिप्स यहाँ पे होगी नहीं, आंसर हो गया third option. 162, well developed pith is seen in, सुविकसित मज्जा किसमें पाई जाती है? देखिए अगर बच्चों आप रूट की बात करेंगे तो रूट के अंदर जो डाइकोट रूट होती है, इस डाइकोट रूट के अंदर आप कह सकते हैं बच्चों पिथ कैसी होती है? लेस डेवलप। और मोनोकोट रूट जो होती है बच्चों इसमें पिथ क्या होती है? Well develop. Stem की बात मैं यहाँ पे करूं तो बच्चों स्टेम में जो डाइकोट स्टेम होता है, इस डाइकोट स्टेम में पिथ क्या होती है? वेल डेवलप। जबकि जो आप कह सकते हैं यहाँ पर जो मोनोकोट स्टेम है बच्चों यहाँ पे पिथ क्या होती है? एब्सेंट होती है। तो आप कह सकते हैं आंसर कौन सा हो गया? वेल डेवलप किसमें होती है? Monocot root and dicot stem.
Monocot root and dicot stem. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। समझ गए? आपको पता होगा बच्चों मोनोकोट स्टेम के अंदर वेस्कुलर बंडल्स जो होते हैं वो स्कैटर्ड फेज में होते हैं, बिखरे हुए होते हैं। तो अगर मान लो वेस्कुलर बंडल बच्चों वहां पे बिखरे हुए होते हैं तो वहां पे जो ग्राउंड टिश्यू है वो डिफ्रेंशिएट नहीं होता, ठीक है। पिथ या फिर आप कह सकते हैं यहाँ पर मेडुलरी रेस, पेरिसाइकल, एंडोडर्मिस, ये सब जो होते हैं वो बच्चों क्या होते हैं? अनडिफ्रेंशिएट होते हैं, अवेलेबल ही नहीं पाए होते हैं। किसके अंदर? मोनोकोट स्टेम के अंदर। तो आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। हाँ जी, इसके बाद में आगे देखते हैं। Identify the parts labelled A B C D in the given diagram, select the correct option. दिए गए चित्र में नामांकित ए बी सी तथा डी को पहचानिए और इनके बारे में सही विकल्प का चुनाव कीजिए। देखिए सबसे पहले हम बच्चों यहां पर एक बात करना चाहेंगे, जैसे ए यहां पर क्या है, तो बच्चों बिल्कुल मैंने यहाँ पे एनसीईआरटी का जो डायग्राम है वो ही लिया है, क्योंकि एनसीईआरटी जो है वहीं से पेपर आता है अपने। ये जो बच्चों आप यहाँ पर ए देख रहे हो, ये ए बच्चों यहाँ पे है वास्तव में लीफ प्राइमोडिया है, क्योंकि बच्चों लीफ प्राइमोडिया जो है उसी से फॉर्मेशन किसका होता है? लीफ का होता है। फिर बी की बात करता हूं। बी बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं क्या है, ये बच्चों यहाँ पर शूट एपेक्स है। बी यहाँ पर क्या है? शूट एपिकल मेरिस्टेम जोन है। देखो बच्चों सी यहाँ पर क्या है, सी यहाँ पर एक्सिलरी बड है, जिससे या तो फ्लावर बन जाएगा या बच्चों उससे स्टेम ब्रांच बन जाएगा। फिर देखो बच्चों डी, डी यहाँ पर इस तरीके से आप कह सकते हैं वेस्कुलर बंडल है, तो क्या हो गया? डिफरेंशिएटिंग वेस्कुलर टिश्यू। आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हो गया। समझ रहे? बिल्कुल देखो बच्चों एनसीईआरटी का डायग्राम लिया था जिसमें ये जो लेबलिंग है बकायदा एनसीईआरटी में की हुई थी। आगे देखते हैं next 164 number question. Schleiden and Schwann proposed cell theory. He did not explain as to how new cells were formed. Who explained that cells divide and new cells are formed? बिल्कुल बच्चों श्लाइडेन ने एंड स्वान ने मिलकर सेल थ्योरी दी थी। श्लाइडेन एंड स्वान ने बताया था कि जितने भी जो ऑर्गेनिजम्स है, चाहे तो प्लांट है चाहे एनिमल्स है, सारे ऑर्गेनिजम्स का फॉर्मेशन किससे होता है? सेल से होता है। लेकिन जब उनसे यह पूछा गया कि आपने ये तो बता दिया कि ऑर्गेनिजम्स का फॉर्मेशन श्लाइडेन से होता है, स्वान से होता है, लेकिन ये बताओ ये नई सेल आती कहां से है? तो श्लाइडेन ने स्वान को देखा और स्वान ने श्लाइडेन को देखा, मतलब वो ये नहीं बता पाए कि न्यू सेल्स का जो ओरिजिन है वो कहां से होता है, नई सेल कहां से आती है। इस बात को सेल थ्योरी मतलब श्लाइडेन स्वान नहीं बता पाए। फिर बच्चों 1855 में आए रुडोल्फ विर्चो, उन्होंने सबसे पहले कहा था ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब जो न्यू सेल है उसका ओरिजिन किससे होता है? प्री एग्जिस्टिंग सेल से होता है, नई कोशिका पूर्ववर्ती कोशिका से आती है। तो बच्चों इस चीज को एक्सप्लेन किसने किया था? रुडोल्फ विर्चो ने। आंसर यहां पे हो गया fourth option. Next, select the odd one with respect lysosome. Lysosome के बारे में विषम का चयन करना है बच्चों, लाइसोसोम के बारे में विषम का चयन करना है, मतलब यहाँ पे चार स्टेटमेंट है, अगर यहाँ पे तीन गलत है और एक सही है तो आपको एक सही यहाँ पे ढूंढना है। अगर मान लो बच्चों यहाँ पे तीन सही है एक गलत है तो आपको फिर वो गलत ढूंढना पड़ेगा। मतलब चार स्टेटमेंट है, इनमें से आपको ओड को सेलेक्ट करना है। These are membrane bound vesicle structure, बिल्कुल सही बात है बच्चों। लाइसोसोम आप कह सकते हैं मेम्ब्रेन बाउंड है और वेसिकुलर स्ट्रक्चर होती है, formed by the process of packaging in the Golgi. बिल्कुल, जो बच्चों यहाँ पे सिस्टर्नी हुआ करती है, इस सिस्टर्नी के अंदर ये सरफेस होगी सिस, ये बच्चों यहाँ पे ट्रांस सरफेस है, तो ट्रांस सरफेस के थ्रू आप कह सकते हैं लाइसोसोम का फॉर्मेशन होता है पैकेजिंग के थ्रू। मतलब जो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं उसको वेसिकल के फॉर्म में पैक करके फिर ट्रांसफॉर्म ट्रांसफेस से बाहर निकाल देते हैं। Contain hydrolases, lipase, protease and carbohydratase. बिल्कुल बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है, इसमें हाइड्रोलेजेस नेचर के एंजाइम होते हैं जो कि लाइपेज, प्रोटीएज और कार्बोहाइड्रेटेज है। हालांकि यहां पर एक नाम नहीं लिखा हुआ, वो भी आप लिख सकते हैं न्यूक्लिएजेज, जो कि न्यूक्लिक एसिड को डाइजेस्ट करे। They are capable of digesting carbohydrate, protein, lipid, nucleic acid and cellulose. No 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 बच्चों, लाइसोसोम जो होता है वो लाइसोसोम डाइजेशन करता है कार्बोहाइड्रेट का, क्योंकि उसमें कार्बोहाइड्रेटेज है। वो डाइजेशन करता है लिपिड का, क्योंकि उसमें लाइपेज है। लाइसोसोम डाइजेशन करता है प्रोटीन का, because उसमें प्रोटीएज है। लाइसोसोम डाइजेस्ट करता है न्यूक्लिक एसिड का, क्योंकि उसमें न्यूक्लिएज है। लेकिन लाइसोसोम जो है उसमें सेल्यूलोज का डाइजेशन करने के लिए एंजाइम्स नहीं होते हैं। और बिल्कुल सही बात भी है बच्चों, लाइसोसोम का होना कैरेक्टर एनिमल सेल का है, सेल्यूलोज मतलब सेल वॉल का होना कैरेक्टर प्लांट सेल का है। तो सेल्यूलोज तो है प्लांट सेल में, लाइसोसोम है एनिमल सेल के अंदर। बताओ बच्चों कैसे मैचिंग होगी? तो अपन यहां कह सकते हैं कि सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम यहां पर नहीं होते। आर सुसाइडल बैग, बिल्कुल सही है। अगर बच्चों लाइसोसोम की मेम्ब्रेन जो है वो ब्रस्ट हो जाए, फट जाए, तो सारे एंजाइम बाहर निकल जाते हैं और सेल को डाइजेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे जो ओड है, यहाँ पर जो विषम है वो बच्चों कौन सा हो गया? तीसरा आंसर हो गया।
Next question number 166, choose the correct option for the chromosome. नीचे दिए गए गुणसूत्र के लिए सही विकल्प का चयन करना है, बिल्कुल करेंगे। ये देखो बच्चों आपके सामने क्रोमोसोम है, ठीक है, तो नंबर ऑफ क्रोमेटिड की बात करते हैं। ये देखो बच्चों यहाँ पर ये जो आप देख रहे हो ना इस तरीके से, ये एक आर्म है, अपर आर्म। ये जो आप देख रहे हैं ये बच्चों यहाँ पे लोअर आर्म है, और दोनों आर्म को मिला के हम लोग कहते हैं क्रोमेटिड। बच्चों क्या बोलेंगे इसको, क्रोमेटिड। तो बताओ कितने क्रोमेटिड है, एक क्रोमेटिड ये, एक क्रोमेटिड ये, तो कितने हो गए क्रोमेटिड, दो हो गए, ठीक है। ये तो होगा नहीं, ये हो सकते हैं। नंबर ऑफ आर्म्स 1 2, बच्चों आर्म्स की बात यहाँ पे कर रहे हैं तो 1 arm, 2 arm, 3 arm, 4 arm. Arms कितने हो गए, 4 हो गए बच्चों। आर्म्स यहाँ पे कितने हैं, 4, तो ये भी नहीं होगा। आगे बात करते हैं इसके बाद में नंबर ऑफ सेंट्रोमियर। देखो बच्चों ये दो आप जो देख रहे हो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं काइनेटोकोर, और ये काइनेटोकोर जो है सेंट्रोमियर जो होता है अपने पास में उसके इर्द गिर्द साइड में होता है। इसका मतलब बच्चों यहाँ पर एक इसमें क्या होता है, आप कह सकते हैं सेंट्रोमियर है। नंबर ऑफ काइनेटोकोर कितने हैं बच्चों, दो है, दो है। नंबर ऑफ टिलोमियर, बच्चों टिलोमियर की बात करें तो क्रोमोसोम के जो किनारे होते हैं उनको बोलते हैं telomere. 1 telomere, 2 telomere, 3 telomere, 4 telomere. देखो बच्चों यहाँ पे आ गया, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। क्रोमेटिड कितने हो गए, 2, number of arms 4, number of centromere 1, number of kinetochore 2, number of telomere मतलब किनारे। बच्चों इन किनारों का बहुत बड़ा रोल है। इन टर्मिनल के होने से क्या होता है, टर्मिनल का फंक्शन है क्रोमोसोम्स को आपस में चिपकने से रोकना, अटैच होने से रोकना, ठीक है। और क्रोमोसोम के अंदर जो आर्म्स होती है, इन आर्म्स के किनारे जो होते हैं इन्हें बच्चों क्या बोलते हैं अपन, टिलोमियर कहते हैं। Next 167, microtubules take part in. Microtubules किसमें भाग लेते हैं? फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल फाइबर, बिल्कुल स्पिंडल फाइबर का बच्चों फॉर्मेशन किससे होता है, माइक्रोट्यूबुल से होता है। Movement of cilia and flagella, बच्चों सीलिया फ्लैजिला जो कि यूकैरियोटिक सेल में है, जो कि यूकैरियोटिक सेल में होते हैं, ये बच्चों सीलिया फ्लैजिला किससे बनते हैं, ये भी माइक्रोट्यूबुल से बनते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यहां पर ये हुआ कि माइक्रोट्यूबुल जो है वो स्पिंडल फाइबर के अंदर भी है, सीलिया के अंदर भी है, फ्लैजिला के अंदर भी है। तो आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। साइक्लोसिस, बच्चों साइक्लोसिस जो है उसमें आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो साइटोस्केलेटन है उसका पूरे का रोल होता है, जिसमें माइक्रोट्यूबुल भी है, माइक्रोफिलामेंट भी है और आप कह सकते हैं इंटरमीडिएट फाइबर्स भी है। तो सिर्फ माइक्रोट्यूबुल्स किसमें होती है, स्पिंडल फाइबर में एंड सीलिया एंड फ्लैजिला में। लेकिन बच्चों याद रखना प्रोकैरियोटिक में सीलिया तो होता ही नहीं है, प्रोकैरियोटिक में सिर्फ फ्लैजिला होता है और उसके फ्लैजिला में माइक्रोट्यूबुल्स नहीं होती है। प्रोकैरियोटिक के फ्लैजिला के अंदर तो फ्लैजिलिन प्रोटीन पाई जाती है। आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन।
Next, in which of following stage metabolic activity is maximum? निम्न में से कौन सी अवस्था में उपापचयी सक्रियता अधिकतम होती है? बच्चों इंटरफेस, प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस। देखो इंटरफेस और उसके बाद में क्या आती है? मेटा, एम फेज। बच्चों एम फेज के अंदर क्या आता है? Prophase, metaphase, anaphase, telophase. Interphase जो है उसमें सेल डिवीजन नहीं करती, लेकिन बच्चों इंटरफेस के अंदर सेल प्रिपेयर होती है डिवीजन करने के लिए। इसीलिए बोलते हैं कि सबसे ज्यादा मेटाबॉलिज्म किसमें होता है? इंटरफेज में होता है। थोड़ा सा बच्चों एक चीज बताता हूं मैं आपको। जैसे पहले आ गया इंटरफेज, उसके बाद में प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, और बच्चों टीलोफेज के बाद में फिर से क्या आ जाएगा? इंटरफेज। इंटरफेज के अंदर सबसे ज्यादा मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है। फिर जब प्रोफेज आता है तो बच्चों मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम हो जाती है, मेटाफेज में मेटाबॉलिक एक्टिविटी और कम हो जाती है, एनाफेज में मेटाबॉलिक एक्टिविटी और कम हो जाती है, और बच्चों टीलोफेज में जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वापस बढ़-, बढ़ने लग जाती है। और फिर जब इंटरफेज आती है तो बच्चों यहाँ पे हाईएस्ट क्या होता है? मेटाबॉलिज्म होता है, क्योंकि सेल यहाँ पर बहुत सारे सबस्टांसेस का फॉर्मेशन करती है, सिंथेसिस करती है, किस चीज के लिए? डिवीजन करने के लिए। तो बच्चों सबसे ज्यादा मेटाबॉलिज्म किसमें होता है? इंटरफेज में होगा। Next 169, the statement related to nuclear membrane, केंद्रकीय झिल्ली से संबंधित कथन है। Both membranes run parallel to each other, बिल्कुल सही बात है। जैसे आप यहां पे इस तरीके से कह सकते हैं कि बच्चों न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन हुआ करती है, न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन हुआ करती है, ये बच्चों आउटर मेम्ब्रेन, ये इनर मेम्ब्रेन, देखो बच्चों क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Peri nuclear space, peri nuclear space ये कौन सा होता है? दोनों मेम्ब्रेन के बीच का जो स्पेस होता है ये बच्चों पेरी न्यूक्लियर स्पेस है, और इसकी जो डायमीटर है ये डायमीटर कितना होता है? 10 नैनोमीटर से 50 नैनोमीटर, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Outer membrane remain continuous with ER, बिल्कुल सही बात है। जो बच्चों आउटर मेम्ब्रेन होती है वो ही ईआर का फॉर्मेशन करती है। यही तो रीजन है कि राइबोसोम पाए जाते हैं आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के ऊपर, और बच्चों ये ही राइबोसोम जो है आप कह सकते हैं ईआर के ऊपर भी अवेलेबल होते हैं, जिसको आप क्या बोल देते हो? आरईआर। तो बच्चों याद रखना जो आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उससे क्या बनता है? आरईआर, और बच्चों आरईआर से बाद में क्या बन जाएगा? SER.
तो बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं तीनों स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो the statement related to nuclear membrane, only A and B statement are true, no, ये सही है बच्चों, no one statement is incorrect, कोई सा भी स्टेटमेंट गलत नहीं है बच्चों, सारे स्टेटमेंट क्या है, सही है। Next 170, mitotic anaphase differ from metaphase in possessing. Anaphase में ऐसा क्या है जो मेटाफेज में नहीं होता है? तो देखो बच्चों, जैसे मान लो अपने पास में ये है मेटाफेज, ये मेटाफेज का क्रोमोसोम है। जब भी एनाफेज आती है तो एनाफेज के अंदर क्या होगा, एनाफेज के अंदर ये वाला स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम को ऊपर की तरफ खींचेगा, ये वाला स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम को नीचे की तरफ खींचेगा। उससे क्या होगा, उससे बच्चों ये जो यहाँ पे क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम टू पार्ट के अंदर ब्रेक हो जाएगा। देखो बच्चों क्रोमोसोम टूट गया दो पार्ट के अंदर, अब दोनों पार्ट जो है अपोजिट पोल की तरफ मूव करेंगे तो क्या होगा, स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग होना ये बच्चों सिर्फ और सिर्फ किसमें होती है, एनाफेज में। पेयरिंग ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम की पेयरिंग होना ये बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं एनाफेज में भी नहीं होता है, मेटाफेज के अंदर भी नहीं होती है, बल्कि बच्चों क्रोमोसोम का जो पेयरिंग है ये तो जाइगोटिन फेज में होता है। क्रॉसिंग ओवर ये तो बच्चों पैकाइटिन में होता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Next question, which true according to Chargaff rule. बच्चों चारग्राफ का तो एक ही रूल होता है कि किसी भी डीएनए के अंदर, डीएनए कौन सा, डबल स्टैंडर्ड, प्यूरिन की जो नंबर है वो पायरिमिडिन के इक्वल होता है। ये बच्चों यहाँ पे चारग्राफ का रूल होता है। अब इसी को आप इस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं, प्यूरिन इक्वल टू पिरिमिडिन है, तो बताओ बच्चों प्यूरिन में क्या होता है, एडेनिन प्लस ग्वानिन, पायरिमिडिन में क्या होता है, साइटोसिन प्लस थाइमिन, तो ये इसके इक्वल हो गया। इसको नीचे की तरफ ले आओ तो A plus G upon C plus D is equal to क्या आ गया, वन आ गया। तो देखो बच्चों यहाँ पे प्यूरिन is equal to किसके है, पायरिमिडिन के, बिल्कुल सही है। A G upon T C, A G upon T C is equal to one, बिल्कुल सही है। G is equal to C, बच्चों ये भी सही है। किसी भी डीएनए के अंदर सी जो है वो बच्चों जी के इक्वल होता है। यहाँ बच्चों ये डबल बॉन्ड नहीं है, ये सिर्फ इस बात को शो कर रहा है कि इनके इक्वल है, बाकी बॉन्ड यहाँ पे आता है ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। तो ऑल ऑफ this बच्चों सारे स्टेटमेंट यहाँ पे चारग्राफ के रूल के अकॉर्डिंग ही है। Next 172, the codon that causing chain termination are, कूट जो श्रृंखला समापन का कारण है बच्चों, टर्मिनेशन श्रृंखला समापन, जब डीएनए से आरएनए बनता है मतलब ट्रांसक्रिप्शन होता है, तो बच्चों डीएनए से क्या बन जाता है? आरएनए। अब बच्चों इसके बाद जो आरएनए है उससे क्या बनेगा? प्रोटीन। इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन को बच्चों स्टार्ट करता है एयूजी और इसको स्टॉप करता है U A A U G A U A G. तो देखो बच्चों यहां पे आ गया A G T, T A G, U G A. तो देखो बच्चों यहां पर ये तो सही है, ये यहां पे रॉन्ग है। यू ए जी, यू जी ए और यू ए ए, ये बच्चों तीनों यहाँ पे सही है, तीनों यहाँ पे स्टॉप कोडोन है जो कि ट्रांसलेशन को स्टॉप कर देते हैं। ठीक है, T A G, T A, T G T नहीं है, G A T, A T, A G T. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। Next 173, enzyme increase the rate of reaction by. बच्चों एंजाइम किसको इंक्रीज करता है? देखते हैं। Enzyme increase the rate of reaction, enzyme जो है वो रिएक्शन की रेट को हाई कर देता है। मतलब जो रिएक्शन पहले लंबे टाइम में हो रही थी अब वो जल्दी हो जाती है। तो देखो बच्चों इसमें क्या होगा, जैसे सपोज ए प्लस बी, इससे फॉर्मेशन किसका हो रहा है? सी का। तो बच्चों अगर आप एनर्जी का ग्राफ बनाओ तो ग्राफ कैसे बनता है? इस तरीके से बनता है। मान लो ये यहां पर क्या है, ए प्लस बी, फॉर्मेशन किसका हो गया? सी का। सबस्ट्रेट एंड प्रोडक्ट के फॉर्मेशन, सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट बनने के पहले देखो बच्चों यहाँ पे एक ट्रांजिशन स्टेज आती है। क्या आती है? Transition stage. इस ट्रांजिशन स्टेज के फॉर्मेशन के लिए सबस्ट्रेट को जितनी ऊर्जा एक्स्ट्रा चाहिए होती है इसको बच्चों बोलते हैं डेल्टा ई, इसको बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। बात समझ रहे हैं? तो बच्चों क्या होगा इसके अंदर, एंजाइम का यूज करने पर अब ये रिएक्शन इस तरीके से हो जाएगी, ऐसे से। तो देखो बच्चों अपन यहां पे क्या कह सकते हैं कि अब ये जो यहां पर ट्रांजिशन स्टेज है बच्चों जल्दी बन जाएगी। अब यहां पे इतनी ही डेल्टा ई की रिक्वायरमेंट होती है, मतलब वो एनर्जी जिससे ट्रांजिशन स्टेज बनती है सबस्ट्रेट को दी गई वो एक्स्ट्रा एनर्जी जिससे ट्रांजिशन स्टेज का फॉर्मेशन होता है, that is called delta E activation energy. अगर आपने एंजाइम का यूज किया है तो एंजाइम का यूज करने पर जो ट्रांजिशन स्टेज है अब वो लो एनर्जी के अंदर बन जाती है, मतलब डेल्टा ई की जो वैल्यू है वो बच्चों कम हो जाती है। ठीक है, याद रखना बच्चों एनर्जी की बात मैं यहां पे करूं तो एंजाइम का यूज करने से, एंजाइम का यूज करने से सबस्ट्रेट की एनर्जी में कोई चेंजेस नहीं होता है, प्रोडक्ट की जो एनर्जी है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, चेंज सिर्फ और सिर्फ होगा ट्रांजिशन स्टेज की एनर्जी के अंदर, या मैं कहूं जो डेल्टा ई की वैल्यू है वो बच्चों यहाँ पे क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। तो आंसर यहाँ पे हो गया, एंजाइम क्या करता है, डिक्रीजिंग एक्टिवेशन एनर्जी, बिल्कुल सही बात है। Increase activation energy, no. No change in activation energy, no. Increase और डिक्रीज एक्टिवेशन एनर्जी, नो। तो बच्चों आंसर यहां पे कौन सा आ गया? फर्स्ट ऑप्शन आ गया। Next, in the following diagram lac operon identify A. बच्चों यहां पर ए जो है वो किसके लिए है? देखो ये यहां पर आई जीन है, आई देखो बच्चों यहां पे इनहिबिटरी जीन है जो बनाता है रिप्रेसर प्रोटीन, पहले बनाता है रिप्रेसर एमआरएनए, उससे बनता है रिप्रेसर प्रोटीन। ये प्रोटीन जो है आप कह सकते हैं प्रमोटर के साथ में, आप यहाँ कंडीशन देखें तो बच्चों ये क्या करता है, ये जो यहाँ पे प्रोटीन है आप कह सकते हैं अटैच किससे होती है, ऑपरेटर के साथ में, फिर बच्चों इन सबको इनएक्टिव कर देती है, ठीक है। लेकिन अगर ये कहा जाए, लेकिन अगर ये कहा जाए कि यहां पर ए आ गया तो देखो बच्चों ए एक ऐसा सबस्टांस है जो इस रिप्रेसर प्रोटीन के साथ जुड़कर रिप्रेसर प्रोटीन के साथ में बाइंड हो गया। पहले ये रिप्रेसर प्रोटीन यहां पे ऑपरेटर के साथ अटैच हो रही थी, जीन को ऑफ कर रही थी, लेकिन अब ये जो यहां पे आप देख रहे हो ए ऐसी स्ट्रक्चर है जो क्या करेगी, इस रिप्रेसर प्रोटीन के साथ अटैच हो जाएगी, जिससे यह प्रोटीन ऑपरेटर के साथ अटैच नहीं हो पाएगा। और बच्चों इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं लैक्टोज। इसको बच्चों हम लोग क्या कहते हैं, लैक्टोज। तो लैक्टोज यहां पे आंसर हो जाएगा लैक्टोज। लैक्टोज क्या करता है बच्चों, लैक्टोज जो होता है ये लैक्टोज इस प्रोटीन के साथ अटैच होकर इस प्रोटीन को आप कह सकते हैं ऑपरेटर के साथ जुड़ने से रोक देता है, ये प्रिवेंट कर देता है अटैचमेंट विद ऑपरेटर के साथ में, जिससे प्रमोटर ऑन रहता है, ऑपरेटर भी ऑन रहता है और बच्चों सारे एंजाइम अपना वर्क करते रहते हैं। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि बच्चों ये जो यहाँ पर लैक्टोज है, ये बच्चों लैक्टोज क्या है, इंड्यूसर है, ये इंड्यूस करने वाला है, ये बच्चों यहाँ पे उन्नायक है, समझ रहे बात को। जबकि ये जो बच्चों यहाँ पे प्रोटीन है ये रिप्रेसर है, ये बंद करने वाली होती है। 175, choose the type of enzyme involve the following reaction. देखो बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं ये रिएक्शन यहाँ पे है, पहले एस और जी आपस में अटैच था, ये एस डैश है। देखो बच्चों इस एंजाइम ने क्या किया, इस एंजाइम ने ऐसा किया कि जैसे ये जो बच्चों जी है इसके साथ में कौन जुड़ा हुआ था, एस जुड़ा हुआ था, इस एस को तो बाहर निकाल दिया और जो एस डैश है उसको इसके साथ में जोड़ दिया। तो हम कह सकते हैं कि किसी ग्रुप को निकाल के वहां पे दूसरे ग्रुप को ऐड कर देना, ये फंक्शन बच्चों किसका होता है, ट्रांसफरेज का होता है। देखो अब बच्चों यहाँ पे एस तो अलग हो गया, ठीक है, इस जी के साथ में कौन बाइंड हो गया, एस बाइंड हो गया, तो जी के एस को निकाल के वहां पे एस डैश आ गया। तो हम कह सकते हैं ऐसा एंजाइम जो सबस्ट्रेट के एक ग्रुप को निकालकर वहां पर दूसरा ग्रुप ऐड कर दे, that is called transferase. बच्चों डीहाइड्रोजनेज यहां पे नहीं होगा क्योंकि ये जो है आप कह सकते हैं ऑक्सीडेशन करता है, रिडक्शन करता है। ट्रांसफरेज बिल्कुल यहाँ पे सही है। हाइड्रोलेज नहीं होगा क्योंकि ये ब्रेकडाउन करता है वाटर के साथ। लाइजेज जो है वो भी नहीं होगा क्योंकि बच्चों ये भी ब्रेकडाउन करता है विदाउट हाइड्रोलाइसिस। तो यहाँ पे ट्रांसफर का वर्क किसका है? ट्रांसफरेज का है। आंसर आ गया second option. Next 1676, both starch and cellulose are polysaccharide and polymer of glucose. बिल्कुल जो बच्चों सेल्यूलोज है और जो आप कह सकते हैं स्टार्च है, दोनों ही क्या है? ग्लूकोज के पॉलीमर है। The starch iodine is blue in colour but cellulose not produce to iodine test why. बच्चों स्टार्च जो है वो आयोडीन टेस्ट शो करता है। स्टार्च का आयोडीन टेस्ट की बात मैं यहां पे करूं तो स्टार्च जो है इसका आयोडीन टेस्ट कैसा आता है? पॉजिटिव। लेकिन जो बच्चों सेल्यूलोज है आप कह सकते हैं इसका आयोडीन टेस्ट कैसा आता है? नेगेटिव। इसमें रीजन क्या है? क्योंकि बच्चों स्टार्च जो है, इस स्टार्च के अंदर क्या होता है बच्चों, स्टार्च के अंदर हेलिकल स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसके अंदर आयोडीन एंटर कर जाता है, जबकि जो सेल्यूलोज है बच्चों सेल्यूलोज के अंदर हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं पाई जाती है जिससे आयोडीन उसमें अटैच नहीं हो पाता। तो क्या बोल रहा है? Starch hold iodine molecule in the helical protein. Starch जो है वो होल्ड कर लेता है आयोडीन मॉलिक्यूल को अपने हेलिकल पोर्शन के अंदर। Cellulose does not contain complex helical and can not hold iodine molecule. ये भी बच्चों बिल्कुल सही बात है। लेकिन पूछा आपको किसके बारे में? पूछा आपको है सेलुलोज के बारे में कि स्टार्च तो आयोडीन टेस्ट जो है, स्टार्च तो ब्लू कलर देता है, लेकिन जो सेल्यूलोज है वो प्रोड्यूस नहीं करता, क्योंकि बच्चों सेल्यूलोज के अंदर ये जो हेलिकल है वो नहीं पाई जाती। तो बच्चों यहाँ पे आंसर सेकंड है, क्योंकि बच्चों पूछा आपको सेलुलोज के बारे में है। स्टार्च कंटेन फ्री एनोमिक, ये बच्चों रॉन्ग स्टेटमेंट है। All monosaccharides are reducing sugar, ये बच्चों रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्योंकि जो मोनोसेकेराइड है रिड्यूसिंग भी हो सकती है, नॉन रिड्यूसिंग भी हो सकती है। आंसर यहाँ पे हो गया second option. 177, transpiration cohesion tension theory appear. बच्चों ट्रांसपिरेशन थ्योरी अप्लाई कब होती है? जैसे मान लो अपने पास इस तरीके से एक लीफ है, ये बच्चों यहाँ पे क्या है? लीफ है। लीफ में होगा ट्रांसपिरेशन, तो लीफ में ट्रांसपिरेशन के होने से आप कह सकते हैं यहाँ पर जो वाटर की कंसंट्रेशन है वो कम हो जाएगी। वाटर की कंसंट्रेशन के कम होने से ये लीफ जो है इसमें वाटर कम हो गया, तो लीफ ने वाटर कहां से लिया? जाइलम से ले लिया। जाइलम से अगर पानी बाहर निकल गया तो जाइलम से वाटर के निकलने से जाइलम में वाटर की डेफिशिएंसी होती है, और बच्चों जाइलम में वाटर की डेफिशिएंसी होने से आप कह सकते हैं एक टेंशन क्रिएट होता है जो वाटर को अपने आप पुल कर लेगा। इसको बच्चों बोलते हैं ट्रांसपिरेशन कोहेशन थ्योरी। तो ये किस चीज को शो करता है? Active water absorption, passive absorption, both and none of these. देखो अगर बच्चों वाटर को ऊपर की तरफ खींच लिया तो आप कह सकते हैं कि जो रूट है इस रूट में वाटर क्या रहेगा, कम रहेगा। अगर रूट में वाटर की कंसंट्रेशन लेस होती है तो वाटर मूव करेगा high concentration to less concentration, high concentration to low concentration, soil to root, और बच्चों इसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो कौन सा प्रोसेस हो गया, पैसिव प्रोसेस हो गया। नेक्स्ट 178 की बात अपन यहां कर लेते हैं। Which among the following represent the correct relationship in about of plasmolyzed cell. देखो बच्चों, प्लाज्मोलाइज्ड सेल की बात अगर अपन यहां पे करें तो इसमें साई पी की जो वैल्यू है वो नेगेटिव में आती है। फॉर्मूला क्या होता है, psi is equal to psi S plus psi P. देखो बच्चों साई पी यहां पर नेगेटिव में आता है तो psi is equal to psi S minus psi P, ये बच्चों इसके लिए सही है। फर्स्ट ऑप्शन है psi W is equal to psi S minus psi P, बिल्कुल सही है। Psi S is equal to psi W minus psi P. अगर बच्चों साई एस की बात करूं तो आप साई पी को उधर ले आओ तो psi plus psi P is equal to psi S, no, ये देखो बच्चों माइनस यहाँ पे आ गया, रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर, मैंने बच्चों पूरा आपके सामने यहाँ पे सोल्व किया है। Next 179, when a molecule of pyruvic acid is subjected to anaerobic oxidation and form lactic acid, these are। जब पायरुविक अम्ल का एक अणु, थोड़ा सा बच्चों मैं यहाँ पे ध्यान चाहूंगा, यहाँ पे मॉलिक्यूल कितने हैं, ए मॉलिक्यूल, यहाँ पर एक ही मॉलिक्यूल है। तो आपको पता है कि अगर पायरुविक एसिड से, अगर पायरुविक एसिड से बच्चों फॉर्मेशन किसका होता है, लैक्टिक एसिड का, तो लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होते टाइम पर अगर आप कंडीशन देखें बच्चों, यहाँ पर वन NADH2 जो है उसका कंजप्शन होता है, तो वन NAD plus क्या बन गया, H2 बन गया। तो देखो बच्चों एक पायरुविक एसिड के लिए एक NADH2 का कंजप्शन होगा और ग्लाइकोलाइसिस के बनने अंदर बनने वाले दो पायरुविक एसिड के लिए दो NADH2 का कंजप्शन होगा। पूछा आपको यहाँ पर एक के बारे में है, तो एक पायरुविक एसिड के लिए वन NADH2 की रिक्वायरमेंट होती है, मतलब loss of three ATP molecule, because one NADH2 is equal to three ATP. Next 180, macronutrient which is component of all organic component compounds but is not obtained from soil. दीर्घ पोषक तत्व सभी कार्बनिक पदार्थों का घटक है लेकिन मृदा से ग्रहण नहीं किया जाता। बच्चों सबसे पहले बात करते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट की। मैक्रोन्यूट्रिएंट कौन से हैं?
बच्चों मैक्रोन्यूट्रिएंट यहां पर जो है आप कह सकते हैं ये है सी एच ओ, इसके अलावा P N K, calcium, magnesium, sulphur. ये बच्चों आप कह सकते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट है। ये ऐसे न्यूट्रिएंट है जो प्लांट सॉइल से लेता है, इनको प्लांट सॉइल से नहीं लेता, इनको बच्चों प्लांट सॉइल से नहीं लेता। तो which is not obtained from soil, soil से क्या नहीं लेता? Carbon, hydrogen and oxygen. अब इनमें से आंसर होगा मैग्नीशियम है नहीं, फॉस्फोरस भी नहीं है, नाइट्रोजन भी नहीं है, तो क्या बच गया? कार्बन। आंसर फोर्थ ऑप्शन है। लेकिन बच्चों अगर आप इसको एक्यूरेसी से करो, एक्यूरेटली देखो ये क्या बोल रहा है कि जो, अ, सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड का कंटेंट है, कंपोनेंट है, तो बच्चों सारे के सारे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है आप कह सकते हैं वो कार्बन से और हाइड्रोजन से तो बने ही हैं, और बच्चों साथ में क्या होता है, ऑक्सीजन होता है। तो ये ऐसे कंपोनेंट है जो प्लांट आप कह सकते हैं सोइल से नहीं लेता, इनको बच्चों बोलते हैं नॉन मिनरल, और इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, मिनरल। तो नॉन मिनरल कौन से हो गए? सी एच ओ। आंसर बच्चों यहाँ पे कार्बन है, आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। ओके, आगे चलते हैं। Next, during seed germination stomatal opening which one pair is important. बच्चों सीड के जर्मिनेशन को बढ़ाता है जिब्रेलिक एसिड और रिड्यूस करता है एब्सिसिक एसिड। स्टोमेटा की ओपनिंग को करता है आप कह सकते हैं साइटोकाइनिन, और स्टोमेटा की क्लोजिंग को करता है एब्सिसिक एसिड। तो आप यहां पे कह सकते हैं सीड के जर्मिनेशन को कौन बढ़ाता है? Gibberellic acid. Stomata की ओपनिंग के लिए आप कह सकते हैं ओपनिंग के लिए साइटोकाइनिन। तो बच्चों कौन सा हो गया? C K B A no, G A no, ये बच्चों बिल्कुल सही यहां पर है जिब्रेलिक एसिड और साइटोकाइनिन। बच्चों याद रखना एक बात एक्स्ट्रा में, एब्सिसिक एसिड ऐसा हार्मोन है जो इन दोनों को ही रिड्यूस करता है, सीड के जर्मिनेशन को कम करता है और स्टोमेटा को क्लोज कर देता है। आंसर थर्ड ऑप्शन हो गया। 182, when wheat and sugar cane, बच्चों व्हीट कौन सा प्लांट है? सी थ्री प्लांट है। शुगर केन कौन सा प्लांट है? सी फोर प्लांट है। Leaves are fill with the radioactive 14 CO2, in which molecule would the radioactivity appear first in these plants? बच्चों सबसे पहले रेडियो एक्टिविटी किसमें आती है? तो याद करो सी थ्री प्लांट जो है इसमें बनने वाला पहला कंपाउंड होता है थ्री पीजीए। सी फोर प्लांट के अंदर बनने वाला पहला कंपाउंड है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है। तो अगर मान लो बच्चों कार्बन में सी फोर्टीन है तो याद करो जब सी ओ टू का फिक्सेशन होगा, जब सी ओ टू का फिक्सेशन होगा तो सी थ्री प्लांट में सबसे पहले क्या बनेगा? थ्री पीजीए, यहां पे सी फोर्टीन आएगा। सी फोर में सबसे पहले क्या बनेगा? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, यहां पे सी फोर्टीन आएगा। तो बच्चों आंसर कौन सा हो गया? वीट के अंदर तो सी थ्री प्लांट में तो क्या हो गया? Three PGA.
शुगर केन में सी फोर में क्या हो गया, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड हो गया, ठीक है। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। तो बच्चों इस क्वेश्चन में आपको वो सिर्फ इतना पूछना चाह रहा है, या मैं यहाँ पे सिर्फ आपसे इतना पूछना चाह रहा हूं कि C three plant wheat, C four plant sugar cane, इनमें डार्क रिएक्शन का फर्स्ट प्रोडक्ट क्या है, ठीक है। आंसर यहाँ पे हो गया first option. 183, pollen grain represent male gametophyte which is surrounded by two layer, outer exine and inner intine. Exine is absent at some places of pollen grain of dicot plant. बच्चों डाइकोट प्लांट में याद रखना तीन जर्मपोर होते हैं, तो यहाँ पे क्या आ गया, सम प्लेस। मोनोकोट में एक ही जर्मपोर होता है। This place represent, तो देखो बच्चों वो जगह जहां पर एक्साइन नहीं होती है, जहां पे स्पोरोपोलेनिन नहीं होता है, उसे आप लोग क्या कहते हैं, जर्म पोर कहते हैं। और बच्चों ये वही जगह है जिससे फॉर्मेशन किसका होता है, आप कह सकते हैं पोलन ट्यूब का। जैसे मान लो इस तरीके से कंडीशन है, इस तरीके से मान लो बच्चों यहाँ पे इस तरीके से अपने सामने क्या है, ये तो हो गई एक्साइन और ये बच्चों क्या है, इंटाइन। तो देखो बच्चों जहां पर एक्साइन नहीं है उसे क्या बोलते हैं, जर्म पोर। और बच्चों बाद में जर्म पोर से क्या होगा, आप कह सकते हैं फॉर्मेशन किसका होता है, पोलन ट्यूब का। तो ये जगह यहाँ पे कौन सी है, जर्म पोर है। और बच्चों इससे फॉर्मेशन किसका होगा, initiation of pollen tube. Answer यहाँ पे हो गया fourth option. Next 184, in formation of embryo sac मतलब female gametophyte, how many division occur in functional megaspore. देखो बच्चों यहाँ पे आपको फंक्शनल मेगास्पोर से पूछा है, इसका मतलब ये है मेरा कि मेगास्पोर मदर सेल जो है, इस मेगास्पोर मदर सेल से चार मेगास्पोर बनते हैं और चार मेगास्पोर में से याद करो तीन मेगास्पोर खत्म हो जाते हैं, सिर्फ एक मेगास्पोर बचता है, जिसको आप लोग बोलते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट, एक बीजाणुज विकास। तो देखो बच्चों यहाँ पे एक मियोसिस हो चुका है, लेकिन इस मियोसिस को आपको इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि बच्चों आपको पूछा है कहां से है, आपको पूछा ही यहां से है। तो एक मेगास्पोर जो होता है, याद रखना बच्चों, ये तीन बार क्या करता है, माइटोसिस। और जब ये तीन बार माइटोसिस करता है तो आप कह सकते हैं बच्चों फॉर्मेशन किसका होता है, तो बच्चों फॉर्मेशन यहाँ पे होता है, अपन कह सकते हैं इस तरीके से फीमेल गैमेटोफाइट का।
ये यहाँ पे एंटीपोडल सेल, पोलर सेल, ये यहाँ पर सिनर्जिड सेल्स हो गई दो, एक बच्चों यहाँ पर एग सेल है। तो इन सब का फॉर्मेशन करने के लिए देखो बच्चों यहाँ पे आठ न्यूक्लियस होते हैं, सेल तो सेवन है, न्यूक्लियस कितने होते हैं एट। तो वन न्यूक्लियस से एट न्यूक्लियस के लिए बच्चों तीन बार यहाँ पे माइटोसिस होगा। पहले एक से बनते हैं दो, दो से बनते हैं चार, चार से बच्चों कितने बनते हैं आठ। तो देखो one two three, three times यहाँ पे माइटोसिस है। So we can say that three times mitosis are required for formation of female gametophyte. Okay, तो आंसर यहाँ पे हो गया ओनली थ्री माइटोसिस, फोर्थ ऑप्शन। काफी सारे बच्चों ने किया होगा फर्स्ट ऑप्शन, लेकिन बच्चों इस क्वेश्चन में मैं ये चाहता हूं कि आप इस बात पर भी ध्यान दें कि यहाँ पे शुरुआत फंक्शनल मेगास्पोर से हुई है, न कि मेगास्पोर मदर सेल से हुई है। Next 185, select vegetative propagation in part of agave and pistia. बच्चों अगेव जो है आपको पता होना चाहिए, इसमें वेजिटेटिव प्रोपेगेशन किससे होता है? बुलबुल से होता है। और पिस्टिया जो कि एक एक्वाटिक प्लांट है, पानी में पाई जाने वाला प्लांट है बच्चों, इसमें किससे होता है? ऑफसेट से होता है। तो क्या हो गया? बुलबुल एंड ऑफसेट। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन बी बच्चों यहाँ पे आ चुका है। Question number 186, how many given plant perform pollination. बच्चों बाई वाटर, किसमें वाटर के थ्रू पॉलिनेशन होता है? वेलिस्नेरिया बिल्कुल सही है, हाइड्रिला बिल्कुल सही है, जोस्टेरा बिल्कुल सही है। बच्चों वाटर लिली जो होता है ये होता तो वाटर में है, लेकिन ये एक्चुअल में वाटर के सरफेस पे होता है, पानी की सतह पर होता है ये वाटर लिली। यहां पर जो पॉलिनेशन है वो वाटर से हो नहीं पाएगा, बल्कि इंसेक्ट से होगा एंड एयर से होगा। ये बच्चों यहाँ पे नहीं हो पाएगा। ऑक्सिलिस जो है ये तो बच्चों ऐसा फ्लावर है, आप कह सकते हैं इस तरीके से क्लोज रहता है, बंद रहता है, क्लिस्टोगेमस फ्लावर हो गया बच्चों। यहाँ पर तो ऑटोगेमी होती है, तो यहाँ पे पोलन एजेंट की नीड ही नहीं होती है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं आंसर बच्चों कौन सा हो गया? Third option. 187, smooth leaves and nectarless cotton varieties show resistance for following pest. चिकनी पत्ती युक्त मकरंद रहित कपास की प्रजाति जो निम्न में से किसके पीड़क के लिए प्रतिरोधी है? बच्चों एनसीईआरटी की लाइन दे रखी है, smooth leaves and nectarless cotton variety जो है उसमें रेजिस्टेंस होता है किसके लिए? बोलवम के लिए। बच्चों किसके लिए होता है? बोलवम के लिए। आंसर यहाँ पे हो गया third option. Question number 188, which of the following statement is incorrect. कौन सा कथन यहाँ पे गलत है? If the greater of BOD of waste water more is its polluting potential, बिल्कुल सही है बच्चों। बीओडी जो है आप कह सकते हैं ये बीओडी और पोल्यूशन आपस में प्रोपोर्शनल है। अगर बच्चों बीओडी ज्यादा है इसका मतलब वहां पोल्यूशन भी क्या होता है, ज्यादा होता है। Some heterotrophic microbes are used in sewage treatment, बिल्कुल सही है बच्चों। सीवेज ट्रीटमेंट के लिए हम लोग जो माइक्रोब लेते हैं ये हेटेरोट्रोपिक होते हैं, मतलब अपना फूड खुद नहीं बनाते हैं बल्कि अदर सबस्टांस से लेते हैं। Activated sludge digested in aerobic tank with an agitator system, बच्चों एरोबिक यहाँ पे गलत आ गया, यहाँ पे आता है एनएरोबिक। एक्टिवेटेड स्लज डाइजेस्टर का मतलब बच्चों यहाँ पर यह है कि जब एरोबिक बैक्टीरिया वहां पर ऑर्गेनिक सबस्टांस को डाइजेस्ट कर देते हैं, जिससे ऑर्गेनिक सबस्टांस तो वहां पे खत्म हो जाते हैं, लेकिन एरोबिक बैक्टीरिया के नंबर बहुत ज्यादा हो जाते हैं। वो बच्चों यहाँ पे एक्टिवेटेड स्लज है, ठीक है। इसका डाइजेशन किसमें होता है, एनारोबिक में करते हैं, न कि एरोबिक में करते हैं। Chemical fertilizers are extremely harmful for the human beings, बिल्कुल सही है बच्चों। केमिकल फर्टिलाइजर अपने लिए क्या होते हैं, हार्मफुल ही होते हैं। आंसर यहाँ पे हो गया third option. Next 189, match the following columns. यहाँ पे है growing microbes as the alternate source of protein, production of thousand plants by tissue culture, crop with higher vitamins, protein and fats, genetically identical plants, capacity to generate plant from single cell. एक एक की बात करते हैं। टोटीपोटेंसी क्या है, तो आप बच्चों यहाँ पे कह सकते हैं टोटीपोटेंसी का मतलब क्या है, capacity of generate plant by a single cell. एक सिंगल सेल से पूरा प्लांट बन जाना, ये बच्चों यहाँ पे टोटीपोटेंसी होती है। बायोफोर्टिफिकेशन क्या होता है बच्चों, बायोफोर्टिफिकेशन में हम इंप्रूवमेंट लाते हैं, जो प्लांट में न्यूट्रिशनल वैल्यू है उसको इंप्रूव करते हैं। तो आप कह सकते हैं ये बच्चों यहाँ पे हो गया crop with higher vitamin, protein and fat. इसका बच्चों क्या हो गया, बायोफोर्टिफिकेशन हो गया। सिंगल सेल प्रोटीन, ये बच्चों क्या होती है, सिंगल सेल प्रोटीन यहाँ पे है source of protein, single cell protein है। बायोफोर्टिफिकेशन है। इसके बाद में माइक्रो प्रोपेगेशन, माइक्रो प्रोपेगेशन के अंदर क्या होता है, production of thousand plants by tissue culture. बच्चों हम लोग क्या कहते हैं, टिश्यू कल्चरिंग के अंदर एक्स प्लांट यूज करते हैं। फिर एक्स प्लांट का यूज करके हम छोटे छोटे बच्चों वहां पे प्लांट्स बनाते हैं। इस तरीके से छोटे छोटे प्लांट्स का फॉर्मेशन करना कल्चर मीडियम के अंदर, that is called micro propagation. Somaclonal, बच्चों सोमाक्लोन क्या है, तो आप यहां पे कैसे सोमाक्लोन क्या हो गया, ये बच्चों यहाँ पे जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट्स, जो माइक्रो प्रोपेगेशन के अंदर प्लांट्स बनते हैं वो एक जैसे होते हैं, इनको बच्चों क्या बोलते हैं, सोमाक्लोन। तो मैचिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। एंड आंसर की बात अपन यहाँ पे करें तो ए का बच्चों यहाँ पे क्या आ गया, थर्ड आ गया, बी का क्या आ गया, फोर आ गया।
सी का बच्चों यहाँ पे क्या आ गया, सेकंड आ गया, ठीक है। डी का बच्चों यहाँ पे क्या आ गया, जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट, 5 आ गया, ठीक है। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। ई का यहाँ पे फर्स्ट आ जाएगा, ई का बच्चों यहाँ पे क्या आ गया, फर्स्ट आ गया, ओके ठीक है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हो गया। 190, which is the competitively inhibiting enzyme responsible for synthesis of cholesterol। बिल्कुल बच्चों हम लोग जानते हैं कि स्टेटिन जो होता है, ये स्टेटिन क्या करता है, जो कोलेस्ट्रॉल लेवल होता है ब्लड में, कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम कर देता है। कैसे कम करता है, एक एंजाइम, एक एंजाइम जो बच्चों कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मेशन करेगा, ये स्टेटिन क्या करता है, ये बच्चों यहाँ पे स्टेटिन जो होता है, ये स्टेटिन इस एंजाइम के साथ में बाइंड हो जाता है और बच्चों इस एंजाइम के साथ में बाइंड होकर अब इस एंजाइम को कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मेशन करने के लिए रोक देगा। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ये बच्चों इनहिबिशन शो करता है। ये इनहिबिशन बच्चों कैसा है, ये यहाँ पे होता है कॉम्पिटिटिव। कॉम्पिटिटिव का मतलब क्या है, इसका मतलब बच्चों यहाँ पर यह है कि वो सबस्ट्रेट जो ये बच्चों सबस्ट्रेट है, ये एंजाइम है, एंजाइम इस सबस्ट्रेट के साथ मिलके कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मेशन करता, लेकिन देखो बच्चों यहाँ पे स्टेटिन जो होता है, इस स्टेटिन की स्ट्रक्चर सबस्ट्रेट के जैसी होती है, जिससे ये एंजाइम के साथ अटैच होकर कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मेशन नहीं करने देगा। तो क्योंकि सबस्ट्रेट और इनहिबिटर दोनों की स्ट्रक्चर एक जैसी होती है, दोनों एंजाइम की एक्टिव साइट के साथ में अटैच होने के लिए कंपटीशन करते हैं, तो बच्चों आपस में क्या हो गए, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर हो गए। आंसर यहाँ पे हो गया स्टेटिन। बच्चों साइक्लोस्पोरिन ए जो है ये तो इम्यूनोसप्रेसिव है, स्ट्रेप्टोकाइनेज जो है वो आप कह सकते हैं क्लोट ब्लस्टर होता है, लाइपेज लिपिड को डाइजेस्ट करता है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं बच्चों आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। 191, the multiplication for any alien pieces of DNA in an organism needs be a part of chromosome because these chromosomes, किसी जीव के विजातीय डीएनए खंड के गुणन हेतु इसे गुणसूत्र के अंग की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये गुणसूत्र, बच्चों जैसे मान लो आपके पास कोई जीन है, अब ये जीन अपना मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकता जब तक इसको कोई दूसरा जीन नहीं मिले। कौन सा जीन, ओरिजिन। ओरिजिन का फंक्शन होता है मल्टीप्लिकेशन करना, तो कोई भी जीन जो है वो बिना ओरिजिन के मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकता। तो हम कह सकते हैं उसको एक दूसरा क्रोमोसोम चाहिए, दूसरा बच्चों कौन सा क्रोमोसोम जिसमें ओरिजिन हो। तो provide protein factor for application, no, give energy unit, no, provides origin site, बिल्कुल सही बात है। आपको किसी जीन को ऐसे क्रोमोसोम के साथ में ऐड करना पड़ेगा जिसमें ओरिजिन है, ताकि वो क्रोमोसोम के साथ में ऐड होकर अपना बच्चों मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट कर दे। आंसर थर्ड ऑप्शन यहाँ पे है। Provide protein for the protection of alien species, नहीं बच्चों ऐसा कुछ नहीं हुआ करता है।
Next 192, which of the following cry gene code the protein which can control the corn borer effectively? बच्चों मेज जो होता है मक्का, मक्के के अंदर होल करने वाला जो बच्चों यहाँ पे कॉर्न बोरर है, इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग बीटी प्लांट का यूज करते हैं। और ऐसा बीटी प्लांट जिसमें कौन सा जीन होता है, क्राई वन ए बी, ये ऐसा जीन है जिसको मेज में डालने पर, मक्के में डालने पर बच्चों क्या होगा, अब वहां पे कॉर्न बोरर नहीं आएगा। तो cry one A C, cry two A B, cry one A B, बच्चों ये आंसर यहाँ पे कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही answer. Question number 193, difference between recombinant cell from non recombinant on the basis of their ability to produce colour in present of a chromogenic substance. In this process an enzyme gene become. बच्चों जैसे कि आपको पता है प्लाज्मिड में कई बार एक ऐसा जीन होता है जिसको आप लोग कहते हैं जेड जीन। ये बच्चों ऐसा जीन होता है जिससे बीटा गैलेक्टोसाइडेस का फॉर्मेशन होता है जो कि क्रोमोजेनिक मीडियम में ब्लू कलर देता है। हम लोग बच्चों क्या करते हैं, इस जेड जीन को यहां से निकाल देते हैं और यहां पे डाल देते हैं डिजायर जीन। तो देखो बच्चों अपन क्या कह सकते हैं यहाँ पे कि डिजायर जीन के डालने से वो जो जेड जीन था आपने उसको बाहर निकाल लिया, तो बच्चों जेड जीन यहाँ पे क्या हो गया, इनएक्टिव हो गया। इसको बोलते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, बिल्कुल सही है। इंसर्शनल एक्टिवेशन गलत है बच्चों। इंसर्शनल अंदर डालने से इनएक्टिव हो गया, इनएक्टिवेशन यहाँ पे हो गया। Chromosomal aberration no, inversion no. तो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है कि बीटा गैलेक्टोसाइडेस प्रोड्यूस करने वाले जीन को निकाल के वहां पे डिजायर जीन को डालना, that is called insertional inactivation. Answer first option. 194, which is used in cure of emphysema disease in human body. बच्चों एप्लीकेशन ऑफ बॉटनी में हम पढ़ाते हैं कि एम्फाइसीमा डिजीज को क्योर करने के लिए हमने ट्रांसजेनिक सबस्टांस बनाया है। और बच्चों वो ट्रांसजेनिक सबस्टांस कौन सा है, लैक्ट एल्बुमिन नहीं होता, बीटा वन ट्रिप्सिन नो, ये बच्चों यहाँ पे है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन। ये ऐसा आप कह सकते हैं ऐसी प्रोटीन है जिसका यूज करने से एम्फाइसीमा को क्योर कर सकते हैं। ये बच्चों ट्रांसजेनिक प्रोटीन है। 195, the phenomenon of one organism being benefited without affecting the other. इसका मतलब यहां पर यह है कि एक ऑर्गेनिज्म बच्चों यहाँ पे बेनिफिटेड हो गया, दूसरा जो है वो इफेक्ट नहीं हुआ, इसका मतलब प्लस जीरो। स्केवेंजिंग बच्चों यहाँ पर ये आप कह सकते हैं बायोटिक प्रोसेस में नहीं है। प्रीडेशन ये बच्चों यहाँ पे प्लस माइनस है, कमेंसलिज्म प्लस जीरो है, सिम्बायोसिस प्लस प्लस है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया।
Which of the following are functional attribute feature of ecosystem? बच्चों इकोसिस्टम के फंक्शनल एट्रीब्यूट कौन से हैं? तो आपको पता है कि यहाँ पर एक तो होता है प्रोडक्टिविटी, ठीक है, एक बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं क्या होता है, एनर्जी का flow, decomposition and nutrient cycle. ये बच्चों यहाँ पर चार एट्रीब्यूट होते हैं जो फंक्शनल एट्रीब्यूट है। Stratification no, dominance no, energy flow yes, productivity yes, decomposition yes. हालांकि देखो बच्चों यहाँ पे फोर्थ मिनरल साइकिल या न्यूट्रिएंट साइकिल है नहीं, बाकी बच्चों वो भी क्या होता है, एक फंक्शनल एट्रीब्यूट है। तो कितने यहाँ पे एट्रीब्यूट हो गए इनमें से, C, D and E. Answer बच्चों यहाँ पे हो गया third option. 197, a dark coloured amorphous substance human humus, एक गहरे रंग का अक्रिस्टलीय क्षारीय पदार्थ humus, increase the rate of decomposition, decrease the rate of decomposition, rate of decomposition is not affected, increase the rate of after involvement for O2। बच्चों ह्यूमस जो होता है अपन पढ़ चुके हैं इकोलॉजी के अंदर, ह्यूमस एक ऐसा सबस्टांस है जो कोलोइडल नेचर का है, या फिर आप कह सकते हैं ह्यूमस जो है बच्चों इसका डिकम्पोजिशन सबसे धीरे धीरे होता है, तो decrease the rate of decomposition, जितना बच्चों ह्यूमस ज्यादा होता है उतना ही डिकम्पोजिशन जो है वो स्लो हो जाता है। The following figure show, ये बच्चों फिगर यहाँ पे किसको शो करता है, तो अपने को पता है ये बच्चों यहाँ पे ऑर्किड फ्लावर है, ये बच्चों ओफ्रिस है, ये यहाँ पर मेल ओफ्रिस है जो इस फ्लावर को फीमेल समझ बैठा और बच्चों इसके साथ में कोपुलेशन कर रहा है, जिसको आप शूडो कोपुलेशन कहते हैं। तो fig flower is pollinated by moth, no ऐसा नहीं है, एनसीईआरटी में डायग्राम दे रखा है बट वो डायग्राम इसका नहीं है। Yucca flower no, orchid Ophrys flower is pollinated by bee, bee बच्चों यहाँ पे कौन सा है, आप कह सकते हैं ये यहाँ पे ऑर्किड फ्लावर हो गया। तो बच्चों आंसर यहाँ पे करेक्ट कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन, मक्खी के द्वारा परागित ऑर्किड, जिसे आप कह सकते हैं ओफ्रिस फ्लावर। हालांकि बच्चों यहाँ पे ओफ्रिस जो है वो नाम बी का है, पर उसको हम ओफ्रिस फ्लावर भी कह सकते हैं, ठीक है। आंसर यहाँ पे हो गया third option. 199, the active chemical drug reserpine is open from, बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं ये जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी का एग्जांपल है। रेसरपिन जो है ये बच्चों यहाँ पर एक ड्रग है जिसको राउवोल्फिया वोमेटोरिया प्लांट से निकालते हैं। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया, ठीक है।
200, dodo, passenger pigeon and Steller sea cow become extinct in the last 500 years due to. बच्चों पिछले 500 सालों में इन सब का एक्सटिंक्शन हो चुका है, इन सब का विलोपन हो चुका है। इसके पीछे बच्चों कारण क्या है? ये यहाँ पे हो गया हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। आंसर बच्चों इसका है ओवर एक्सप्लोइटेशन। मांस इनका खाने के लिए काम आता था तो सबसे ज्यादा इनका ओवर एक्सप्लोइटेशन किया गया, इनको खाने के लिए इतना ज्यादा काम में लिया गया कि बच्चों ये अर्थ पर से एक्सटिंक्ट हो गए। तो आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन। तो बच्चों इस तरीके से हमने 50 क्वेश्चंस बॉटनी के Full Syllabus के सोल्व किए हैं। उम्मीद आपने पेपर को अच्छे से एंजॉय किया होगा, अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। Thank you.